दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आ गया हूं ये फ्री english speaking course जो कि हिस्टोरिकल कोर्स होने वाला है, क्योंकि इसके लिए आपको ना कोई पैसा खर्च करने की जरूरत है, ना इस कोर्स में हम हिंदी से रटकर english सीखेंगे। इनफैक्ट english को english के स्टाइल में सीखेंगे। जो भी रूल सीखेंगे, टेंसेस के, वॉइस के, मॉडल्स के, वो सब भी ना हाथों हाथ अप्लाई कर देंगे। यानी कोर्स के साथ साथ बीच में ही आप english बोलने लगेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो बहुत ही मजे के साथ, बहुत ही ईमानदारी के साथ इस कोर्स को हम कवर करेंगे, इसको सीखेंगे। बस आप मुझसे वादा करो कि मैं तो पूरी मेहनत झोंकने के लिए तैयार हूं इस कोर्स में, क्या आप तैयार हो मेरा साथ देने के लिए? तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि कभी आपका किसी पे ऐसे गलती से हाथ लग जाता है तो आपके मुंह से एकदम आवाज आती है सॉरी? कभी कोई आपकी हेल्प करता है, आपको कोई गिफ्ट देता है, चॉकलेट देता है, तो आपके मुंह से निकलता है थैंक यू। कभी किसी का बर्थडे होता है तो आप इस तरह से विश करते हो, wishing you very happy birthday, है ना? क्या आपने कभी इन सभी वर्ड्स या सेंटेंसेस की हिंदी जानने की कोशिश की? क्या आपने इन्हें क्या पहले हिंदी में ट्रांसलेट करते हो और फिर बोलते हो? सवाल का जवाब है नहीं, कभी भी ऐसा नहीं होता। ये तो हमारे मुंह पे एकदम आए हुए हैं, ये मुंह पे आए हुए नहीं है, ये आपके माइंड में आए हुए हैं। एक्चुअली आप जानते हो कि किस सिचुएशन में किस फ्रेज का इस्तेमाल करना है, किस सिचुएशन में किस सेंटेंस को बोलना है। अब आपको उसकी grammar की चिंता नहीं होती, आपको उसकी हिंदी ट्रांसलेशन की चिंता नहीं होती। यही इंपॉर्टेंट पॉइंट आज मैं इस स्पोकन कोर्स को स्टार्ट करने से पहले आपसे शेयर करना चाहता हूं कि आप कभी भी कभी भी english speaking हिंदी से ट्रांसलेट करके तो नहीं सीख सकते। अगर आपको लगता है कि आप हिंदी से सेंटेंसेस को english में ट्रांसलेट करते रहोगे और english speaking सीख जाओगे तो ये पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि आप पहले हिंदी में सोचते हो, उसे ट्रांसलेट करते हो और फिर बोलते हो। सामने वाला जैसे ही जवाब दे देता है उसके बाद आपको दूसरा सेंटेंस सोचना पड़ता है, उसे भी आप हिंदी में ट्रांसलेट करते हो, फिर उसको सोचते हो english में और फिर उसको बोलते हो। इसमें इतना लंबा समय लग जाता है। इनफैक्ट आप कंफ्यूज होते हो, नर्वस रहते हो कि अब ये क्या पूछ लेगा, सामने वाला क्या बोल देगा और मुझे क्या जवाब बनाना पड़ जाएगा। जबकि तरीका तो यह होना चाहिए ना कि आप सिचुएशन, जिस सिचुएशन में हो, जिस भी सिचुएशन हो, उससे रिलेटेड आपको वर्ड्स और वोकैब्स माइंड में फिट होने चाहिए। जैसे कि किसी को बर्थडे विश करते हुए हम सोचते हैं, सॉरी बोलते हुए सोचते हैं, थैंक यू बोलते हुए सोचते हैं। क्या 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 सॉरी और थैंक यू जिस तरह से हम सोच लेते हैं, फील कर लेते हैं, क्या बाकी की जो english है, बाकी की जो स्पीकिंग के सेंटेंसेस हैं वो नहीं सोच सकते? क्या सोच सकते हैं? सोच सकते हैं ना। हाँ, लेकिन हमने तरीका ही गलत चूज किया हुआ है। हम तो हिंदी को english में ट्रांसलेट करने में लगे हैं कि समोसे को english में क्या कहते हैं, पानी पूरी को क्या कहते हैं। नहीं, हमें तो एग्जैक्ट वही वर्ड सोचना है ना। जैसे ही समोसे को देखा, अरे अच्छा ये तो ये होता है, समोसे को अगर समोसा ही बोलना है तो समोसा बोल देंगे। अगर कोई बहुत खुश है तो उसको हमें देखते मन में क्या आना चाहिए, ही इज हैप्पी।
ये सेंटेंस हमारे माइंड में क्लिक होना चाहिए। इसीलिए मैं आपके लिए आज इस कोर्स में हिंदी का इस्तेमाल बहुत कम करूंगा। मैं हिंदी ही बोलूंगा, सिर्फ चीजों को समझने के लिए हम हिंदी का इस्तेमाल करेंगे, ट्रांसलेशन नहीं करेंगे। हम टेंसेस भी सीखेंगे, हम वोकैब्स भी सीखेंगे, हम कुछ फ्रेजल वर्ब्स भी सीखेंगे, फ्रेजेस भी सीखेंगे, लेकिन उन्हें हिंदी से ट्रांसलेट नहीं करेंगे, बल्कि हम उनका फील लेंगे, सिचुएशन में कैसे इस्तेमाल करना है ये सीखेंगे, और देखना फिर आपके अंदर कितना ड्रामेटिक चेंज होगा। ठीक है दोस्तों, तो क्या हमने सोचा है कि भैया हम एबीसीडी से सीखने वाले हैं, आज सारी चीजें बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेंगे, बट वी मेक श्योर, हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम हिंदी से चीजों को ट्रांसलेट नहीं करेंगे, बल्कि हम फील लेंगे, पिक करेंगे english बोलने का स्टाइल। समझ पाए? अब आपको करना क्या है, बिल्कुल रिलैक्स माइंड से मुझे बस सुनते रहो, देखते रहो, एकदम एंजॉय करो। एंजॉय करोगे सबसे ज्यादा सीखोगे, बोझ बन के सीखोगे, टेंशन में सीखोगे, कुछ समझ नहीं आएगा। तो दोस्तों बिल्कुल शुरुआत से एबीसीडी से मैं कर रहा हूं इस हिस्टोरिकल स्पोकन कोर्स की शुरुआत। आइए मेरे साथ भरपूर प्यार के साथ वीडियो को लाइक करके शुरू करते हैं। दोस्तों मैं तो ये मान के चल रहा हूं कि आप सब ना नए नवेले हो, किसी ने english को बिल्कुल नहीं सीख रखा है। अब मैं उन लोगों को सिखाना चाहता हूं एकदम english को english के स्टाइल में। आओ जी भाई, आप सब जानते हो कि english में सबसे जो बेसिक चीज है काखा गा जैसे हिंदी में होती है, ऐसे ही इसके जो अल्फाबेट्स होते हैं वो होते हैं A B C D E F G H I J, वो ए टू जेड तक होते हैं। आप भी जानते हो ए टू जी, ठीक है। टोटल कितने लेटर्स होते हैं? 26 होते हैं। अब वो तो लिखने की जरूरत नहीं है ना पूरे 26, चलो ठीक है भाई, एडिटिंग से फिर भी दिखा देते हैं हम आपको, देख लो भैया, ठीक है। तो 26 लेटर्स होते हैं, कितने होते हैं ये टोटल? 26 लेटर्स होते हैं। अब ये लेटर्स होते क्या है? दरअसल ये आवाजें होती हैं। क्या होते हैं ये? ये कुछ साउंड्स होते हैं। क्या होते हैं? साउंड्स होते हैं। साउंड्स क्यों होते हैं? साउंड्स ही तो सब कुछ है। मैं हिंदी में बोलूं, english में बोलूं, मुंह से तो आवाज ही निकलेगी ना, तभी समझ पाओगे। अब क्या होता है, हमने क्या किया, साउंड्स को आपस में जोड़ दिया। साउंड्स को आपस में कैसे जोड़ दिया? ऐसे जोड़ दिया ना, जैसे ब, ये बा का साउंड था, ये अ का साउंड था, ये टा का साउंड था, तीनों को जोड़ के हमने एक साउंड बना दिया जिसे कहा गया बैट, है ना, ऐसे बैट बन गया। ऐसे ही अगर बी, ब, ओ और ऐसे साउंड और जोड़ा तो ये बना बॉय। ये तो बहुत बेसिक सी बात है, जिसे हम क्या कहते हैं, वर्ड कहते हैं। बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूं, एडवांस तक लेके जाऊंगा, ध्यान से बस देखते रहो। चलो जी, तो ये बॉय, इस तरह से हमने साउंड्स को आपस में जोड़ के क्या बनाया, क्या बनाया हमने बनाया वर्ड, वर्ड बनाया। हमने कुछ साउंड्स को आपस में ऐसे कनेक्ट किया, आपस में जोड़ दिया, और अगर उनका कोई मीनिंग निकला, उनका कोई मीनिंग निकला, मीनिंग तो सबसे इंपॉर्टेंट है ना, उनका कोई मतलब जरूर होना चाहिए, बिना मतलब के तो कोई बात ही नहीं होती है ना। तो वो क्या बना, वर्ड बना। अब हमने और आगे की प्रक्रिया शुरू करी, हमने आगे का काम शुरू किया। हमने क्या करा, अब इन वर्ड्स को आपस में जोड़ दिया। हमने इन वर्ड्स को आपस में जोड़ दिया तो क्या बन गया? जब हमने इन वर्ड्स को आपस में जोड़ दिया, अब पहले क्या करा, लेटर्स को आपस में जोड़ा तो एक वर्ड बन गया। अब वर्ड्स को यानी साउंड्स के ग्रुप को आपस में जोड़ दिया तो ये क्या बना, ये बना, ये बना, इसे हमने कहा सेंटेंस। इसने, इसे हमने क्या कहा, सेंटेंस। हिंदी के तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं, हम तो english को english में ही समझ रहे हैं, बहुत जनरल तरीके से, बहुत जनरल सी बात है। तो ये क्या बन गया, सेंटेंस बन गया। अब सेंटेंस होने के लिए क्या जरूरी है कि उसमें दो तीन वर्ड होने चाहिए, और, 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 और क्या होना चाहिए, और क्या होना चाहिए, और उसका ना कोई ना कोई मीनिंग जरूर होना चाहिए भाई, मीनिंग जरूर होना चाहिए। बिना मतलब की तो कोई बात नहीं होती ना। अगर मैं आपसे कहने लगूं प्यार करता हूं आपसे मैं, आप कहोगे भाई सीधा सा बोलना मैं आपसे प्यार करता हूं, इसका मीनिंग तो कुछ तो मीनिंग निकाल। किताब मैं तुम सो, ये क्या बोल रहे हो, कुछ भी नहीं समझ आ रहा। कुछ मीनिंग होना चाहिए, आगे पीछे नहीं होना चाहिए, समझ में आना चाहिए, तभी होगा ना। बिना मीनिंग के तो कोई बात नहीं होती है ना, मीनिंगलेस नहीं होना चाहिए। तो सेंटेंस के लिए क्या था, दो तीन हमने वर्ड्स को आपस में जोड़ दिया, दो तीन साउंड के जो ग्रुप थे उनको आपस में जोड़ दिया इन्हीं को, और इनका कोई मीनिंग निकला तो हमने क्या कहा कि ये एक सेंटेंस हो गया, ये एक बात हो गई। सेंटेंस को मैं क्या बात कह सकता हूं? हाँ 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 बात कह सकते हो आप, एक बात ही तो होती है, है ना। चलो मैं आ रहा हूं, तुम आ चुके हो, वो चला गया है, ये सब बातें ही तो हैं। और ये क्या है, वर्ड्स के ग्रुप ही तो हैं, इनका मीनिंग कुछ ना कुछ तो निकल रहा है। एस मीनिंग कैसा भाई, सेंटेंस के लिए क्या जरूरी है कि अगर वो बात सामने तक वाले तक कही जाए तो उसे कुछ समझ में आए, वो कुछ रिस्पॉन्स दे, है ना, तभी तो वो सेंटेंस बना। क्लियर था ना। अब हमने क्या करा, अब इन सेंटेंसेस को भी ना आपस में जोड़ दिया। अब क्या बन गया भैया, जब मैंने सेंटेंस को आपस में जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, ये पूरी लैंग्वेज बन गई भाई। ये क्या बन गई, पूरी लैंग्वेज बन गई, ये पूरी english लैंग्वेज बन गई। वाह जी, बड़ा कमाल है सर, आपने पूरी english भाषा को क्या इतनी सी बात में समा दिया? हाँ, पूरी english लैंग्वेज यहां समा गई है दोस्तों। पूरी english लैंग्वेज आपके सामने ये रखी हुई, इससे ज्यादा english में कुछ है ही नहीं। क्या सेंटेंसेस को आपस में मिलाया, इनका कोई मीनिंग निकला, बस इसी तरह से बातचीत बन गई। मैंने कहा ये भाषा है, यही होता है, इतनी सी बात है, मुझे आपसे प्यार है। चलो जी, तो ये क्या बन गया, ये सेंटेंस को सेंटेंस से बोलते चले गए, हम बोलते चले गए। एक सेंटेंस बोला, मीनिंग था उसका कुछ ना कुछ, फिर दूसरा सेंटेंस बोला, मीनिंग था उसका, फिर दूसरा सेंटेंस, ऐसे ऐसे आपस में हम बोलते चले गए और वो क्या बन गई, एक भाषा बन गई। इतना समझ में आया? इतनी होती है भाई टोटल मिला के english. ये बिल्कुल बेसिक है, यहां तक किसी को कोई डाउट मुझे नहीं लगता कोई डाउट है। अगर डाउट आ रहा है मुझे कमेंट में बता देना, इंस्टाग्राम पे पूछना चाहो इंस्टाग्राम पे पूछ लेना, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है यहां तक तो किसी को कोई डाउट नहीं होगा। बड़ी बेसिक सी बातें थी। चलो जी हम आगे बढ़ जाते हैं। आगे अब क्या किया हमने, अब हमने क्या किया, अब हमने क्या किया भाई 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 हमने क्या किया, हमने इतना तो सीख लिया कि भाई ये बातें होती हैं, ये क्या होते हैं, टोटल सारा खेल सेंटेंस का है।
अगर मुझे English बोलनी है, अगर मुझे English बोलनी, कुछ भी English में बोलना है तो मुझे कोई सेंटेंस बोलना है है ना? छोटी सी बात तो यही है है ना? लेकिन उस सेंटेंस को बोलने के लिए तरीके होते हैं। उस सेंटेंस का ना कोई ना कोई तरीका होगा। जैसे मैंने आपसे कहा, करता हूं मैं प्यार आपसे, ये भी सेंटेंस है, लेकिन इसका ना तरीका सही नहीं है। होना तो ये चाहिए ना, मैं आपसे प्यार करता हूं, तो इसको इसको बनावट इसकी सही होनी चाहिए। अब बनावट सही नहीं होगी तो सेंटेंस नहीं बन पाएगा। सेंटेंस को बनाना आना चाहिए। अब वो बनेगा कैसे? वो बनाने का भी कुछ रूल तो होगा। हाँ है, कुछ रूल्स हैं, छोटे मोटे कुछ रूल्स हैं, वो हम सीख लेंगे, ठीक है, चलो जी सीख लेंगे। लेकिन इससे भी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि सेंटेंस में हम बोलते क्या है। सेंटेंस, ये जो बातें होती कौन सी बातें करते हैं हम? अपने आसपास जो हो रहा होता है वही तो बातें करते हैं। किसी इंसान की ही तो बातें कर रहे होंगे, चीजों की ही तो बातें कर रहे होंगे, कामों की ही तो बातें कर रहे होंगे। समझ पा रहे हो मैं कहां लेके जा रहा हूं आपको? क्या कह रहा हूं मैं आपसे कि ये जो सेंटेंस बनता है इसमें किस चीज की बातें हो रही होंगी? किसी पर्सन, पर्सन बोलते हैं किसी इंसान को, किसी पर्सन की तो बात हो रही होगी। पर्सन कौन हो सकता है? या तो कोई बॉय, बॉय जिसे क्या बोलते हैं, बॉय का मतलब तो पता है ना आपको, <laughs> अच्छा लड़का, हाँ, ऐसे ही किसी गर्ल की तो बात हो रही होगी, है ना, है ना। यानी इसमें किसी की, मेरी ही तो बात हो रही होगी, मैं ही तो बात कर रहा हूं, यानी आई ही तो होगा। अरे आए होगा तो तुम भी तो होंगे, मैं अपने आप से थोड़ी बातें करूंगा, कोई मेरे सामने भी तो होगा, तो यू भी तो होगा। अरे हम मिलके कोर्स पढ़ रहे हैं, हम मिलके सीख रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, तो वी ही की तो बातें हो रही होंगी, है ना, है कि नहीं? क्या ये सेंटेंस में ये वर्ड्स होंगे? हाँ होंगे, होंगे। जब मुझे खुद की कोई बात करनी होगी तो मैं ऐसे करके तो करूंगा आई। अगर मैं तुम्हारी कोई बात करूंगा मैं कहूंगा यू, है ना। मैं किसी लड़के की बात करूंगा तो कहूंगा ही, लड़की की कहूंगा तो कहूंगा शी, है ना। हमारी बात करूंगा, बहुत सारे लोग मौजूद हैं, दो से ज्यादा लोग मौजूद हैं, तो मैं कहूंगा यू, है ना। किसी किसी और की बात कर रहा हूंगा, कुछ और लोग हैं बाहर बैठे हुए हैं, कि किसी और लोगों की बात हो रही होगी, तो क्या मैं दे की बात करूंगा? हाँ दे कह के बात करूंगा ना, दे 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 दे, है ना। समझ पा रहे हो? समझ पा रहे हो? क्या रटने की जरूरत है क्या इसे? नहीं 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 नहीं। क्या कर रहा हूं मैं, एक बार रिवाइंड करते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि ये जो सेंटेंस हम बोलते हैं English में, उनमें हम क्या बातें कर रहे होते हैं, तो कौन बात कर रहा होता है, किसकी बातें हो रही होती हैं, तो उसमें मैं बात कर रहा हूं अपनी, यानी आई, आई कह के तो बोलूंगा, है ना। ऐसे ही या तो तुम्हारी बात हो रही होगी, यू, वी, दे, इस तरह से हम बात कर रहे होते हैं। समझ में आ रहा है इतना? नहीं समझ में आ रहा है। अच्छा, और बातें क्या हो रही होंगी? अब बातें भी क्या हो रही होंगी, इतना तो समझ में मुझे आ गया कि सर जो भी हम सेंटेंस बोलते हैं उसमें जो बात कर रहा होता है, जो भी बात कर रहा होता है, जैसे मैंने एक सेंटेंस बोला आई लव यू, बड़ा कॉमन है, बड़ा कॉमन है भाई, इतना कॉमन है, इतना स्पेशल सेंटेंस इतना कॉमन है कि हम बहुत सुनते हैं, है ना भाई। आई लव यू आपने कभी ना कभी किसी ना किसी को, अपने पेरेंट्स को, अपने फ्रेंड्स को बोला तो होगा, है ना। अब आई लव यू बोला किसने? आई, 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 है ना, है ना, है ना। अब कोई काम तो किया होगा ना, क्या काम है भाई? लव करने का, ठीक है। किससे भाई? किसी और की तो बात की होगी आपने, सामने वाले की बात की तो यू बोल दिया, है ना। तो मैं कहना यह चाह रहा था कि ये जो सेंटेंसेस होते हैं इनमें बात कौन करता है?
मैं अपनी बात करता हूं या सामने वाले की या किसी तीसरे की, ये तो हो रहा होता है। तो कैसे रटना है? नहीं, इसे नहीं रटना। अब बात करते क्या है भाई, बात में हम किसी काम का जिक्र करते हैं, जैसे मैं आपसे लव करने का काम करता हूं, लव भी तो एक काम ही होता है ना भाई, ठीक है। लव करने का या स्टडी करने का या रीड करने का, ये काम है। क्या काम है ना? ये जो सेंटेंस होता है इसमें बातें क्या होती हैं, मैं बताऊं टोटल बातें क्या होती हैं, मैं बताता हूं आज आपको। इस दुनिया में जितने भी लोग English में कुछ भी बोल रहे होते हैं वो सिर्फ दो तरह की बातें करते हैं, सिर्फ दो तरह की। दिमाग में ये चीज अपने अच्छे से डाल लो, दो तरह की ही बातें कर रहे होते हैं वो लोग। वो दो तरह की बातें कौन सी होती हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं मैं आपको, ध्यान से देखो। दो तरह की बातें, एक तो कोई काम होता है, कोई काम की बात हो रही होती है, कोई काम चल रहा होता है, खाने का, पीने का, रहने का, देखने का, मानने का, जानने का, सोने का, उठने का, बैठने का, ये सारे काम हो रहे होते हैं। या फिर, या फिर, या फिर बताया जाता है मैं कैसा हूं, कोई कैसा है, कैसा है यानी होने का, कि कोई चीज कैसी है, होने की बात हो रही होती है। कोई चीज कैसी है यानी अच्छी है, बुरी है, खूबसूरत है, बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत हैप्पी है, सैड है, बहुत इंटेलिजेंट है। अब ये सारे जो सेंटेंसेस अभी मैंने आपके सामने बोले, क्या उनमें कोई काम था? नहीं, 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 उसमें बस ये था ये चीज ऐसी है। यानी टोटल मिला के तो दो तरह के सेंटेंस, एक तो काम वाले और एक बेकाम वाले। ना काम वाले लिख दूं इसे, ये अच्छा, ये अच्छा बन गया। <laughs> इनको लिखते हैं ना काम वाले। नाकाम का मतलब ये नहीं कि नाकाम है, बट इनमें ना कोई काम नहीं हो रहा होता, काम नहीं हो रहा होता। आज थोड़ी साइंस पढ़ाऊं, साइंस पढ़ाऊं। जिस भी काम में कोई एनर्जी लग रही होती है, एनर्जी ऊर्जा लग रही होती है, यानी वो काम वाला सेंटेंस है। जैसे मैंने कहा मैं खाना खाता हूं, तो खाना भी तो एक काम है ना भाई, एनर्जी के बिना कोई मरा हुआ आदमी थोड़ी खा लेगा, है ना, वो तो भूत होगा फिर, है ना। इस तरह से ऐसे ही मैंने कहा मैं गाड़ी चला रहा हूं, तो ड्राइव, ड्राइव करना भी एक काम है कि नहीं, है ना। I am driving, I am driving, तो ड्राइव करना भी एक काम है। लेकिन मैं आपसे कहूं मैं खुश हूं, आई एम हैप्पी। अब हैप्पी कोई काम नहीं है, खुश होना कोई काम नहीं है, आदमी ऐसे खुश है, बस वो अंदर की फीलिंग है बस, ठीक है। तो समझ पा रहे हो दोस्तों, क्या, क्या इसमें मुश्किल आई अभी किसी को? नहीं। क्या मोटा मोटा क्लियर हो पा रहा है मुझे? हो पा रहा है? हाँ सर समझ पा रहा हूं मैं कि मुझे जितने भी सेंटेंसेस अब English में बोलने हैं वो दो तरह के बोलने हैं। एक तो वो वाले जिनमें मैं काम बता रहा हूं कि किसने क्या किया या मैंने क्या किया या तुमने क्या किया, कोई भी काम, घूमने गए, खाना खाया, पानी पिया, हंसे, मेहनत की, खुश हो गए। खुश तो, खुश तो दूसरा वाला था। ओह, दूसरा सेंटेंस कौन से होते हैं जिनमें कोई काम नहीं हो रहा होता, है ना। मैं खुश हुआ, मैं उदास हो गया, है ना, इस तरह के, या मैं बीमार हूं, मैं बीमार था, है ना, मैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अकेला था, है ना, इस तरह के सेंटेंस। वो एक स्टूडेंट है, मैं टीचर हूं, ये क्या है, इनमें भी कोई काम नहीं है। समझ पाए तो दो तरह के सेंटेंस समझ में आ गए और मुझे, मुझे मोटा मोटा तो आइडिया हो गया। आइए दोस्तों थोड़ा और इस चीज को आगे लेके जाते हैं आपके पूरे प्यार के साथ। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये दो तरह के हमने सेंटेंस देखे, एक तो काम वाले और एक ना काम वाले या बिना काम वाले। अब ये दो सेंटेंस बनते कैसे हैं? कैसे बनते हैं? कहाँ क्या चीज़ आती है? क्या चीज़ मतलब? कुछ तो होता होगा ना तरीका, ऐसे थोड़ी बोला जाता होगा। किताब है मेरे पास, ऐसे थोड़ी बोलते हैं, उल्टा थोड़ी बोलेंगे। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो आएगा ना शुरुआत में, बीच में। तो मैं आपको उसका भी एक राज बता देता हूँ। कोई भी कोई भी English का जो ये सेंटेंस होता है या जो बात होती है, कोई भी जब हम बात करते हैं तो उसमें हम सबसे पहले रखते हैं उसका सब्जेक्ट। अब ये सब्जेक्ट क्या है? देखो बच्चों, मैं आपको यहाँ grammar नहीं पढ़ाना चाह रहा, ना मैं grammar पढ़ा रहा हूँ, ना मैं आपको राइटिंग पढ़ा रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको स्पीकिंग पढ़ा रहा हूँ। ये स्पीकिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, तो स्पीकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं। सब्जेक्ट, अरे <clears throat> जिसकी भी बात हो रही होती है, जैसे मैंने आपसे कहा था आई, मैं अपनी बात करूँ तो ऐसे तो बोलूँगा आई लव यू, आगे बात की बात होगी। यू, मैं तुम्हारी बात करूँगा तो तुम्हारी बात होगी, तो तुम सब्जेक्ट हो जाओगे। उसकी बात करूँगा, कोई लड़का है तो ही हो जाएगा। क्या मैं इसको लिख के समझ सकता हूँ? हाँ हाँ, लिख के समझा दो सर, लिख के समझा दो, हमारी इजाजत है। चलो जी बता देते हैं। तो सब्जेक्ट कौन हो सकता है भाई? अगर मैं अपनी कोई बात कर रहा हूँ कि भाई मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं एक टीचर हूँ, अब मैं नाराज हूँ, मैं अपनी बात करूँगा तो सब्जेक्ट यहाँ पे मैं हो जाऊँगा। ऐसे ही तुम्हारी बात करूँगा, तुम अच्छे हो, तुम बहुत अच्छे हो, बहुत इंटेलिजेंट हो, ये मैं दिल से कह रहा हूँ, वैसे आप बहुत इंटेलिजेंट हो। चलो जी, ये यू हो गया। अगर मैं किसी किसी और किसी भी लड़के की बात कर रहा हूँ जिसका मुझे नाम नहीं पता या मैं नाम नहीं लेना चाहता, तो उसके लिए ही आ जाएगा, है ना, है ना, ही। कोई भी लड़का देखा मैंने कहा ही, कोई भी लड़की देखी, लड़की देखी तो आवाज क्या निकली, शी। आपने टॉयलेट्स में भी देखा होगा, बने होते हैं ना ही शी ऐसे करके बना हो, लिखा हुआ होता है, ही लड़कों के लिए, शी लड़की के लिए। अब देखो English तो आपको टॉयलेट सिखा देते हैं, इतनी आसान लैंग्वेज है कि अगर आप ध्यान से टॉयलेट्स को देख लो ना कैसे लिखा हुआ है, रेस्ट रूम्स को, तो वहाँ भी आपको दिख जाता है ये ही का, ये शी का है, यानी वो लड़का ये लड़की। तो ये रटने की चीज है क्या? नहीं, ये तो आपके आँखों के सामने होती है चीजें, बहुत प्रैक्टिकल है। आओ जी आगे बढ़ते ही शी, और कौन सा रह गया? अगर ये ही शी मिल जाए, यू मिल जाए, सारे सारे मिल जाए, तो वो क्या बन जाता है? वी। वी मतलब जैसे हम हम और आपकी जो हमारा पूरा Dear Sir की फैमिली है, आप हमारे जो 16 मिलियन से भी ज्यादा भी लोग जुड़े हुए हैं, ये सब हम हम क्या है वो हम सब मिलके क्या बनते हैं? वी। क्या बनते हैं? वी। चलो जी ये वी हो गया। और क्या बचा? एक और होता है, एक और होता है, एक और होता है। अगर ये ही और शी जो कोई बहुत कोई कोई दूसरे लोग हैं, किन्हीं दूसरे लोगों के बारे में बात करनी है, मुझे मान लो चाइनीज लोगों के बारे में बात करनी है, बहुत सारे कोई चाइनीज लोग हैं, तो उनको क्या बोलूँगा मैं? उनको मैं बोल दूँगा दे, वो एक नहीं एक से ज्यादा है, तो क्या बोल दूँगा? दे। यानी दो या दो से ज्यादा जो भी लड़के होंगे, लड़कियाँ होंगी, जिनके मेरे को नाम नहीं लेना या नाम नहीं पता, उनको क्या बोलूँगा मैं? दे। क्या बोल दूँगा? दे बोल दूँगा, ठीक है ना। जैसे पाँच लोग बाहर खड़े हुए हैं तो मैं क्या बोलूँगा? दे। ऐसे ही दस लोग, दस लोग खाना खा रहे थे, मैं उनका नाम नहीं जानता, तो मैं क्या बोलूँगा? दे। तब ही थोड़ी लगाऊँगा, शी थोड़ी लगाऊँगा। ही शी कब? कि कोई भी लड़का है, कोई भी मर्द हो सकता है, किसी भी उम्र का हो सकता है, बूढ़ा जवान, कोई भी एक हो तो क्या बोलूँगा? ही। ठीक है, इतना क्लियर हुआ? क्या रटने की जरूरत पड़ रही है? देखो ये सेंस अगर आप ले पा रहे हो, आप खुद से ये बात तय कर सकते हो, मैं गारंटी देता हूं, जिसने इतनी बात समझ ली वो fluently अंग्रेजों की तरह fluently speaking कर सकता है। अब आप english बोल जाओगे अगर आपने ये फील लेना शुरू कर दिया। क्या आपने नोटिस किया अब तक मैंने आपको हिंदी में नहीं पढ़ाया कुछ भी, आपको मैंने इनकी हिंदी नहीं रटवाई है, मैंने आपको फील दिया है, हिंदी यूज की है सिर्फ समझाने के लिए। तो इतना समझ पाओगे तो फिर आगे का रास्ता बहुत आसान है। आपके अंदर वो दम है, वो कैलिबर है भाई, ये बात मैं आपसे बोल सकता हूं अगर आपको इतना समझ में आ गया। चलो जी आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, आगे बताओ ना सर, आगे बताओ ना, अब तो रहा नहीं जाता, रहा नहीं जाता। अच्छा ये तो इंसानों की बात हो गई, इंसानों की बात हो गई कि अगर मैं अपनी बात कर रहा हूं तो मैं बोल रहा हूं I I I love you, I do that, I am happy, I am a teacher, ऐसे करके मैंने बना रहा हूं सेंटेंस। लेकिन लेकिन अगर औरों की बात करने के लिए ही शी भी यूज हो गया, लेकिन कोई ऐसी चीज जो इंसान ना हो, जिसमें जान ना हो, उसके लिए क्या लगाओगे? और जो बहुत इस्तेमाल होती है वो होती है इट। क्या होती है? इट। क्या होती है वो? इट होती है, है ना। इट इट क्या होती है कि जो इंसान ना हो, नॉर्मल सी चीज हो, है ना, जिसमें जान ना हो, जिसमें जान ना हो, उसके लिए हम क्या लगा देते हैं? इट्स। लेकिन बोलते हैं ना, आपने सुना हो गया it's a very good idea, ऐसे बोल देते हैं it's a very good idea. तो इट, अब लड़का होती तो मैं ही बोल देता he is a very good idea, लड़की होती तो शी बोल देता, कोई सामने बैठा होता यू बोल देता, लेकिन वो क्या है, वो कोई चीज नहीं है, उसके अंदर जान नहीं है, तो मैंने क्या लगा दिया? इट। आपने बहुत सुना होगा, बहुत पढ़ा होगा। अरे सर आप तो खुद ही बोल रहे थे कि बिल्कुल जीरो से सिखा रहे हो, फिर कह रहे हो आपने पढ़ा होगा। अरे जीरो से तो बता रहा हूं, लेकिन मेरे बच्चे ना इंटेलिजेंट इतने कि उनको ना चाह के भी कुछ ना कुछ याद जरूर है। चलो जी आ जाओ आगे। अब इट हो गया, और क्या था? यही होता है सब्जेक्ट, यही हो सकते हैं। और क्या हो सकता है सब्जेक्ट? सब्जेक्ट भाई अगर नाम पता है तो नाम बता दो, यू नहीं बोलना चाहते थे, किसी का नाम था तो यहां पे नेम लगा दो। तो इन सब में भी ना किसी का नेम आए, नेम है तो नेम लगा दो। नेम मतलब, नेम मतलब मैं आई करके बात नहीं करना चाहता, मैं ये नहीं कह रहा आई लव यू, मैं अब अपनी बात नहीं कर रहा, मैं किसी का नाम बोलना चाह रहा हूं तो नाम बोल दूंगा ना। For example Rahul loves you, ऐसे बोलना चाह रहा हूं। अगर मुझे कहना है कि आ, मैं खुश हूं, मैं मैं अपनी बात कर रहा था तो मैंने आई लगा दिया, लेकिन अगर मैं किसी और की बात कर रहा हूं तो मैं बोल दूंगा Rahul is happy, Vishal is happy, Priya is happy, Pooja is happy, है ना, तो उनका नाम लिख रख दूंगा, सीधी सी बात है। लेकिन जिसके बारे में भी बात करोगे वो होगा सब्जेक्ट, और वो आना ही आना है। सेंटेंस में बिना सब्जेक्ट के कोई सेंटेंस नहीं बनेगा, कोई बात हो ही नहीं सकती ना। किसी की तो बात करोगे ना, किसी की तो बात करोगे ना, है ना। ठीक है, क्लियर हो पा रहा है? हाँ हाँ। तो सर सब्जेक्ट क्या हुआ? सब्जेक्ट या तो किसी का नाम हो गया, किसी भी जगह का, कोई जगह हो सकती है, ताजमहल का नाम हो गया कि Taj Mahal is a very very popular building, ऐसे बोल सकते हैं, is a is a historical place, ऐसे बोल सकते हैं। या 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 या, या मैं बोल सकता हूं कि जो जो सुंदर है लड़का वो बड़ा सुंदर है, तो सुंदर इज वेरी ब्यूटीफुल, ऐसे तो किसी का नाम है। अगर नाम नहीं है, कोई अपनी बात कर रहे है तो आई हो गया, सामने वाले का, सामने वाले की बात हो रही तो यू हो गया, और कोई लड़का है लड़की है ही शी हो गया, और एक से ज्यादा लोग हैं तो वी और दे और इट। इतना तो हमने क्लियर कर लिया। और क्या होता है सर सेंटेंस में? और ना उसके बाद ना मेरे प्यारे बच्चों, उसके बाद हम कोई ना कोई वर्ब जरूर रखते हैं। कोई भी सेंटेंस हम english में बोल रहे होते हैं ना, सब्जेक्ट रखते हैं, उसके बाद फिर वर्ब लगा देते हैं।
वर्ब लगा देते हैं। ये ये सब करते हैं, सब करते हैं। शशि थरूर साहब से लेके एम एस धोनी से लेके विराट कोहली से लेके शाहरुख खान से लेके अमिताभ बच्चन जी तक सब लोग ऐसे ही अंग्रेजी बोलते हैं। ठीक है, सबका यही तरीका होता है, इसमें कोई भेदभाव नहीं है, इसमें कोई बड़ा छोटा नहीं, कोई अमीर गरीब नहीं, सबका यही तरीका है। अब वर्ब लग जाती है, वर्ब क्या होती है? वर्ब, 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 वर्ब क्या होती है? वर्ब, वर्ब या तो कोई कोई चीज होने को दिखा रही होती है या नहीं, कोई वर्ब, वर्ब का मतलब क्या हुआ कि कोई चीज कैसी है, कोई चीज कैसी है भाई, वो खुश है, वो अच्छी है, वो बुरी है, इस तरीके से किसी चीज के होने को दिखा रही होगी। क्या चीज? किसी चीज को होने को दिखा रही होगी। बल्कि इसको मैं और सही करके लिख देता हूं, आपको और ज्यादा समझ में आ जाएगा। इसको लिख देंगे होने को दिखा रहा होगा। होने को कैसे सर बताओ ना, होने को कैसे दिखाएगा? बताता हूं मेरे प्यारे बच्चों, होने को कैसे दिखाएगा, होने को कैसे दिखाएगी वो, अब अभी बताता हूं, अभी बताते हैं। होने को दिखाने का मतलब, होने को दिखाने का मतलब एक वर्ड होता है बी ई बी। क्या होता है? बी। बी, बी का मतलब पता है क्या होता है? बी की, बी की कोई हिंदी नहीं होती। बी का मतलब होता है कि वो किसी चीज के होने को दिखा रही है। होने को कैसे दिखा रही है, होने को कैसे दिखा रही है, अभी समझ में आ जाएगा। अभी या तो कोई चीज इज है, या कोई एम है, या कोई चीज आर है, या कोई चीज वॉज है यानी पास्ट की थी, या कोई चीज वर है। इसका मतलब यह हुआ कि सब्जेक्ट के बाद कोई ना कोई वर्ब होगी, या तो वो वर्ब बी होगी। बी मतलब वो दिखा रही होगी इज, यानी अभी में बात हुई है, अभी की है। जैसे ही इज हैप्पी, अब इसका मतलब क्या हुआ कि वो अभी खुश है। वरना वो दिखा रही होगी वॉज या वर को कि वो अभी खुश नहीं थी, पहले थी, वो किसी और वक्त की बात कर रही है। तो यहां पे वक्त को दिखा रहा है, तो वर्ब क्या दिखा रही है? बी टाइम को दिखा रही है। किसको दिखा रही है? टाइम को दिखा रही है। ठीक है जी। अब इज एम आर कैसे इस्तेमाल होगा, वॉज वर कैसे इस्तेमाल होगा, ये थोड़ा हम आगे चल के पढ़ लेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूं क्या कि सब्जेक्ट के फौरन बाद हम क्या लगाते हैं, वर्ब लगाते हैं। और वर्ब हमें आइडिया दे देती है कि वो कौन से समय की बात थी। टाइम तो बताओगे ना, कोई भी बात कहोगे कौन से टाइम की, ये तो बताओगे ना। वो टाइम कैसे पता चलता है? बी से पता चलता है। बी से कैसे? क्या बी लिखा हुआ होगा? नहीं, बी नहीं लिखा होगा, इज लिखा होगा या फिर एम लिखा होगा या आर लिखा होगा, होगा ना। जैसे मैंने कहा I am happy, I am happy, जैसे ही मैंने एम को देखा ना, मुझे समझ में आ गया कि ये अभी की बात है, अभी बिल्कुल अभी की बात है। लेकिन अगर मैंने कहा आई वॉज हैप्पी, अब मेरे को समझ में आया कि ये अभी की बात नहीं है, ये पीछे पहले की बात थी। ठीक है, तो ये तरीका था, ये हिंट थी, ये पहचाने थी, जिससे पता चल जाता है कौन से टाइम में काम हुआ था, ये कौन से वक्त की बात है। अब एक तो ये वर्ब हो गई, और कौन सी वर्ब होती है? और होगी आपकी एक तो बी हो गई, हाँ सर बी हो गई, और एक हो गई आपकी एक्शन वर्ब। एक्शन वर्ब क्या होती है सर? एक्शन वर्ब क्या होती है? एक्शन वर्ब जिसमें कोई काम होता है, यानी ये तो वो वाले सेंटेंस जो नाकाम वाले थे, जिसमें सिर्फ बात हो रही थी कि कोई चीज कैसी है, जैसे ही इज हैप्पी या फिर, अ, ही वॉज हैप्पी, सिर्फ इसमें पता था कि कोई कैसा है और कौन से समय में है, वो हमें बी से पता चल रहा था। लेकिन अब कुछ ऐसे सेंटेंस होंगे जिनमें काम हो रहा होगा। काम कैसा हो रहा होगा? खाने का, जाने का, गो का, कम का, रीड का, दुनिया भर की बातें हो सकती हैं। ये वो वाली वर्ब होंगी, यानी काम वाली वर्ब होंगी। अब काम वाली वर्ब होंगी, इतना क्लियर हो गया। तो दो तरह के सेंटेंस कहां से बनने शुरू होते हैं? सब्जेक्ट सब में सेम हो सकता है, वर्ब से डिसाइड होगा। अगर मुझे कोई ऐसी बात कहनी जिसमें कोई काम है तो भाई काम वाले वर्ब्स आ जाएंगी। अगर मुझे सिर्फ बताना कि कोई चीज कैसी है या कैसी थी तो बी वाले वर्ब्स आ जाएंगी। और उसके बाद क्या होता है? अब तो कोई खत्म भाई, सेंटेंस खत्म, इतना ही होता है। एक होता है ऑब्जेक्ट जिसके बारे में कोई बात हो रही है, जैसे वो जिसके ऊपर कोई काम हो रहा था, बारे वाला तो सब्जेक्ट हो गया था। अब जिसके ऊपर, जैसे मैंने कहा आपसे आई, मैं, अब मैंने काम वाला वर्ड वर्ब लगाया लव यू, आपसे प्यार करता हूं, तो यहां पे मैंने जो यू लिखा ना, ऑब्जेक्ट था, ये मेरा क्या बना? ऑब्जेक्ट, क्योंकि जिसके ऊपर काम हुआ, काम का असर जिस पे पड़ा वो ऑब्जेक्ट होता है। तो ये पूरा कंप्लीट मेरा सेंटेंस होता है दोस्तों। अभी मैंने कोई रूल नहीं सिखाया, कुछ नहीं, बेसिक बातें बताई कि अगर मैं english speaking कर रहा हूं तो उसमें मैं दो तरह के सेंटेंस बोल रहा हूं, दोनों को बनाने का तरीका सेम होता है कि हर english सेंटेंस में एक सब्जेक्ट होगा, एक वर्ब होगी और एक ऑब्जेक्ट होगा। वर्ब अपने रंग बदलेगी, वर्ब अपने रंग बदलेगी। वर्ब या तो बी वाली होगी, इसे हमारा वॉज वर लग के बन जाएगा कोई सेंटेंस जिसमें काम नहीं हो रहा है, लेकिन जिसमें कोई काम हो रहा है वहां पे काम वाली वर्ब आएगी और कुछ रूल्स भी लगेंगे। दोस्तों इतना तो अब सबको पता है कि जो हमारी बातें होती हैं, जो भी हम english में बात करते हैं, english में सेंटेंस बोलते हैं, वो दो तरह के होते हैं, एक तो काम वाले और एक नाकाम वाले। अब आपको जान के बहुत खुशी होगी कि इनमें सबसे ज्यादा सर इस्तेमाल होने वाले सेंटेंस कौन से हैं। क्या हम काम वाली बातें ज्यादा करते हैं नाकाम वाली? खुद से पूछो, खुद से मुझे समझ आ जाएगा, जवाब मिल जाएगा। हम ज्यादातर वही सेंटेंस बोलते हैं जिनमें हम बता रहे होते हैं मैं गया, मैंने ये किया, मैंने खाया पिया, नाचा दौड़ा, जो भी काम होता है सब में। मैं कह सकता हूं कि जो काम वाले सेंटेंस होते हैं ना वो 90% होते हैं, और जो नाकाम वाले होते हैं वो सिर्फ उनका हेल्प करते हैं, बीच बीच में आ जाते हैं, उनका इस्तेमाल सिर्फ 10% होता है। भाई वो पहले से ही नाकाम है यार, उनमें कोई काम ही नहीं है, नाकाम एकदम फेल वाले सेंटेंस है वो, यानी वो कम इस्तेमाल होते हैं। लेकिन हमें सीखने तो दोनों है, दोनों का इस्तेमाल करना है। अभी बोलना सीखते हैं, अभी शुरू हो जाएगा, अभी बोलना शुरू हो जाएगा। क्या सर लेकिन सेंटेंस बनाने का तरीका दोनों ही तरह के सेंटेंस का सेम होता है? हाँ, दोनों ही तरह के सेंटेंस इसी तरह बनाते हैं कि सब में ही सब्जेक्ट आ जाएगा। सब्जेक्ट क्या आएगा? जिसकी भी बात हो रही होगी, किसी का नाम होगा, कोई, कोई काम कर रहा होगा, सूर्य कुमार यादव ने काम किया तो सूर्य कुमार यादव हिट, किसने हिट किया? सूर्य कुमार यादव ने। अब सेम चीज, सेम चीज, सेम चीज, सूर्य कुमार यादव बहुत खुश था, मुझे ऐसे बोलना था सूर्य कुमार यादव वॉज हैप्पी।
सेंटेंस में सब्जेक्ट सेम रहा, काम अपने हिसाब से बदल गया। क्लियर हो पा रहा है? क्लियर हो पा रहा है? हाँ क्लियर हो पा रहा है। सर तो ये काम वाले सेंटेंस भी सिखा दो, ना काम वाले सेंटेंस भी सिखा दो, और स्पीकिंग में भी Practice करा दो। अभी शुरू करते हैं ना, आओ ना। आपके सामने मैंने कुछ ऐसे वर्ड लिखे English के जो नाकाम वाले सेंटेंस में ही इस्तेमाल होते हैं, इनमें कोई काम नहीं है। चलो आओ बनाएं, बनाते हैं बनाते हैं, आओ मेरे साथ बनाते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट रखेंगे। सब्जेक्ट में क्या रख सकते हैं? कोई सा भी रख लो, क्या ही फर्क पड़ रहा है, कोई सा भी रख लो। यहां पे मैं लिख सकता हूं आई सबसे शुरू में, हाँ लिख सकता हूं। सर यहां पे लिख दो, चलो आपसे पूछ पूछ के लिखता हूं, आई लिख देता हूं। यहां लिख दूं शी लिख दूं, हाँ शी लिख दो। यहां पे, यहां पे मैं किसी का नाम, लड़की का नाम लिखता हूं, मैं नाम लिखता हूं पूजा, पूजा लिख दूं, हाँ पूजा। लड़के का नाम लिखता हूं, लड़के का नाम लिख देता हूं आशु, आशु है कोई, आशु, आशु लिख देता हूं। अच्छा यहां, यहां कोई और लिख दूं, कोई भी लिख दूं, हाँ सर लिख सकते हो। चलो आप लिखो अपनी मर्जी से, आप बोलना, हम लिखना थोड़ी सीख रहे हैं, हम तो English बोलना सीख रहे हैं, ये तो सिर्फ समझाने भर के लिए, समझाने भर के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सब्जेक्ट तो रख दिया, रख दिया ना, नाकाम वाला सेंटेंस है, नाकाम वाला सेंटेंस है, इसमें कोई काम नहीं था, इसमें कोई काम नहीं था, इसमें कोई काम नहीं था। कहां गए हम, कहां गए, ये रहे। हाँ, उसके बाद हमें क्या बी लगाना है, ये बी लगाना है ना, is M R was were में से, हाँ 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 sir, is M R was were में से कुछ लगाना है आपको। चलो जी, अब is M R was were यानी मेरे को वर्ब लगानी है। अब उससे रिलेटेड भी कोई बात मैं आपको समझाई देता हूं। आ जाओ आ जाओ, is am are was were. Sir इनका इस्तेमाल कैसे होता है ये भी थोड़ा समझा दो ना, ये भी थोड़ा समझा दो ना, किसका इस्तेमाल कब करना है। अरे शॉर्ट में समझते हैं, अभी याद हो जाएगा भाई। भाई एम तो हमेशा आई के साथ आएगा, एम तो हमेशा आई के साथ आएगा। एम ऐसा जुड़ा हुआ इनका बंधन है, ये कभी अलग नहीं हो सकता। इसका बिल्कुल ऐसे समझ लो जैसे चाय का बिस्किट के साथ होता है, ऐसा ऐसा जैसे पूड़ी का सब्जी के साथ है, छोले का भटूरे के साथ है, इनका संगम तो ऐसा है, चीनी का चाय के साथ है। तो ये सारे तो संगम ऐसे ही हैं, ठीक है। आओ भाई आ जाओ। बिरयानी लवर्स भी बहुत सारे होते हैं, तो भाई तुम्हारा जैसे चटनी के साथ होता है, प्याज के साथ होता है, वो समझ, इसके बिना अधूरे हम। तो आए तो हमेशा एम के साथ आएगा, एम का कोई और इस्तेमाल होता ही नहीं, एम किसी और के साथ लगेगा ही नहीं। मैं कोई सेंटेंस बना रहा हूं, सब्जेक्ट लिखा, वर्ब लगानी थी, तो सब्जेक्ट मैंने आई लिखा, तो आई के साथ हमेशा एम आएगा। क्या एम किसी और के साथ आ सकता है? नहीं भाई, ये चीटिंग नहीं करेगा, बड़ा लॉयल है ये एम, ये सिर्फ आई के साथ आता है और किसी के साथ ये आएगा ही नहीं। क्लियर हो गया सर? बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। तो आई का एम के साथ रिलेशन होता है, इसका किसके साथ होता है सर? इसका किसके साथ होता है? इसके साथ, इस, किसके साथ? ही, शी या फिर कोई भी सिंगल हो। ओ my गॉड, यानी इसकी शादी नहीं हुई है, इसका रिश्ता देख रहे हैं, कोई भी एक लड़का या लड़की मिल जाएगा, उसके हम इससे रिश्ता कर देंगे। ये कमिटेड नहीं है भाई, एम ऑलरेडी मैरिड है, वो अच्छे से अपना जीवन व्यतीत कर रहा है, कोई दूसरा उसके साथ जुड़ नहीं सकता। तो ही या शी हो, कोई भी सिंगल हो, सिंगल कोई चीज हो सकती है। सिंगल कौन हो सकता है? कोई घर हो सकता है, हाउस, कोई भी सिंगल चीज, कोई भी सिंगल, कोई भी। अभी पढ़ेंगे क्या, कौन सी सिंगल चीज।
आर आर किसी के साथ भी आ जाएगा। यू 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 एक से ज्यादा लोगों को भी तो यू बोलते हैं ना। एक आदमी सामने बैठा है उसको भी यू कहते हैं, और सामने पूरी पब्लिक है तो उसको भी हम यू ही कहते हैं, क्योंकि हम मान के चलते हैं कि यू ना प्लूरल को दिखाता है, एक से ज्यादा लोगों को दिखाता है। तो आर का इस्तेमाल यू के साथ होता है, ठीक है, क्लियर हो गया। ऐसे ही वी के साथ भी आर आ जाता है, क्योंकि वी भी बहुत सारों को दिखाता है, एक को थोड़ी दिखाता है। ऐसे ही दे के साथ भी आर आ जाता है, क्योंकि दे भी बहुत सारों को दिखाता है। तो क्या मैं कह सकता हूं इस तो सिंगुलर के साथ आता है और जो और जो आर होता है वो प्लूरल्स के साथ आता है। क्लियर हो गया? क्या इतना क्लियर हुआ आप लोगों को कि आई हमेशा एम और कोई सोचना ही नहीं। और इज किसके साथ आएगा? इज आएगा ही, शी और सिंगुलर के, आर हमेशा प्लूरल्स के। क्लियर हो गया? प्लूरल सिंगुलर, सिंगल एक और एक से ज्यादा प्लूरल बोलते हैं उसको। क्लियर हो गया? अब ये वॉज वर का खेल क्या है सर? ये वॉज वर का खेल क्या है? अरे कुछ भी नहीं है, बेवकूफ बनाने वाली बातें हैं। जो आज की बात होगी ना, अभी की, जिसे हम english में एक वर्ड होता है प्रेजेंट, जो आज अभी की बात है कि वो आज खुश है, आज प्यार करता है, मतलब प्यार तो ये तो इसमें तो काम हो गया ना, ये आज खुश है या आज उदास है, इंटेलिजेंट है, टीचर है, बच्चा है, आज की बात होगी, वो वहां है, आज की अभी है ना, थे तो नहीं ना, तो आज की बात होगी उसमें इज़ एम आर आ जाता है। और अगर कल की बात थी तो उसमें ये आ जाता है जिसे हम पास्ट बोलते हैं, वॉज वर का इस्तेमाल। जैसे मैं खुश हूं, आई एम हैप्पी, लेकिन मैं कहना चाहता हूं मैं खुश था, अब हो जाएगा आई वॉज हैप्पी। क्लियर हो गया? तो वॉज किसके साथ आएगा सर, वर किसके साथ आएगा, अब ये भी समझा दो। वॉज का इस्तेमाल होता है आपका आई के साथ और जितने भी सिंगुलर होते हैं, सिंगुलर मतलब ही भी हो गया, शी भी हो गया, ठीक है, इनके साथ। और वर बाकी के साथ वर लग जाता है, जितने भी प्लूरल हो गए उनके साथ वर आ जाएगा। जैसे यू, एक से ज्यादा लोग हैं ना, एक से ज्यादा लोग हैं ना, तो यू के साथ भी वर लग जाएगा, वी के साथ भी वर लग जाएगा, दे के साथ भी वर लग जाएगा, या बहुत सारे लोग हैं। बॉयज, बॉयज के साथ क्या लगाओगे? वर लगाओगे। बॉय के साथ क्या लगाओगे? वॉज लगाओगे। लेकिन जैसे ही वॉज वर लग गई है ना, तो ये समझ जाना ये बीते हुए कल की बात थी। इतना क्लियर हुआ? हाँ सर क्लियर हो गया। अब जल्दी से जल्दी से हमें ले चलो ना वहां जहां हम थे। अब यहां वर्ब रखनी है, आपकी मर्जी आप क्या बोलना चाहते हो। मैंने कहा आई, आई के साथ तो हमेशा एम आएगा। अगर मुझे आज की बात कहनी है, मुझे कहना है आई एम गुड, मतलब होता है दोस्तों अच्छा। क्या होता है? अच्छा। कोई भी चीज बहुत अच्छी होती है तो उसे बोलते हैं गुड, इट्स गुड, है ना। तो मैंने क्या आई एम गुड, इसका मीनिंग क्या निकला कि भाई मैं अच्छा हूं। अगर मुझे इसको कल में ले जाना है तो कैसे बना दूंगा? आई के साथ क्या लग जाएगा? वॉज लग जाएगा, आई वाज गुड। ऐसे ही शी, शी के साथ हैप्पी है, हैप्पी बनाना है। अब इसमें क्या बना सकते हो? She is happy, she was, या फिर वॉज हैप्पी भी हो सकता है, ठीक है, क्लियर है। ऐसे ही Pooja is a student, Ashu was a teacher ऐसे ऐसे सैड का बना सकते हो। I am sad I was sad here here मतलब होता है यहाँ पे मतलब इस जगह, अभी। हेयर का मतलब क्या होता है कि यहाँ कोई भी चीज़ जो आपके सामने दिख रही हो यहाँ पे, ठीक है? अब हेयर के लिए कुछ बना सकते हो? हाँ बना सकते हो, बनाओ ना जरा। इसका मीनिंग क्या बना? I am here इसका मीनिंग क्या बना? I I am here I am here you you are here बन सकता है? हाँ बन सकता है सर। सर इस तरह से कुछ भी बनवा लो। यू वर देयर तुम तुम you were there you were there है ना? हिंदी अगर इसकी बनाना चाहो तो क्या बनेगी? हाँ तुम वहाँ पे थे, वहाँ थे तुम, ठीक है? ऐसे ही सिक सिक मतलब है बीमार को बोलते हैं, बीमार। तो शी इज़ सिक बन जाएगा ही वॉज़ सिक बन जाएगा, क्लियर हो जाएगा? बिल्कुल। Sir smart I am smart you are smart they are smart we are smart कुछ भी बन सकता है। Beautiful she is beautiful he was beautiful मैं सिर्फ़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरह से आपको ये नाकाम वाले सेंटेंस इस्तेमाल करने हैं। क्या इन सभी सेंटेंसेस में कहीं कोई काम हो रहा है? काम नहीं हो रहा। ब्यूटीफुल है हेयर है सैड है टीचर है स्टूडेंट है, लेकिन काम नहीं हो रहा। सेंटेंस बना रहा हूँ, काम नहीं हो रहा। क्या इस तरह के सेंटेंस की Practice कर सकते हो? इस एम आर वॉजर का इस्तेमाल करते हुए बना सकते हो। अभी के अभी अपने माइंड में कुछ कुछ तो सेंटेंस बनाओ। Video को पॉज कर लो, को कम से कम दस सेंटेंस अपने माइंड में घुमाओ जिसमें कोई काम ना हो, और इन्हीं वर्ड्स का इस्तेमाल कर लो, चाहे तो चाहे तो इन्हीं वर्ड्स का इस्तेमाल कर लो। जैसे I am good है ना, इसको बना दो चेंज करके आई वॉज गुड बना के देखो क्या बन पा रहा है। आई वॉज गुड, फील करो, गुड, गुड से क्या दिमाग में आ रहा है आपका? गुड, कोई चीज अच्छी है, ठीक है। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल वर्ड तो आप कनेक्ट कर सकते हो। किसको सोच रहे हो, कौन ब्यूटीफुल है या था, कोई था, पुरानी बात थी, तो उसमें सेंटेंस इस्तेमाल करके देखो। दस सेंटेंस कम से कम आप इसको अपने माइंड में घुमाओ। आओ फिर बताता हूं दूसरे वाले सेंटेंसेस के बारे में जिनमें काम होता है, जो 90% इस्तेमाल है, वो कैसे बोलना है। मेरे प्यारे दोस्तों, अभी बस मैं आपसे इतना चाहता हूं कि आप ना ना कुछ रटो, ना मैंने आपको कुछ रटाया, कुछ भी नहीं करा। मैंने सिर्फ आपको इतना समझाने की कोशिश की है कि English जितने भी लोग बोल रहे हो बोल कैसे रहे, इतना समझ में आ गया। रही बात इन वर्ड्स की, vocabulary की, वो मैं आपके लिए सब कुछ लेके आया हूं, सारी चीजें सिखा के जाऊंगा, सारी फाइल्स हैं, सब कुछ मैंने आपके लिए खुद अपने हाथों से बनाए हैं, नोट्स है, सब कुछ है, वो सिखा देंगे, वो बात की बात है, vocabulary भी सीख लेंगे। अभी इसमें फील लो, समझ में आ रहा है ना कैसे वर्क हो रहा है, कैसे English बोली जा रही है, जितने फ्लुएंट स्पीकर है वो कैसे बोलते हैं, वो इस तरह से ही बोलते हैं। समझ आ गया, इतना इतना समझ आ गया। अब बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम है कि सर ये जो वर्ड्स है ना English के, हमें वोकैब ही याद नहीं है और हम फेल हो जाते हैं। English speaking में तो बहुत सारी वोकैब्स लगती है ना। एक बात आपको क्लियर कर देता हूं, english speaking के अंदर बहुत लिमिटेड vocabulary का इस्तेमाल होता है। जितने भी बड़े अच्छे स्पीकर है ना, वो बहुत आसान सी वोकैब इस्तेमाल करते हैं, बहुत लिमिटेड वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। और जो नए नए English बोलने वाले होते हैं वो जानबूझ के आपको इंप्रेस करने के चक्कर में मुश्किल या हार्ड वर्ड का इस्तेमाल करते हैं जो बहुत जनरल नहीं होते। वो ऐसा क्यों करते हैं मुझे भी नहीं पता, लेकिन वो एक अच्छा तरीका नहीं होता English बोलने का।
जनरल english speaking जो डेली लाइफ में होती है ना, वो बहुत आसान वर्ड्स की होती है। कोई english मूवी देख लेना आप, आपको समझ में आ जाएगा, उसके सबटाइटल्स पढ़ना, बार बार सेम वोकैब सेम वर्ड्स ही रिपीट हो रहे होते हैं और कुछ भी नहीं। ये I am ये सब चल रहा होता है, I we you the he she it लगाते हैं और छोटे छोटे वर्ड, छोटे छोटे वर्ड्स का इस्तेमाल हो रहा होता है। ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं है, हम कर लेंगे, इतनी वोकैब कर लेंगे कि english speaking हम आसानी से करें। अभी बस फील लो, फील ले पा रहे हो। आओ अब बात करते हैं कि जो दूसरे वाले सेंटेंस होते हैं जिनमें काम हो रहा होता है उनको कैसे हम बोलें, उन्हें हम कैसे बोलें। कुछ नहीं रटा रहा मैं भाई, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं तो आपको बहुत बेसिक सी बातें बता रहा हूं। तो अब काम वाले सेंटेंस कैसे बनेंगे? ऐसे ही बनेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट रख दो भाई। अगर आई ने कुछ काम किया तो I I did that, I play, I understand, I go, I went, इस तरह से मैं बनाऊंगा, है ना, है ना, है ना। अगर यू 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 ने कोई काम किया था तो बोलो you you did that, you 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 fight with me, ऐसे करके बोलूंगा ना, है ना, है ना, है ना। मैं मैं आपकी तरह ट्राई कर रहा हूं, फील ले रहा हूं मैं, है ना। अगर हमने मिलके कोई किया होगा तो क्या बोलूंगा, वी करके, और आगे जो भी काम किया वो बोल देंगे, है ना। ऐसे ही तो होगा, कोई नई बात तो नहीं है ना, नई बात तो कुछ नहीं है। लेकिन नई बात क्या है मैं ये बता देना चाहता हूं दोस्तों, ये आपके लिए जरूरी है। अब जब हम कोई काम करते हैं ना, जहां कोई काम हो रहा होता है, जहां कोई काम हो रहा होता है, तो वहां पे क्या हो रहा होता है, वो काम ना कोई ना कोई समय में, टाइम में जरूर हो रहा होगा, है ना। अब वहां तो टाइम दिखाने के लिए कि मैं खुश कब था, आज हूं या कल था, उसके लिए हमने इज एम आर और वॉज वर से पहचान कर ली कि अगर आज की बात थी तो मैं बोल देता था I am happy, you are a teacher, he is honest, I am glad, ऐसे करके मैं बोल देता था। तो एम और इज और आर और वॉज वर से पहचान हो जाती थी। अब इसमें भी तो कुछ पहचान करोगे, वो काम कब हो रहा है, हाँ जी, और दूसरा वो काम कितना हुआ है, वो काम कितना हुआ, क्या वो अभी भी चल रहा है, क्या वो काम पूरा हो चुका है, क्या पता ही नहीं वो काम कितना हुआ है, ये भी तो पता होगा। तो वर्क डन कितना हुआ है ये भी बताना होगा। कुल मिला के अगर मैं कहूं तो हमें यहां कुछ ऐसे रूल्स की जरूरत पड़ती है जब हम कोई भी english में बात करते हैं, english में सेंटेंस बोलते हैं कि कोई काम हो रहा है, काम कोई भी किसी तरह का हो सकता है। For example I play, I play, play मतलब खेलना होता है, इतना तो आपको पता है, ठीक है मैं बताया तो प्ले मतलब खेलना होता है। तो मैंने कहा आई प्ले, है ना, है ना, आई प्ले, मैंने बोली क्रिकेट, आई प्ले क्रिकेट, इतना छोटा सा सेंटेंस, बहुत छोटा सेंटेंस लिया मैंने, मैंने ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं किया, आई प्ले क्रिकेट मैंने ऐसे बोला, है ना। और इसके साथ मैंने एक और, एक और सेंटेंस लगा दिया, आई एम हैप्पी, मैंने क्या लगा दिया, आई एम हैप्पी। देखो english तो आप अभी बोलना शुरू कर दोगे भाई, I am happy, why are you happy, I play cricket, है ना, इस तरह से मैंने बोला। अब ये जो मैंने कहा आई प्ले क्रिकेट, तो इसका मतलब ये भी तो हो सकता है मैं क्रिकेट खेल रहा हूं, इसका मतलब ये भी तो निकल सकता है कि अभी मैं क्रिकेट खेल चुका हूं, खेल लिया भाई मैंने क्रिकेट खेल लिया मैंने अब। इसका मतलब ये तो हो सकता है कि मैं नॉर्मल बता रहा हूं, हाँ मैं क्रिकेट खेलता हूं, है ना, आदत है मेरी।
इसकी पहचान कैसे करोगे? क्योंकि English के अंदर ना सिर्फ प्ले, प्ले का मतलब होता है खेलना, कुछ भी खेलना, खेल रहा है या खेल चुका है, उसके लिए कोई English का वर्ड है ही नहीं। इसके लिए हम प्ले के अंदर ही कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाएंगे, इसके अंदर ही हम कुछ ना कुछ चेंज कर देंगे कि, कि, कि इसके साथ ईडी लगा देंगे, प्लेट बना देंगे, या फिर इससे पहले इज एम आर लगा देंगे, इज एम आर में से कोई सा लगा देंगे, या इसके साथ ही I N G जोड़ देंगे, प्लेइंग बना देंगे। ऐसा कुछ हम ना छोटी-छोटी पहचाने बना देंगे जिससे हमें पता चल जाएगा कि वो काम चल रहा है या फिर, या, या फिर हो चुका है या फिर नॉर्मल होता है, इस तरह से, ठीक है। तो इसको मैं कुल मिला के कहूं तो हमें किस चीज की जरूरत पड़ी, उन रूल्स को हमने कहा टेंस। हमने क्या कहा, वो टेंस के रूल्स होते हैं। क्या सर आप हमें टेंस पढ़ा रहे हो स्पोकन के कोर्स के अंदर? नहीं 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 नहीं, मैं आपको टेंस के रूल्स नहीं बताऊंगा, मैं सिर्फ इतने टेंस के रूल्स बताऊंगा, इतने टेंस के रूल्स की Practice करा दूंगा, इतने टेंसेस की सेंटेंस की Practice करा दूंगा जो आपकी spoken English में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, जो आपको पता होने ही चाहिए, जो बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। समझ पा रहे हो कि क्यों जरूरी है? हाँ भाई, English बोलोगे ना तो आपको सारी वही बातें करनी होंगी। मैं गया था, so I went there, I saw you there, I was watching a film, I was so happy that time, that's why I am coming here to meet you. इस तरह के सेंटेंस आप बना पाओगे। तो बहुत क्विकली, बहुत ही जल्दी से ना जो टेंसेस english speaking में डेली लाइफ में इस्तेमाल होते हैं वो सीख लेते हैं। दोस्तों बहुत आसानी से ये जो टेंसेस का जो हवा बना पड़ा है ना, उसके रूल्स को जो स्पोकन में इस्तेमाल होते हैं सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, मैं ये नहीं कह रहा कि बाकी इस्तेमाल नहीं होते, जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होते हैं वो देख लो, ठीक है, ताकि कम समय में, कम टाइम में आप ज्यादा सीख पाओ और आज से ही स्पीकिंग करने लगो। चलो आज देख लेते हैं। देखो तीन तरह के टाइम होते हैं, कोई भी काम ना तीन ही समय में हो सकता है। काम कौन सा? काम का मतलब ये नहीं मेहनत करना, मजदूरी करना, नहीं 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 नहीं, खाने का भी काम हो सकता है। जैसे गो मतलब कहीं जाने को कहते हैं गो, सी ऐसे करना, सी करना मतलब किसी को देखना, स्पीक मतलब बोलना, लाफ मतलब हा, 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 लाफ करना, रीड पढ़ना, अंडरस्टैंड समझना, फील, अ, कोई चीज महसूस करना, ईट मतलब खाना, ऐसे गेट, ये भी सारे काम है। ये गेट हो गया किसी चीज को पा लेना, समझ लेना, टीच मतलब जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, ये टीच कर रहा हूं मैं, है ना, लव मतलब प्यार करना, लाइक किसको पसंद करना, राइट लिखना, थिंक सोचना, ऐसे टेक ले लेना, ऐसे बहुत सारे काम होते हैं, हजारों काम हो सकते हैं। अब इनकी पहचान सुनो, इनकी पहचान सुनो, इनकी पहचान सुनो। जितनी भी वर्ब्स होती ना, ये वर्ब्स कहलाती हैं, इतना तो आपको पता है, ये काम जो होते हैं, इनके आखिर में सबके ना की आवाज निकलती है, जैसे खाना, पीना, सोचना, हंसना, ऐसे समझ लेना। कभी भी आपको कहीं डाउट आए ना, कभी भी grammar समझते हुए, तो ये एक ट्रिक बता रहा हूं कि हर वर्ब्स के ना आखिर में जहां उनकी हिंदी आवाजें निकलती हैं, तो मैंने क्या कहा, हिंदी सिर्फ समझने भर के लिए है ना, तो जहां कोई समझ में नहीं आ रहा, बिल्कुल ही आखिरी ऑप्शन बचा, तो भाई थोड़ा अब हिंदी में समझ लेते हो उसको, है ना। तो ये वाली सोच आपको रखनी है। तो उनके ना आखिर में ना की आवाज आती है, ये मतलब देना, है ना। अब ये सारे काम है, ये काम या तो पास्ट में हुए होंगे, कल में हुए होंगे, बीत गई बात गई, वो समय चला गया, है ना। जैसे ये गोई वाला था, गो मतलब क्या होता है, कहीं गो गो जाना कहीं, ठीक है। तो ऐसा हुआ होगा, मेरे मेरे को कहना होगा कि भाई मैं मैं कल गया था या मैं कल वहां गया, है ना, मैं स्कूल गया, आ, मैं तुमसे मिलने गया, मैं पढ़ने गया, मैं खाने गया, पीने गया, हंसने गया, दौड़ने गया, घूमने गया, है ना, मैं आगरा गया, इटली गया, दुबई दुबई गया, मैं ही जाऊंगा, तुम गए थे तो यू यू गए, है ना, वी गए, ऐसे ही। अब गए को सर बार बार हिंदी में बोलना अच्छा लग रहा है, ऐसे बोल दो ना वी गो, हाँ सही है, वी गो बोल देते हैं, you go, I go, she goes, ऐसा कुछ भी बोल सकते हैं ना। अब सर शी के साथ गोज क्यों लगा, अरे बता दूंगा बता दूंगा बाद में बता दूंगा, इतना तो समझ पा रहे हो ना। सेंटेंस का स्ट्रक्चर तो ये रहेगा, सब्जेक्ट लगाओ और जो भी काम हो रहा है वर्ब बोल दो और हो गया काम। अब ये पास्ट में अगर बीते हुए कल में हुआ होगा तो इसमें थोड़ा बहुत ना कुछ नमक वगैरह छिड़क देंगे, ये समझाने के लिए, पहचान बताने के लिए कि ये मैं पुराने वक्त की बात कर रहा हूं। अगर मैं तुम्हारे आगे बोल रहा हूं ना कि भाई शी गो शी गो, तो समझ ही नहीं आएगा कि पास्ट की बात थी कि अभी की बात है, कि वो चली गई या वो जाती है या वो जा रही है, समझ ही नहीं आ पा रहा। तो मैं क्या करूंगा, मैंने पास्ट के कुछ रूल बना दिए। मैंने मैंने कहा सुन भाई, बात सुनो मेरी, कभी भी कभी भी कभी भी ना तुम कोई ऐसी बात करो पास्ट की, कोई भी ऐसी आ, कोई भी कुछ काम हुआ था, कोई घटना घटी थी, कोई इवेंट हुआ था, कुछ भी हुआ था, है ना, कोई भी घटना घटी थी, कोई भी बात हुई थी पुराने बीते हुए कल में, तो उसमें ऐसे ही बनाना, सब्जेक्ट ही रखना, वर्ब ही रखना, लेकिन साथ में ना एक वर्ब के साथ ना वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देना, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देना, यहां वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देना। ये फॉर्म क्या होती है? अरे कुछ नहीं होती यार, बस वर्ब की हमने क्या करा, पहचान बनाने के लिए, इसके वास्ते इसके वास्ते फलक से मैं वर्ब की सेकंड फॉर्म ले आया। ये किया मैंने। क्यों किया? क्या मेरे को आफत पड़ गई थी ये करने की? मजबूरी में करता है आदमी, क्योंकि मैं मैं कह रहा था बार बार she go she go she go, वो चली गई, वो सोच रहा था कि वो अभी जा रही है, सामने वाले को समझ ही नहीं आया और उसकी बीवी उसको छोड़ के चली गई। ठीक है, वो बताना चाहता था कि वो भाई जा चुकी थी, वो कल गई थी, कल गई थी। तो इसके लिए मैंने क्या करा, इसकी सेकंड फॉर्म लगा दी। मैंने कहा हमेशा भाई बात सुनो, बीते हुए कल की बात होगी ना, जो ये वर्ब लगाओगे ना, जो तुम काम लिखोगे, सेकंड फॉर्म लगा के बात करना, ऐसे बोलना she went, she went, go की सेकंड फॉर्म। ऐसे ही अगर तुमने किसी को देखा तो वैसे तो सी होती है, लेकिन अगर तुम्हें कहना है बीते हुए कल मैं कल कल देखा था, तो ऐसे बोल देना आई सॉ। अब सी मत बोलना, अब क्या बोलना, अब क्या बोलना, सी की सेकंड फॉर्म लगा देना, जो कि क्या होती है, अरे बाबा जी ये क्या हो गया, अच्छा ये कुछ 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 हो गया, गड़बड़ हो गया, तो क्या हो गया, सॉ लिखना, सेकंड फॉर्म लगाना सी की। यू बोलो आई सॉ, शी सॉ, हाँ क्या देखा तुमने, I saw, I saw you, I saw you, he saw you, he saw you there. अरे सर अब तो english बनने लगी फटाक से।
आई वाज सो हैप्पी, मैं बहुत अच्छा खुश था, खुश था। I was so happy when I saw you, जब मैंने आपको देखा, ठीक है। तो भाई इस तरह से सेंटेंस बनने लगे भाई, नाकाम वाले और काम वाले बना के हम सेंटेंस अब बना सकते हैं। तो बीते हुए कल में कोई काम हुआ था, और ज्यादातर सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला यही टेंस होता है जिसे हम कहते हैं पास्ट टेंस मेरे प्यारे बच्चों, पास्ट टेंस बोलते हैं मेरे दोस्तों। और इसमें सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देना, और कोई लंबा चौड़ा रूल नहीं है और कुछ भी नहीं है इसके अंदर, बस यही है। इतना क्लियर हो पा रहा है? इतना सर थोड़ी Practice करा देते तो अच्छा था, और इनकी फॉर्म कैसे याद करेंगे, कुछ वोकैब का भी जुगाड़ कर दो। अरे टेंशन नक्को, यहीं पर खड़ा हूं आपके सामने, पूरा जुगाड़ लेके आया हूं, सारी चीजें तरीके से लाया हूं। ये रही वर्ब की फॉर्म्स भाई, अभी आपको ठीक से नजर नहीं आ रहा होगा, इसको मैं अलग से दे दूंगा या आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। दुनिया भर की वोकैब्स यहाँ पे, वर्ब की फॉर्म्स मैंने यहाँ पे आपके लिख दी हैं, जितनी भी इस्तेमाल होती हैं ज्यादा से ज्यादा वो स्पोकन में वो आपके लिए मैंने दे दी हैं। उन्हें सिर्फ याद भर कर लेना, उनकी फॉर्म्स को याद करना पड़ेगा। करना पड़ेगा, हाँ जी करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि सबसे ज्यादा इस्तेमाल यही वाला टेंस होता है, सेकंड फॉर्म ही सबसे ज्यादा इस्तेमाल होती है, इसलिए करना पड़ेगा। अब आओ थोड़ी सी Practice अभी कर लें, अभी कर डालें। आ जाओ जी, आ, आ, सर सर रखो ना कुछ सब्जेक्ट वब्जेक्ट रखो ना, आ जाओ। अरे बड़ा मजा आता है मुझे तो ये करने में। अब हम सीख गए हैं, कोई भी सब्जेक्ट उठा लो, जो भी आप कुछ भी बोलना चाहते हो, स्पीक कर रहे हो, स्पीक मतलब स्पीक करना। अब किसी ने आज स्पीक नहीं करता, उसने किया था, तो क्या बोलोगे? आ, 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 अब कुछ भी सब्जेक्ट रखते हैं, जैसे मान लो मैंने ही लिखा है ना, या दूसरे पेज पे लिखूं क्या बच्चों, दूसरे पेज पे लिखूं क्या? हाँ सर दूसरे पेज पे लिखो ना, और अच्छा से समझ आएगा ना हमने को हमको। तो हमने लिखा ही ही, अब उसके बाद मैंने वर्ब क्या लगाई, स्पीक। अगर मैं स्पीक बोल रहा हूं तो, तो आज की बात थी, लेकिन मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, मुझे तो पुराने वक्त की बात करनी है, उसने कल बोला था, ही स्पोक, ऐसे बोल दिया। ऐसे ही आए, और कौन सी वर्ब लगाना चाहते हो, कोई सी भी बुलाओ। ऐसे आई लाफ, मैं हंसा, मैं अभी नहीं हंस रहा हूं, मैं कल हंसा था। आई लाफ की second form ED, I laughed yesterday. अच्छा सर और, और भी बना दो ना, और भी बना दो ना, लो कोई से ही बना लो। अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड मतलब समझना होता है। शी, शी अंडरस्टूड, अब इसका मतलब समझ में आया ना, she understood me, she understood me, इसका मतलब क्या हुआ भाई, उसने मुझे समझ लिया, मेरी बात को समझ लिया। सर कोई सा भी बना सकता हूं क्या मैं, या बना सकती हूं? मेरे प्यारे दोस्तों, किसी गांव से बैठे हुए देख रहे हो, बिहार से हो, बंगाल से हो, फर्क नहीं पड़ता, यही रूल्स है, इसी तरह से लोग बोलते हैं। ऐसे अब विराट कोहली वाली English बोलते हैं। चलो विराट कोहली बहुत अच्छा खेला, मेरे को यह कहना था कि यार क्या खेला यार, मजेदार खेला, बहुत अच्छा खेला, मेरे को तारीफ करनी थी, ठीक है, अपने वर्ड्स के अंदर। तो क्या बोलूंगा मैं, कौन खेला, विराट कोहली खेला, सब्जेक्ट तो आना ही था विराट कोहली, और क्या करा, खेला ना, तो Virat Kohli played good, played well, ऐसे बुला दिया, लो जी बनाने लगे आप English बनाने लगे, समझ में आने लगा, आने लगा थोड़ा थोड़ा। क्या ट्रांसलेशन करने की जरूरत है? नहीं नहीं नहीं, नहीं ट्रांसलेशन नहीं, बस आपको ये जो थोड़ी बहुत वर्ब की फॉर्म्स है ना उनका पता होना चाहिए। कितनी ज्यादा नहीं है, मुश्किल से सौ डेढ़ सौ है, वो आप कभी भी आसानी से बार बार इनको देख लोगे, नजर मार लोगे तो भी याद हो जाएंगे। और आपको बस पता होना चाहिए, फील ले लेना कि भाई अगर खेलने की बात आ रही, कोई ऐसा ऐसा कोई काम कर रहा है, दौड़ रहा है, नाच रहा है, तो उसको क्या बोल रहे हैं, कोई ऐसे ऐसे कर रहा है तो क्या बोल रहे हैं, इसको बोले रन, इसको बोलते हैं रन। आपको इतना पता होना चाहिए। बाकी अपने मुंह पे सब्जेक्ट लाओ, सबसे पहले सब्जेक्ट लाने की कोशिश क्या करो। जो भी आप मन में सेंटेंस बोलना चाह रहे हो, कोई भी अपनी थॉट आप बाहर निकालना चाह रहे हो, सबसे मुंह पे पहले क्या आना चाहिए, वो जो सब्जेक्ट ना वो आना चाहिए। आई, यू, ही, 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 और आगे फिर बोलने की कोशिश करो। ठीक है दोस्तों, कर पा रहे हो, इतना कर पा रहे हो? हाँ सर, ये तो पास्ट टेंस आपने बहुत आसानी से मुझे समझा दिया, अब इसमें कुछ और भी रूल है क्या, थोड़ा सा और बता देता हूं बच्चों। ये तो आपने देख लिया मेरे प्यारे बच्चों, ये तो आपने बड़े आसानी से देखा और समझा कि जब मुझे कोई पास्ट टेंस था, जो पास्ट टेंस था, पुरानी बात हुई थी, उसका सेंटेंस बनाना होता है, सब्जेक्ट लगाता हूं, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाता हूं, और जो आगे की बात होती है जिसे हम ऑब्जेक्ट कह देते हैं वो लगा देता हूं। ठीक है, ऐसा तो मैं बना लूंगा, कितने भी सेंटेंस मैं बोल भी लूंगा, अभी मेरे साथ बोलोगे भी आप, ठीक है। लेकिन अगर इसमें नहीं में बात हो, अगर इसमें नहीं में बात हो, जैसे ये लिखा था आई लव्ड यस्टरडे, मुझे बोलना था नहीं मैं कल नहीं हंसा, मैं कल नहीं हंसा, या मुझे कहना था शी अंडरस्टूड, उसने समझा, मैं बोल नहीं उसने नहीं समझा, तो क्या करोगे? तो नहीं कि ना जो English बनते हैं ना नॉट बन जाती है, नॉट तो आपने सुना भी बहुत होगा, नॉट आ जाएगा। तो तरीके से क्या हो जाना चाहिए था, शी नॉट अंडरस्टूड, है ना। लेकिन नहीं, थोड़ा सा रूल में हल्का सा फेरबदल है ऐसे ही। इसमें क्या करेंगे, जब कोई नेगेटिव में बात हो रही होगी ना, कोई इसी का ही नेगेटिव सेंटेंस होगा ना, नेगेटिव सेंटेंस होगा, तो उसका रूल हम क्या बना देंगे, क्या बना देंगे मेरे प्यारे बच्चों, कि सब्जेक्ट लगाओ बिल्कुल मस्त ऐसे ही, लेकिन सबके साथ ना डिड नॉट लगा दो। क्या लगा दो, डिड नॉट लगा दो, और मेन वर्ब की फिर फर्स्ट फॉर्म लगा देना। सर ये फर्स्ट फॉर्म क्यों आ गई? अरे यहां पे डिड आ तो गया सेकंड फॉर्म, यहां आ गया, एक बार आ गई सेकंड फॉर्म, बार बार लगाने की जरूरत फिर नहीं थी। तो अब सेंटेंस कैसे बोलोगे, जैसे विराट कोहली ने अच्छा नहीं खेला, आप बोलो Virat Kohli did not play well, Virat Kohli did not play well. अब, अब उसका फील लो, दो चार बार अपने माइंड में इस तरह के सेंटेंस बनाओगे, देखो फिर आपको सोचना नहीं पड़ेगा। She did not laugh, he didn't go, I didn't speak, I didn't love you, I didn't teach mathematics. इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो, बना सकते हो आसानी से। सोचना पड़ रहा है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं सोचना पड़ रहा सर। शुरू में थोड़ा सा मेरे को हिंदी में सोचना पड़ रहा था, लेकिन सर अब मुझे क्लियर हो गया, मुझे समझ में आ रहा है कि मुझे कैसे बोला। आई डिड नॉट, जैसे मुझे कुछ ऐसा बोलना है कि पास्ट में, पास्ट की कोई बात थी और उसमें वो काम नहीं होता, तो मेरे मन में एकदम से ये यार I did not, I did not सुनते क्या मन में ऐसा लगा कि डिड सुनते पास्ट नजर आया, बीता हुआ कल नजर आ रहा है, हाँ नजर आ रहा है, तो मतलब आप सही रास्ते पे हो। क्या आई वेंट सुनते ही आपको पुरानी पुरानी बीती हुई बात याद आ रही है, कुछ ऐसा माइंड में क्लिक हो रहा है, तस्वीर सी बन रही है कि बीते हुए की बात हुई है, कल की बात थी ये, क्या फील आ रहा है? ये वाला आ रहा है, आप बहुत सही डायरेक्शन में हो। मैं बार बार बोल रहा हूं, जैसे जैसे Practice करोगे ना धीरे धीरे उतना समझ आएगा। क्या ट्रांसलेशन करोगे अब इनकी? नहीं, ट्रांसलेशन मत करना। जितने भी अब सेंटेंस आप बनाओगे, करना क्या है आपको, जितने भी आप सेंटेंस की Practice करोगे उनको English में ही बनाना, उनकी हिंदी मत बनाना। English, उनकी हिंदी सिर्फ माइंड में रखना, जो भी आपकी फील है, थॉट है, जो बोलना चाह रहे हो, लेकिन यहां पे ना सिर्फ English लिखना। अब, अब सर, सर कुछ ऐसे भी तो सेंटेंस हो सकते हैं जिनमें सवाल पूछा जाए, क्या विराट कोहली अच्छा खेला, ऐसा बोलना चाह रहा हूं मैं। अरे सही खेला था विराट कोहली, ठीक खेला था, अरे वो चला गया क्या, क्या उसे समझा, समझ आया, ऐसे भी तो बोलना होगा। तो क्या करेंगे, तो क्या करेंगे? तो बच्चों जहां कोई सवाल पूछा जाए ना, जहां कोई सवाल पूछना होगा तो कुछ भी नहीं करना, उसकी ना हमेशा शुरुआत किससे होती है, डब्ल्यू एच फैमिली या फिर, अ, डू डज से होती है। तो इसमें क्या आ जाएगा, ये जो वाला जो डिड था ना वो सबसे पहले रख देना, और उसके बाद फिर वही सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट रख देना। जैसे अब बनाओ sentence, did she understand, did she laugh, did Virat Kohli play well, ऐसे बोलना है। Did she speak, did she speak, did you come, did she come, did she understand, did she eat ice cream, did she study, ऐसे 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 आपको सेंटेंस बनाने हैं। क्या बना पा रहे हो, बना पा रहे हो मेरे साथ, ऐसे ही बना पा रहे हो? देखो मैं बार बार कह रहा हूं, जीरो से शुरू किया है, एकदम से एडवांस पे तो पहुंचोगे नहीं, एकदम से आप अभी तो फ्लुएंट एकदम तो नहीं बनोगे, लेकिन Practice करोगे, माइंड में फिट हो रहा है, देखना फिर कैसा ड्रामेटिक चेंज आएगा। ठीक है, तो आ रहा है, इतना इतना आ रहा है, थोड़ा थोड़ा, मैं आपसे ज्यादा नहीं चाह रहा, अरे दस परसेंट आ रहा है माइंड में, आ रहा है, बस दस परसेंट आ रहा है तो बस बात पूरी हो जाएगी। अभी इतने फ्रेजेस करा दूंगा कि ये तो एडिशनल लगेगा, उसकी टेंशन मत लो, बस इतना क्लियर हो पा रहा है। हाँ तो तीन तरह के सेंटेंस बना सकता हूं ना, पास में कोई भी बात हुई कि सेकंड फॉर्म आएगी, एक तो पुरानी बात है तो हमेशा सेकंड फॉर्म आएगी, सर वो मैं याद कर लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर कोई नेगेटिव की बात है तो डिड नॉट लगा के हो जाएगा, और कहीं कोई सवाल में पूछना है ऐसे तो शुरू में डिड लगा के पूछा जाता है भाई, बात खत्म। क्लियर हो पा रहा है? हाँ जी सर क्लियर हो पा रहा है, इसकी Practice करा दो, अब बड़ा मजा आ जाएगा। Practice इसकी करा देता हूं मैं, और फिर ना फिर समझेंगे कि आज की कोई बात हो रही होगी वो वाले सेंटेंस कैसे बनाते हैं, वो कौन सा टेंस होता है। आओ चलो पहले इसकी Practice करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों लेट्स स्पीक English, फाइनली वो टाइम आ गया जब आप अब English बोलना शुरू करने वाले हो। चलो करना क्या है, आपके सामने ना मैंने कुछ काम लिखे हैं, जो भी काम हम करते हैं, ठीक है। अब उन कामों को मैं ये मान के चलता हूं कि मान लो वो पास्ट में हुए थे, बीते हुए कल में हुए थे, तो उनकी English हमें बनानी आती है। कैसे बनानी है? कोई भी सब्जेक्ट पकड़ना है, जिसने भी काम किया वो, और उसकी सेकंड फॉर्म लगा देनी है, इतना ही तो करना है। आओ देखते हैं। सर ये वर्ड हमें याद नहीं, अरे बाद में याद कर लेना, Practice कर लेना, आराम से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, रिपीट करते रहना, हर कोई यही करता है, बार बार रिपीट करना, दिमाग में फिट बैठ जाएंगे। तो अभी के लिए ना देखकर देखकर सेंटेंस बना लेते हैं। जैसे कि पहला वर्ड है अग्री। अग्री मतलब होता है किसी चीज से अग्री कर लेना, अग्री कर लेना, सहमत हो जाना। अब बनाते आओ, चलो सेकंड फॉर्म दिमाग में रखनी है ना, पुरानी बात को रखना है माइंड में कि बीते हुए कल का था, तो क्या होगा, I agreed, I did not agree, did I agree, बना पा रहे हो? नेक्स्ट जल्दी से आओ, थोड़ा तेज करेंगे अब। Arrive, she arrived, she did not arrive, did she arrive, did she arrive, she did not arrive, she arrived. ऐसे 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 आगे। आस्क, आस्क मतलब आस्क, आस्क, आस्क पूछना है ना। So I asked, I did not ask, है ना, I did not ask, did I ask. अब ये अधूरा सा लग रहा है, है ना, तो मैं बोलना चाहूंगा आई आस्क्ड अ क्वेश्चन। अब मीनिंग समझ में आया इसका, I asked a question, I did not ask a question, did I ask a question. समझ में आ रहा है? थोड़ा और स्पीड से करें, आ, आ, आगे आगे आ जाते हैं, आ जाते हैं, आ जाते हैं। ब्लेम, शी ब्लेम्ड, अब ब्लेम किसी को तो किया होगा ना, she blamed you, she did not blame you, did she blame you? ऐसे ऐसे सर मजा आ रहा है, मजा आ रहा है करने में। बिलीव, आई बिलीव्ड, क्या बिलीव्ड, थोड़ा और आगे बढ़ा सकते हैं क्या? हाँ ऐसे आगे बढ़ा देंगे, आई बिलीव्ड हर। ऐसे आप भी ना थोड़ा पॉज ले सकते हो, अटकना नहीं है, लेकिन देखो थोड़ा सा एक आध सेकंड का पॉज हो जाता है। जैसे I believed her, I did not believe her, did I believe her, ऐसे करके। अच्छा कॉल, आई कॉल्ड, किसको तो किया होगा ना, थोड़ा और आगे बढ़ाओ ना, I called him, I called him, और, और थोड़ा आगे बढ़ा सकते हो, I called him yesterday, I did not call him yesterday, did I call him yesterday, did you call him yesterday. अरे सर हिंदी बिना बन रहा है, समझ में आ पा रहा है, फील ले पा रहे हो जब मैं बोल रहा हूं आई कॉल्ड हिम, जब मैं ऐसे बोल रहा हूं कुछ समझ में आ रहा है क्या, फील आ रहा है कि एकदम दिमाग में वो सिचुएशन आ रही है कि क्या हुआ होगा। हाँ आई कॉल्ड हिम सुनते ऐसे दिमाग में एक फोन और ऐसा आ रहा है, आप आ रहा है। जब मैंने बोला, जब मैंने बोला कि शी अराइव्ड, तो हाथ में कोई बैग लेती हुई लेडी दिख रही है क्या माइंड में दिख रही है, शी अराइव्ड, और कोई घर नजर आ रहा है तो बोल दो ना शी अराइव्ड एट होम, है ना, आ रहा है ना इस तरह से फील, फील आ रहा है, वेरी गुड आ रहा है। तो आई एंजॉयड, आप कुछ भी लगा दो आगे, बढ़ाओ ना इसको थोड़ा सा, सिचुएशन ऐसी हो सकती है, I enjoyed this party, I did not enjoy this party, did I enjoy this party. चलो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सारी वोकैब, ये सारी वोकैब आप इसी तरह से Practice करोगे। यही टेक्निक है। करना क्या, ये जो वर्ब्स है ना अपने सामने चाहे तो लिख लेना, याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। आराम से ऐसे बैठना, कूल एकदम चिल मार के, और ऐसे ही सेंटेंस को ना मुंह पे लेके आना, रिपीट करना। रेपिटेशन इज द की। जितने भी फ्लुएंट स्पीकर बने घूम रहे हैं ना, सबने कहीं ना कहीं उनको इतना बोल रखा है, इतनी Practice कर रखी है कि माइंड में यहां बैठ गए, उनको सोचना नहीं पड़ता। वही काम आप कर लो। हिंदी से कोई ट्रांसलेशन नहीं कर रहा है, ये मैं आपको बता देता हूं। अभी मैं यहां पे आपको हिंदी का सेंटेंस लिखता, फिर English का लिखता, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको बस ये देखना है, बीते हुए कल की बात थी, हाँ तो ऐसा हुआ था कि वो आई थी, अच्छा ये किया था उसने, वो किया था, बस ऐसे सोचते जाओ। वर्ब्स को माइंड में लाना है, सबसे पहले वर्ब्स को लाना है, जो जो काम हुआ ना वो वर्ड्स माइंड में आने चाहिए। इतना कर पा रहे हो सर? हाँ कर पा रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों, करोगे ना Practice करोगे ना, इतनी तो Practice करोगे। मैं आपका टाइम बचाना चाह रहा हूं, मैं आगे बढ़ना चाह रहा हूं, क्योंकि वरना ये कोर्स बहुत बड़ा हो जाएगा। मैं चाहता हूं इसको ना, ये छोटी चीज है, ये आपके, आपके लेवल की चीज है, आप कर सकते हो, है ना। जैसे इनवाइट है, आई इनवाइटेड, अब किसी को तो इनवाइट किया होगा, आई इनवाइटेड, फील आ रहा है, हाँ I invited him, I invited him, I did not invite him, I did I invite him, ऐसे करके बोलना है। सौ बार बोलो, दो सौ बार बोलो, पांच सौ बार बोलो, हजार बार बोलो, आप जितने Practice कर लोगे ना, देखना आपके अंदर एक ड्रामेटिक चेंज होगा। सबसे ज्यादा यही टेंस बोला जाता है English के अंदर, सबसे ज्यादा ये टेंस बोला जाता है। आओ चलो अब मैं दोस्तों आगे बढ़ जाता हूं और इसके अलावा कौन सा इंपॉर्टेंट टेंस है वो पढ़ लेते हैं।
ये तो पास्ट का हमने पढ़ लिया, बहुत अच्छे से पढ़ लिया सर, डिटेल में इसमें तो बहुत सारे और भी रूल्स होते हैं, होते हैं, मैंने खुद टेंस का Video बना रखा है, ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा है टेंस पे कमांड हासिल करने का, Video देख लेना, करोड़ों लोगों ने देखी है, उनकी लाइफ बदल चुकी है, आप भी देख लेना, बाद में देख लेना अगर आपकी मर्जी है तो। स्पोकन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको बता दिया। वोकैब जितनी भी आपको फॉर्म ऑफ वर्ब्स याद होंगी ना, जितनी अच्छी याद कर लोगे उतनी अच्छी english speaking आपकी हो जाएगी। That is my promise to you. Okay, let's move ahead. Present tense में देखो एक प्रेजेंट बड़ा इस्तेमाल होता है, और प्रेजेंट में भी सबसे ज्यादा कौन से और होते हैं मैं बता देता हूं। एक तो एक ना प्रेजेंट का ना इंडेफिनेट होता है जिसमें सब्जेक्ट रखते हैं, वर्ब रखते हैं और इसके साथ कभी-कभी ऐसी एस लगा देते हैं और ऑब्जेक्ट रखते हैं। ये कौन सा होता है सर? कैसे? सब्जेक्ट तो सब में आता ही है सर, मुझे पता ही है। जैसे गो था, है ना बच्चों, गो था ना, हाँ गो था, तो यहाँ पे मैंने आई लगा दिया, साथ में गो लगा दिया। अब इस पे रूल पता है क्या कहता है? इसमें रूल ये कहता है एस या एस हमेशा नहीं लगेगा, एस या एस हमेशा नहीं लगेगा। ये आज की बातें करता है, जो काम आप, आपकी आदतें होती हैं, जो काम आप डेली बेस पे करते हो, जैसे मैं सुबह उठता हूं, मैं जाता हूं, मैं ये करता हूं, मैं वो करता हूं, मैं हंसता हूं, अरे मैं किसी से रिश्वत नहीं लेता, अरे मैं किसी की नहीं सुनता, अरे मैं किसी से नहीं डरता हूं, ऐसी जो बातें होती हैं, जो आपकी आदतें होती हैं, इस तरह के सेंटेंसेस। जैसे यहां पे सेंटेंस बनाने की कोशिश करो, गो है तो भाई मैं जाता हूं, मैं देखता हूं, मैं बोलता हूं, मैं english बोलता हूं। अब ये आदत ही तो है, है ना, आज की बात में हो रहा है काम और एक आदत बताई जा रही है, तो डेली रूटीन की बातें होती हैं उसमें। अ, मैं पढ़ता हूं, अ, मैं खाना खाता हूं, इस तरह के। तो उसको बनाने का तरीका क्या है? सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एसईएस आ गया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एसईएस हमेशा नहीं आएगा। एसईएस या तो ही शी इट हो, या तो ही शी इट हो, और वो ही शी इट के साथ ही मेनली आ जाता है तो थर्ड पर्सन होता है, या फिर किसी का नाम हो, सिंगुलर हो। क्या कहा मैंने? अगर कोई सिंगुलर है, किसी का नाम है, या फिर ही शी इट है, तब उसके साथ एस सी एस आ जाता है। इसी में सबसे ज्यादा बच्चे गलती कर देते हैं, ठीक है। ज्यादा डिटेल के लिए मैंने बता दिया कि टेंस का Video देख लेना, वहां पूरा डिटेल में समझा रखा है। फॉर एग्जाम्पल शी है, अब मुझे ये बोलना था कि वो जाती है, वो रोजाना स्कूल जाती है, वो रोजाना उसके घर जाती है। अभी पास वाला थोड़ी था, सेकंड फॉर्म थोड़ी लगानी थी, जाती है। मेरे माइंड में था कि पुरानी बात नहीं है तो अभी की बात बोल रहा हूं मैं, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि वो रोजाना वहां जाया करती है, तो मैं बोलूंगा शी गोज। अभी गोज क्यों बनाऊंगा? क्योंकि यहां पे अब ये ही शी इट था या कोई सिंगुलर नेम था, थर्ड पर्सन था, इसलिए मैं शी गोज कह दूंगा। अभी आप कुछ भी आगे बना दो अपनी बात, she goes daily, she goes to school daily, she goes, she goes to her home daily, इस तरह से मैं सेंटेंस बना सकता हूं, ठीक है। अब ये कुछ भी बना सकते हैं, आई लव, लेकिन शी हो जाएगा तो शी लाफ्स हो जाएगा, एस जुड़ जाएगा। ऐसे ही ही रीड्स, क्या पढ़ता है? ही रीड्स English. ऐसे आगे बढ़ता हूं, he understands me, he understands me, जैसे ही ऐसा आया आज की बात हुई, अंडरस्टैंड सुनते ही समझ आया कि आज की बात हो रही है। He understands me, I love him. मैं अब सेंटेंस समझ में आया जो दुनिया भर में आप आज तक इतना सेंटेंस आपने सुना था, आज तक, आज तक आपको उसका समझ नहीं आता ये क्यों बनता है। आई लव यू, ये कौन से टेंस में बोलते हैं हम? हम आज की बात कह रहे होते हैं, मैं तुमसे आज प्यार करता हूं या आई लव यू, आज लव करता हूं। अगर मैंने पहले किया था तो क्या बोल दूंगा? आई लव्ड यू। और इसी का चेंज करूंगा तो I did not love you, did I love you, did you love me, इस तरह से सेंटेंस बन जाएगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब अब ऐसे ही इसके भी तो नेगेटिव हो सकते हैं, इसका नेगेटिव होने लगे। जैसे ये तो यहां ऐसे था कि ही ईट्स, है ना, आई ईट, ऐसे ही था। अगर ऐसे ही मेरे को बनाना हो कि ये काम मैं नहीं करता हूं, ये मेरी आदत में नहीं है, उसके लिए क्या करोगे? उसके लिए ना कुछ नहीं करना, बस छोटा सा चेंज करना है। वो मैं आपको बता देता हूं मेरे प्यारे बच्चों, छोटा सा चेंज क्या करना है। मैं आपसे कहना ये चाह रहा हूं कि प्रेजेंट का कोई ऐसा सेंटेंस है जिसमें कोई आदत है, कोई आदत है, रूटीन है, और मैं कह रहा हूं कि वो रूटीन है। अगर मैं ऐसा काम करता हूं तो, तो मैंने आपको स्ट्रक्चर बता ही दिया, बड़ा आसान था, सब्जेक्ट था, वर्ब था, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी, एस ई एस था और ऑब्जेक्ट था, है ना। लेकिन अगर इसी का नेगेटिव हो जाए तो क्या करोगे? अरे कुछ भी नहीं करना, सब्जेक्ट जैसे उसमें नॉट लगाया था, डिड नॉट लगाया था, इसमें सिर्फ डज नॉट लगेगा। अच्छा डज नॉट क्यों लगेगा? अरे वो पास्ट का था, पास्ट में सेकंड फॉर्म आई थी तो सेकंड फॉर्म नॉट वालों में भी लग गई। सेकंड फॉर्म जो बनी है ना english के अंदर, सुनो मेरी बात, सेकंड फॉर्म जो बनी है english लैंग्वेज में वो सिर्फ और सिर्फ पास्ट टेंस के लिए ही बनी है, उसका प्रेजेंट और फ्यूचर से कोई लेना देना है ही नहीं। क्लियर हो गया? तो सब्जेक्ट प्लस डज नॉट और मेन वर्ब की वही फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी और ऑब्जेक्ट आ जाएगा। अच्छा इसी में अगर कोई सवाल पूछ लिया जाए तो कैसे बना दोगे? सर शुरू में डू डज लगा देंगे और फिर सब्जेक्ट आ जाएगा, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी और ऑब्जेक्ट आ जाएगा, इस तरह से ये बन जाएंगे। क्या मैं आपको टेंस सिखा रहा हूं? नहीं नहीं नहीं, मैं तो आपको स्पोकन सिखा रहा हूं, english speaking सिखा रहा हूं, जो आपकी सबसे ज्यादा इस्तेमाल होते हैं वो सेंटेंसेस सिखा रहा हूं। थोड़ा बहुत जो इधर उधर का रह जाता है वो तो आप सीखते सीखते सीख जाते हो। अभी मेरा ना हाथ पकड़ के एक बार खड़े हो जाओ, अभी ना मैं आपको सिर्फ उठा रहा हूं, जब उठा उठ जाओगे ना, एक बार खड़े हो जाओगे ना, दौड़ना अपने आप सीख जाओगे मेरे बच्चों। विश्वास करो, बिलीव मी, बिलीव मी, एक बार बस खड़े होने की हिम्मत दिखाओ, ठीक है। चलो जी, अब सेंटेंस बना सकता हूं कि इस तरह से? हाँ बना सकता हूं। अब बनाओ ना जल्दी से, अब जितनी भी वर्ब्स हैं उनकी Practice करके देखते हैं ना। आओ चलो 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 जल्दी से देखते हैं, कहां गए कहां गए, इसी वालों को देख लेते हैं सर, यही वाले देख लेते हैं। आ, सर एस ई एस के बिना वाले बना दो, थोड़े से एस ई एस वाले बना दो। आओ सब्जेक्ट ले लेते हैं, कोई आ, वी ले लेते हैं, we go, we do not go, do we go. अब कुछ आगे और बढ़ाते हैं इसको, we go to school, we do not go to school, we do not go to school, we do not go to school. अब डू नॉट सुनते ही आज की बात समझ में आ रही है, दिमाग में सिचुएशन लाओ कि आज की कोई बात कर रहा भाई, जहां भी डू नॉट लगा है ना, अगर डिड नॉट होता पुरानी बात थी। We do not go to school, did we go to school, क्या हम school, do we go to school, क्या हम स्कूल जाते हैं, इस तरह से। uh, ऐसे आई सी का करते हैं, I see you, I don't see you, I don't see you there, मैं तुम्हें वहां नहीं देखता हूं, ठीक है। Do I see you there, क्या मैं आपको वहां देखता हूं, इस तरह सेंटेंस बन जाएगा। अब थोड़ा सब्जेक्ट बदल देते हैं, एस ई एस वाला बनाते हैं, शी के साथ लगाते हैं। शी क्या सब पढ़ा हमने, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हो या ही शी इट हो तो एस ई आई एस जुड़ जाएगा अफर्मेटिव्स में। स्पीक है, She speaks English, she speaks English, थोड़ा और बढ़ा दो, she speaks English fluently, she does not speak English fluently, does she speak English fluently. ये जो जा का साउंड आता है ना, डज या डू का, ये मेरे को बता देता है कि ये टेंस कौन सा है, ये आज की बात हो रही है, ये जो सेंटेंस का आ गया, ये जो स्पीक करने की बात हो रही है ना, ये कब की है, मुझे समझ में आ गया। समझ में आए रूल्स क्यों बने थे? Practice करोगे, आपको फ-, मैं पीडीएफ दे रहा हूं, ऐसे ही जैसे मैं Practice कर रहा हूं ना, ऐसे तो दोनों तीनों तरह के सेंटेंस बनाने के कि she speaks English fluently, she does not speak English fluently, does she speak English fluently, fluently, है ना, इस तरह से आप भी Practice करोगे, ऐसे थोड़ा तेज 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 तेज, और ऐसे बोलते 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 ना देखना ये आपके माइंड में छप जाएंगे। फिर जब आपको कहीं बोलना पड़ेगा आप सीधा बोलोगे आ she speaks English fluently, I speak English fluently, I have no problem in speaking English. इस तरह से आप सेंटेंस बनाना सीख जाओगे। ठीक है, आओ चलो Practice यहां भी बहुत सारी करा दूंगा, बेफिक्र रहो। अभी बस ये मोटी मोटी बात बता रहा हूं आपको, मैं ऊपर खड़ा कर रहा हूं। चलो जी सर और भी कुछ है क्या? हाँ एक छोटा सा और है, वो भी सुनते चले जाओ। अब क्या हो रहा होता है, इन जो जितने भी हमने सेंटेंस देखे ना, उनमें हमने देखा कि टाइम की तो बात हो रही थी कि वो काम हुआ था, ठीक है कल किया था, या फिर ये काम मैं करता हूं, कोई काम चल रहा है उसके बारे में बात नहीं हुई थी, चलने के बारे में बात नहीं हुई थी, और वो भी सेंटेंस बहुत इस्तेमाल होते हैं जिनमें काम चलता हुआ दिखे। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं मेरे प्यारे बच्चों कि कुछ सेंटेंस होते हैं, कुछ सेंटेंस होते हैं पास्ट के भी होते हैं, बीते हुए कल में भी हो सकता है काम, और आज भी होता है, जो चल रहे होते हैं। तो सब्जेक्ट तो सबसे पहले ही आएगा, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी सब में ही आती है, मेन वर्ब तो सब में ही आती है, और ऑब्जेक्ट भी सब में आता है। तो याद रखना कहीं कोई काम ऐसा हो रहा हो जो चल रहा हो ना, आपको कहना है जैसे मैं जा रहा हूं, अभी जा रहा हूं, आप देख रहे हो काम चल रहा है, I am going, I am speaking, I am teaching, है ना, फील कर पा रहे हो? तो जो चल रहा होता है उसकी चला, चल, चलने को दिखाने के लिए ना हम आईएनजी लगा देते हैं बस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, और साथ में ना एक इज एम आर लग जाता है। क्या लग जाता है? इज एम आर लग जाता है, ठीक है। और अगर पास्ट का हो गया तो क्या लग जाएगा? वॉज वर लग जाएगा। सर ये तो बड़ा आसान सा था, इसमें तो कुछ नहीं था। क्या क्या कहा मैंने, क्या कहा मैंने? मैंने आपसे ये कहा, बहुत छोटी सी बात थी, मैंने आपसे ये कहा कि जो काम हो रहे हैं, गो का, सी करने का, लाफ करने का, रीड करने का, ये अभी चल रहा है, अभी हो रहा है ये काम, है ना, अभी हो रहा है, ये बीते हुए कल में भी चल रहा था मान लो, ये अभी हो रहा है, तो कैसे दिखाओगे? तो मेन वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म है ना, उसमें आईएनजी लगा दो। आईएनजी का मतलब होता है एक तरह से दिल की धड़कन, क्यों दिखाने लगता है अरे ये तो अभी चल रहा है, मोटर लग जाती है उस वर्ब के अंदर कि अभी चल रहा है, चलने को दिखाती है। और साथ में टेंस दिखाने के लिए अगर प्रेजेंट है तो इज या फिर एम या फिर आर सब्जेक्ट के हिसाब से लग जाएगा, और अगर पास्ट का है तो वाज या वर लग जाएगा। क्या कहा मैंने? मैं एक बार अपनी बात को फिर दोहराता हूं कि अगर, अगर प्रेजेंट है, अगर ये आज की बात हो रही है, सेंटेंस कुछ इस तरह का है कि भाई मैं जा रहा हूं, मैं खा रहा हूं, मैं पी रहा हूं, मैं तुम्हें देख रहा हूं, मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, मैं english बोलने की कोशिश कर रहा हूं, मैं english सीख रहा हूं, सीखने का काम अभी मैं है। अगर मैं ऐसे बोलता मैं english सीखता हूं, सीखता हूं, ये मेरी आदत हो जाती, मैं बना देता simply I learn English, I teach English, I speak English, तो इस तरह से मैं सेंटेंस बना लेता। लेकिन अगर मैं कह रहा हूं कि अभी कर रहा हूं मैं काम, तो मैं क्या करूंगा, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में सबसे पहले आईएनजी लगाओ, क्योंकि ये क्या है, ये दिल की धड़कन है, ये एक तरह की मोटर है, मोटर है, इसके पहिए लग जाते हैं, फिर ये दिखाता है कि चल रहा है, और ये आज में हो रहा है, इसको दिखाने के लिए इज या फिर एम या आर आ जाएगा। अब वही रूल पुराना वाला, इज सिंगुलर के साथ, आई के साथ एम और बाकी सबके साथ आर। और अगर पास्ट का है, मैंने कहा मैं english सीख रहा था, मैं वहां जा रहा था, मैं तुम्हें देख रहा था, मैं english बोल रहा था, वह कोशिश कर रही थी, वो कोशिश कर तो रही थी, है ना, वो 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 तुम्हें पहचानने की कोशिश कर रही थी, वो तुम्हें पढ़ाने की कोशिश कर रही थी, वो पढ़ा रही थी, इस तरह का कोई सेंटेंस है तो वो वाज वर वाला हो जाएगा, लेकिन उसमें भी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी हो जाएगा। क्या लिख लिख के देखोगे? नहीं नहीं सर, अभी बनाते हैं ना, आपके सामने बना के दिखाते हैं। क्या बात हो गई सर, इतना अच्छा तो हमें कभी जिंदगी में क्लियर नहीं हुआ था, जो अब हो गया। आओ बना देते हैं। गो, जाने का काम आज ही हो रहा है, बनाओ, चलो कोई भी सब्जेक्ट उठा लो। आई मैं इसलिए उठाता क्योंकि सबसे ज्यादा हम किसकी बात करते हैं, खुद की बात करते हैं। english बोलते हो हम सबसे ज्यादा खुद के बारे में सेंटेंस बोलते हैं। तो आई गो, आई गो सही था, आई गो आदत है मेरी, आई गो मैं जाता हूं, ठीक है, मैं नहीं जाता हूं, आई डू नॉट गो, क्या मैं जाता हूं, हाँ डू आई गो, इस तरह से बना रहा था। लेकिन मैं कह रहा हूं अभी मैं जा रहा हूं, आई एम गोइंग, कल मिलेंगे, ऐसे बोल रहा हूं मैं, तो क्या बोलूंगा, आई एम गोइंग। और अगर नेगेटिव वाला होगा, ट्राई करो, ट्राई करो, हाँ सही ट्राई कर रहे हो, I am not going, I am not going, am I going, am I going, ऐसे ऐसे सेंटेंस बन जाएगा, बन जाएगा ऐसे ही। अब जल्दी से थोड़ी स्पीड में बनाओ, स्पीड में बनाओ, सी वाला, अ, ये, ये स्पीक वाला बनाओ। I am speaking, I am not speaking, am I speaking, I am speaking English, I am not speaking English, am I speaking English, I am speaking English fluently, I am not speaking English fluently, am I speaking English fluently. देखो कितना सेंटेंस बड़ा करते चले गए हम, लेकिन जो ढांचा था, जो फ्रेम था, वो वही है। ऐसे ही I am laughing, I am not laughing, am I laughing, ऐसे रीड का, I am reading, I am not reading, am I reading. अब इसी का टेंस बदल देते हैं। आओ चलो टेंस बदलते हैं। पुराने वक्त की अगर बात हुई होगी तो क्या बदलेगा, क्या बदलेगा? अ, काम तो चलते को दिखाने के लिए मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी आ जाएगा, लेकिन वक्त बदलने के लिए इज एम आर थोड़ी आएगा। इज एम आर तो प्रेजेंट को दिखाता है, उसके साथ क्या लगा देते हैं, वाज लगा देते हैं, वो सिंगुलर्स के साथ और आई के साथ और वर प्लूरल्स के साथ। जैसे understand, Uh, she was understanding me, uh, she was not understanding me, was she understanding me, ऐसे करके, ऐसे फील, uh, आई वाज फीलिंग। अब आगे कुछ और भी लिख सकते हैं ना, आई वाज फीलिंग, मैं फील कर रहा था क्या, uh, I was feeling good, I was not feeling good, was I feeling good. समझ पा रहे हो, देखो कैसे पढ़े लिखे लग रहे हो आप भी, ऐसे लग रहे हो जो फ्लुएंट स्पीकर हो। आई एम ईटिंग, क्या ईट कर रहे हो, कुछ भी बोल दो ना, I am eating Maggi, I am not eating Maggi. अच्छा प्रेजेंट में पास में पढ़ पहुंचा दें, क्या बात है। I was eating Maggi, I was not eating Maggi. जैसे ही वाज आया ना, मुझे एकदम समझ में आया कि पुराने बीते हुए कल की बात थी। ऐसे I am, I was teaching you, I was teaching you English, I was not teaching you mathematics, was I teaching you mathematics. इस तरह से सेंटेंस बना पा रहे हो, बना पा रहे हो। लव, कुछ भी बना सकते हो, लाइक राइट है, I was writing a letter, I was not writing a letter, was I writing a letter. अब अब बच्चे क्या करते थे, अब आज समझ में आया, आप हर जगह इज एम आर घुसा देते थे और आईएनजी लगा देते थे। वो कब लगानी है? वो सिर्फ तब लगानी है जब काम चल रहा होता है, क्योंकि आईएनजी का काम ही होता है, मोटर की तरह होता है, वो ना किसी चीज को चला देती है। जब तक सिर्फ नॉर्मल आदत की बात है, कोई नॉर्मल काम हुआ है, तो उसके साथ हम आईएनजी का इस्तेमाल नहीं करते। तो दोस्तों ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले चार तरह के सेंटेंस थे, चार तरह के टेंस के रूल थे। एक बार सम अप कर देता हूं ताकि आपको रत्ती बराबर भी कोई कंफ्यूजन ना बचे। कौन कौन से थे, कौन कौन से थे? एक तो पास्ट से बात करते हैं, एक था पास्ट का इंडेफिनिट वाला। अब इंडेफिनिट मैंने आपको बताया नहीं था बार बार, यानी कौन सा वाला सब्जेक्ट था जिसके अंदर वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट आ रही थी, जिसमें क्या बातें हो रही थी, नॉर्मल कोई काम हुआ था, नॉर्मल घटनाएं, घटनाएं जो घटी थी, जो नॉर्मल बातें हुई थी कि मैं गया, मैंने ये किया, वो किया, खाया पिया, हंसा नाचा दौड़ा, वो वाले इवेंट्स थे सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला। और इसी का फिर हमने क्या देखा, इसी का हमने पास्ट का एक कंटिन्यूअस देख लिया। कंटिन्यूअस मतलब इसमें काम चल रहा था, इसमें काम चल रहा था, सब्जेक्ट था, वॉज वर था, काम चलने के लिए मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी लगाई और इस तरह से हमने सेंटेंस बना लिए, है ना। एक हमने देखा प्रेजेंट का इंडेफिनिट जिसे कहते हैं, जिसमें हमने अपनी आदतें बताई। हमने क्या बताई इसमें, अपनी आदतें, हमारी आदतें बताई। इसका रूल क्या था, सब्जेक्ट था, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस या ई एस और ऑब्जेक्ट आ गया था। इसी का फिर हमने प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ा और उसके अंदर तो कुछ भी नहीं था, सब्जेक्ट था और इज एम आर था, इज एम आर था, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी, आईएनजी थी और ऑब्जेक्ट थी। दोस्तों कराने को मैं पूरे टेंस यहां पढ़ा सकता हूं, लेकिन टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। सबसे ज्यादा इस्तेमाल ये होते हैं। अच्छी बात है अगर टेंस पूरे आते हैं तो, लेकिन इस्तेमाल स्पोकन के अंदर मैं आपको बहुत बड़ी बात बता रहा हूं, स्पोकन में सबसे ज्यादा ये वाले आप इस्तेमाल करोगे। इसलिए वर्ब की फॉर्म्स को आज से अभी से याद कर लेना। पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगा, इंस्टाग्राम पे लिंक शेयर कर दूंगा। मेरे से पर्सनल कोई डाउट आ रहा है पूछ लेना, लेकिन मेरी मेहनत को खराब मत होने देना बच्चों, पूरा साथ देना, पूरी Practice करना। यहां हमने क्या खत्म किया, जो बहुत हवा बना रखा है English बोलने का, टेंसेस क्या है, रूल्स वगैरह का, वो हवा आज हमने तोड़ दिया, वो हमने भ्रम तोड़ दिया और अब हमें समझ में आ गया कैसे English बोली जाती है। अब याद करो वो वाले सेंटेंसेस जो छोटे छोटे हम बना रहे थे, I am happy, I was going to Kashmir. भाई इस तरह के सेंटेंस, मैं तो कुछ भी बोल रहा हूं अभी, आई एम हैप्पी वो तो मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं तो, लेकिन अब मेरे को इतना समझ में आ रहा है कि जब मैंने बोला आई एम हैप्पी, ये भी एक सेंटेंस था, इसके साथ मैंने बोल दिया I was going to Kashmir, या फिर मैं ऐसे बोलूं I was happy, I was going to Kashmir, तो अब दोनों मिल गए ना, क्या बड़ा बड़ा सेंटेंस बनने लगा, बनने लगा। अभी तो शुरुआत है, अभी तो सब कुछ बचा हुआ है, लेकिन आपको समझ में आने लगा, अब आप बोल सकते हो, बोल सकते हो ना। आओ चलो दोस्तों और आगे की बातें करते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों अब हमारी इतनी अंडरस्टैंडिंग तो हो गई है, इतना तो समझ में आने लगा है कि English बोलते कैसे हैं, कुछ सेंटेंसेस अब हम बोलने भी लगे हैं, मुबारक हो बहुत बहुत। एक मोटी सी बात तो ये समझ में आती है कि जो टेंसेस है ना, उनके रूल्स जो है वो कहते हैं कि भाई झुक के रहना पड़ेगा मेरे आगे, ऐसे करके बात करते हो, क्योंकि उसके बिना आपकी गाड़ी नहीं चल पाएगी। तो इतना तो हमें समझ में आ गया कौन से टेंसेस इंपॉर्टेंट है, ये भी समझ लिया ना। अब मैं निकालने वाला हूं ब्रह्मास्त्र। हाँ जी, अब ऐसी चीज मैं आपको बताने वाला हूं जिससे आपकी स्पीकिंग में फ्लुएंसी आएगी, बड़े-बड़े सेंटेंसेस आप बना पाओगे। वो क्या, आपके सामने मैंने कुछ वर्ब्स लिख दी हैं, आपके सामने कुछ वर्ब्स लिख दी हैं। अभी वर्ब्स मैंने आपको याद नहीं कराई हैं, अभी आपको मैंने वर्ड मीनिंग याद नहीं कराए हैं, लेकिन बातों बातों में मैं बहुत सारे आपको याद करा दूंगा और बाद में इकट्ठे करा दूंगा। चलो जी, तो कुछ वर्ब्स लिखी हैं। वांट, वांट मतलब होता है किसी चीज को चाहना, कोई चीज की चाहत होती है, किसी चीज की चाह करना, ख्वाहिश करना। अब वेंट, वेंट क्या है? वेंट गो की सेकंड फॉर्म है, जानबूझ के सेकंड फॉर्म लिख दी मैंने याद रहने के लिए, यानी पास्ट में कोई बात होगी, है ना। कम मतलब आना, डू मतलब कोई काम करना, वॉच मतलब कोई चीज को देखना, ट्राई मतलब कोशिश करना, लगे रहना किसी काम की कोशिश में, प्ले मतलब खेलना, कोई भी खेल खेल लेना, हेल्प मतलब किसी की हेल्प कर देना, है ना। ज्यादा हिंदी पे मैं जोर नहीं देता हूं जानबूझ के, लेकिन समझाने के लिए बता देता हूं, ठीक है। तो आपको भी ना चीजों को बस समझना भर है। वॉच जैसे ही मन में आए ना वर्ड, तो दिमाग में आना चाहिए कि कोई कुछ देख रहा है, ऐसे आंखें यूं दिखती हुई आए, तो आपको आसानी हो जाएगी फिर इसको समझने में। तो आपके सामने मैंने कुछ वोकैब्स लिखे हैं, कुछ वर्ब्स लिखे हैं इनफैक्ट। अब अगर हमें कोई सेंटेंस बनाना है, कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। अब तो सर हमें आता है, कोई भी कुछ भी बोलो, इसको देखते हुए कुछ भी बोलते हैं। चलो मैं इसके साथ कुछ नहीं करूंगा, ज्यादा से ज्यादा मैं पता है क्या करूंगा, इसके साथ कोई सब्जेक्ट रख दूंगा, सेंटेंस बन जाएगा। मैंने लिख दिया आई, क्या सेंटेंस बन गया? हाँ सर बन गया, आई वांट। इसका मतलब क्या हुआ? मैं वांट करता हूं, मतलब मैं कोई चीज चाहता हूं। अब आगे कुछ बना सकते हैं हम? आप सुनो चमत्कार, चमत्कार क्या होगा, हम क्या करते हैं, एक होता है टू, टी ओ टू, आपने कभी ना कभी तो देखा ही होगा, है ना, कहीं ना कहीं पढ़ा होगा टू। अब टू के बाद हम जब कोई भी, जब हम कोई भी मेन वर्ब, ये जो एक्शन वर्ब होती हैं, उसकी फर्स्ट फॉर्म लगा देते हैं ना, तो इसका मतलब क्या बन जाता है कि ये किसी चीज के पर्पस को दिखा रहा होता है। पर्पस मतलब किसी चीज के मकसद को दिखा रहा होता है, ये किसी चीज के मकसद को दिखा रहा होता है, ये दिखा रहा होता है किसी चीज के पर्पस को, कि कोई भी काम जो आप बता रहे हो आपने किया है या आप कर रहे हो, वो क्यों कर रहे हो, उसका जवाब ये टू और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पता चल जाता है। वो कैसे सर, वो कैसे, वो कैसे, ऐसे देखो ना, आई वांट, इसके आगे मैंने लगाया टू, आई वांट टू। अब मैं लगाता हूं कोई और वर्ब, मेन वर्ब लगानी है ना कोई सी, मान लो मैंने उठा के लिख दिया स्पीक। अब सेंटेंस क्या बना, आई वांट टू स्पीक, मैं किस चीज को करना चाहता हूं, मैं स्पीक को करना चाहता हूं, यानी मैं बोलना चाहता हूं। अगर मैं यहां लिख दूं आई वांट टू गो, अगर मैं यहां टू गो कर दूं तो इसका मतलब क्या बन जाएगा, मैं जाना चाहता हूं। ऐसे मैं कहना चाहूं आई वांट टू से, मैं कहना चाहता हूं। ऐसे मैं बोलूं आई वांट टू लर्न, कुछ भी बोल सकता हूं मैं, लेकिन ये बता देता है कि आप क्या काम करना चाहते हो, किसी भी चीज के पर्पस को बता देता है। तो क्या अब इससे बड़े-बड़े सेंटेंस बना सकते हो? बिल्कुल बना सकते हो। अब आप कुछ भी लगा दो इसमें, आगे की कहानी तो बढ़ती चली जाएगी। जैसे सेंटेंस था शी वेंट, वह गई, इतना तो हमें समझ में आता कि शी वेंट कहीं गई। अब आगे लिख दिया मैंने शी वेंट टू आगरा, ये सेंटेंस बना, मैं इसको और बड़ा करना चाहता हूं, शी वेंट टू आगरा, वो आगरा गई। अब मैं कह रहा हूं क्यों गई, शी वेंट टू आगरा, टू और आगे क्या लिखा मैंने? मीट मीट मतलब किसी से मिलना। टू मीट हिज या फिर हर हो जाएगा लड़की है तो हर फ्रेंड। क्या सेंटेंस बड़ा बनाने लगा मैं? हाँ बनाने लगा। शी वेंट टू आगरा, यहां तक तो मेरे को आसानी से बन रहा था। फिर आगे मुझे जोड़ना था कि वो क्यों गई, क्या काम करने गई, तो क्या आगे बन जाएगा? टू मीट। क्या करने गई? मीट करने गई। तो ये जो टू है ना, बड़ा काम का है, बड़ा काम का है। कोई भी वर्ब उठाओ, टू लगाओ, इसका मतलब यही निकलेगा कि कोई काम जो मकसद है, जो पर्पस है, जिस वजह से वो चीज हो रही है, वो अब निकल के सामने आ जाती है। अब क्या बड़े बड़े सेंटेंस इससे बना सकते हैं हम? हाँ बना सकते हैं। जैसे इससे बना लेते ना, I come, I come, I come, है ना, आई कम, मैं आया, मैं क्लास में आता हूं, ऐसे में बोल सकता हूं ना। आई कम, क्या करने आता हूं? आई कम टू लर्न। क्या करने आता हूं? टू लर्न, मैं लर्न करने आता हूं। आई कम टू लर्न, क्या बोल सकता हूं मैं? English. आगे और सेंटेंस बना दिया। इस तरह से जब भी हमें कोई ऐसा सेंटेंस बोलना होता है, जब भी हमें कोई ऐसा सेंटेंस बोलना होता है जिसमें एक से ज्यादा काम होते हैं, आई कम, ये काम कम भी तो एक काम ही है ना, आना, और उसके बाद कोई दूसरा काम होता है तो उसे हम टू लगाकर बना देते हैं। इन शॉर्ट इसका ये कंक्लूजन निकल के आया। क्या इससे बड़े बड़े सेंटेंस बनते हैं? हाँ बनते हैं। कोई भी वर्ब, कोई भी वर्ब, कोई भी काम होता है और हमें कहना होता है तो हम उसे टू लगा के फिर ही बोलते हैं। जैसे we come here to play cricket, हम यहां आते हैं, ठीक है, क्या करने आते हैं? To play, to play cricket. ऐसे ही बड़े बड़े जो भी आप सेंटेंस बनाना चाहो वो इसकी मदद से बना सकते हो। आ, जैसे आई आई डू वर्क, मैं काम करता हूं क्या करने के लिए? टू लिव, मैं जीने के लिए काम करता हूं मैं। और ये क्या होता है? I watch, I watch movie, I watch movie to have fun, क्या करने के लिए? मजे करने के लिए। आई ट्राई, आई ट्राई, क्या करता हूं मैं? मैं मैं ट्राई करता हूं क्या करने के लिए? टू स्पीक English, मैं ट्राई करता हूं स्पीक करने के लिए English. तो आप देखते होंगे ना टू लग के वर्ब लग जाती है और फर्स्ट फॉर्म ही रहती है, वो इसी तरह रहती है। अब आपको और मुझे मिलके ना इन सेंटेंसेस की Practice करनी है इस तरह के। अब आपके दिमाग में कुछ भी सेंटेंस आ रहा होगा जिसे बढ़ाना चाहोगे ना, तो आप खुद ब खुद ऐसे बोलना शुरू करोगे। जैसे I learn English, I learn English, किस लिए सीख रहे हो? I learn English to look good, अच्छा दिखने के लिए, है ना। ऐसे ही I I watch you, I watch you, मैं तुम्हें देखता हूं, आई वॉच करता हूं तुम्हें, I watch you to learn something, कुछ सीखने के लिए मैं तुम्हें देखता हूं। इस तरह से आप कोई भी कोई भी सेंटेंस बना सकते हो। जैसे प्ले था, इसमें चलो शी लगाते हैं, तो शी शी के साथ प्ले रहेगा नहीं, ये हमने पढ़ा था कि इसके साथ एस जुड़ जाएगा। She plays cricket, she plays cricket to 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 क्या करने के लिए? टू अर्न मनी। अभी इस तरह से भी हो सकता है। वो क्रिकेट खेलती क्यों खेलती है? मनी अर्न करने के लिए खेलती है। दोस्तों हेल्प वाला आप बनाने की कोशिश करो ना, देखो सब बन जाएंगे। ये तो सिर्फ कुछ एग्जाम्पल्स थे, आपको बस फील लेना कि बड़े सेंटेंसेस कैसे बनते हैं, कि जिस सेंटेंस में कुछ इस तरह की बातें होती हैं, कुछ इस तरह के सेंटेंसेस होते हैं जिनमें हम ना एक से ज्यादा काम दिखा रहे होते हैं, एक से ज्यादा कामों की बातें कर रहे होते हैं कि he went, he went ही वेंट, वो समझ में आया कि ही वेंट, वह गया। क्यों गया? टू मीट, टू मीट। अब समझ में आया ना, खाली मीट नहीं होगा, हमेशा टू जरूर आएगा, याद रख लेना मेरी बात। To meet his family, to meet his mother, to meet his friends, इस तरह से सेंटेंसेस बनेंगे। अब आपको क्या करना है, इनकी अभी के अभी Practice कर लेते हैं, कर लें Practice, ताकि आपके लिए भी आसानी हो, आप बोल पाओ और अच्छे से इन चीजों को और घोट लो। आज ही घोट लेते हैं, आज ही मुंह पे ले आते हैं। दोस्तों अभी मैंने आपके सामने कुछ सिचुएशंस दी हैं, उन सिचुएशंस को जरा समझने की कोशिश तो करना। आप सब बहुत इंटेलिजेंट हो, जानता हूं, बड़े स्मार्ट हो, पकड़ लोगे। सेंटेंस है आई वांट, उसके बाद ब्लैंक है समथिंग। अब इसमें क्या फील हो सकता है, आप सोचो। आई वांट समथिंग, ये भी सेंटेंस ठीक है, इसका मतलब ये कि भाई मैं कुछ चाहता हूं, आई वांट समथिंग। अब लेकिन मुझे इसको अगर बढ़ाना है, बढ़ा के कोई बात कहनी तो कैसे कह सकता हूं? कई तरह से कह सकता हूं मेरे दोस्तों, है ना, है ना, है ना, आप भी वही फील कर पा रहे हो जो मैं फील कर पा रहा हूं। हाँ, आई वांट और आगे कोई भी काम करोगे, कोई भी वर्ब लगाओगे, बिना टू के नहीं लगाओगे, ये याद रख लेना, ठीक है ना। वर्ब तो समझने लगे हो ना बाकी कि वर्ब क्या होती है जिसमें ना की आवाज आए, कोई काम करना। तो यहां पे क्या हो सकता है, आई वांट, जल्दी जल्दी, हाँ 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 सर सही कह रहे हो, टू लगा के से लिख दो ना, I want to say something, मैं कुछ कहना चाहता हूं। आई वांट और क्या, I want to speak something, मैं कुछ स्पीक करना चाहता हूं। और भी कुछ लगा सकते हो, हाँ लगा सकते हो। आई वांट और क्या चाह सकता हूं मैं, I want to eat something, क्या ये सही है क्या? बिल्कुल सही है sir, I want to eat something. या फिर और क्या हो सकता है, I want, I want, I want, I want, I want to, I want to buy something, मैं कोई चीज बाय करना चाहता हूं, खरीदना चाहता हूं, है ना। I want to feel, sir ये तो आप कितनी भी वर्ब लगा दो सेंटेंस तो बहुत सारे बन रहे हैं इससे, क्या आप बना सकते हो? बिल्कुल बना सकते हो। कोई भी चीज चाहते हो, उसके आगे कुछ और काम करना चाहते हो, बस टू लगा के आगे बढ़ाते चले जाओ। अच्छा इसी को नेगेटिव में भी बना सकते हैं हम, कोई रूल होगा क्या? नहीं नहीं नहीं, देखो कॉमन सेंस पकड़ो, कॉमन सेंस पकड़ो दोस्तों, english speaking ना ट्रिक का खेल है। अब आई डोंट वांट टू, अगर प्रेजेंट में कहना हो तो कैसे हो जाएगा, डू नॉट लग के बनता था वही हो जाएगा। I do not want to say something, do I want to say something, do you want to say something. इस तरह से हम बड़े बड़े सेंटेंस बना सकते हैं, बना पा रहे बड़े बड़े। आओ दूसरी सिचुएशन देखते हैं। I was ill, I was ill, कौन सा वाला सेंटेंस है? बिना काम वाला, इसमें कोई काम नहीं हो रहा, बीमार होना तुम्हारे में, तुम्हारी कोई काम नहीं है उसमें, तुमने कोई अचीवमेंट हासिल नहीं है, खुद पड़ गए। I was ill, my mother came, मेरी मदर आई। अब वो क्या करने आई होगी, सेंटेंस को बढ़ाओ ना जरा। माय मदर केम, हाँ क्या आ रहा है दिमाग में, आ, मम्मी आई, my mother came to meet me, क्या सेंटेंस सही है क्या नहीं? बिल्कुल सही है कि नहीं? हाँ, my mother came to meet me, तो इस तरह सेंटेंस बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा। कोई बहुत बड़ा रूल है इसके अंदर? नहीं नहीं सर, इतनी सी बात है कि जो टेंस के रूल्स होते हैं जिसमें काम हो रहा होता है, मेन वर्ब होती है ना, अगर एक मेन वर्ब के साथ कोई आगे एक और आ जाए तो उसका क्या करेंगे भाई, टू लगा के आगे बढ़ा देंगे अपनी बात को। अपनी बात को टू लगाओ आगे बढ़ाओ, अपनी बात को टू लगाओ आगे बढ़ाओ, अपनी बात को टू लगाओ आगे बढ़ाओ। आई एम प्लानिंग, मैं प्लानिंग कर रहा हूं, ठीक है, I am planning, I am planning. आगे क्या करना चाह रहा हूं, आगरा लिखा है तो आगरा की क्या प्लानिंग हो रही होगी भाई, आगरा जाने की तो प्लानिंग हो रही होगी। I am planning to go टू आगरा और आगे लिखा है ताजमहल। अब ताजमहल का क्या करोगे आगरा में जाके? क्या करोगे? बेच डालोगे क्या? बेच डालोगे? <laughs> नहीं बेचोगे नहीं ना, बंटी बबली थोड़ी हो तुम। तुम क्या करोगे? I am planning to go to Agra to क्या करने के लिए? सी द ताजमहल। क्या सेंटेंस गलत है क्या? क्या बना पा रहे हो? इसे छोड़ो, तुम बताओ समझ में आ रहा है ना? सेंटेंस तो कोई भी हो सकता है, आप फील लेना शुरू करो। आ रहा है मुंह पे, आ रहा है थोड़ा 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 आ रहा है सर, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है भाई, आ रहा है। चलो, my friend did not know the answer. अब ये सर ये तो हमें समझ में आता है इसका मतलब क्या है। डिड जैसे लगा मैं पास्ट में चला गया, मैं पास्ट में चला गया भाई, मेरा फ्रेंड आंसर को नहीं जानता था, my friend did not know, did not know the answer. फिर क्या हुआ? सो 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 क्या हुआ फिर? तो क्या हुआ? ही केम, पास्ट की बात थी ना तो सेकंड फॉर्म लग रही है। अब वो मेरे पास आया होगा, क्या करने आया होगा? भुट्टे भुनने थोड़ी आया होगा भाई, आया होगा सवाल को पूछने के लिए, आस्क करने के लिए। तो माय सो ही केम, आगे बोलो ना क्या करने आया, काम करने आया ना, कोई कोई काम करने आया। यहां कोई वर्ब लगाओगे ना, कोई वर्ब लगाओगे तो वर्ब खाली नहीं लगेगी, टू लग के लगेगी। So he came to ask, he came to ask me, he came to ask me, he came to ask the question. कोई भी बात हो सकती है, आपकी मर्जी, ठीक है। समझ पा रहे हो कैसे फील लेना, कैसे मन ही मन ज्यादा हिंदी को सोचे बिना, ट्रांसलेशन को सोचे बिना सेंटेंसेस बनाए जाते हैं। समझ में आया? कभी भी कोई भी सेंटेंस जो ये बहुत फ्लुएंट स्पीकिंग कर रहे होते हैं ना, जो आपको बड़े फ्लुएंट लगते हैं, वो भी यही कर रहे होते हैं। नोटिस करना, जब वो अटक रहे होते हैं ना, जब उन्हें लग रहा होता है कुछ मन में नहीं आ रहा होता उनकी जुबान पे, वो टू लगा के वर्ब आगे बढ़ाते हैं। आई केम हियर टू, ऐसे बोल देते हैं। आप भी ऐसे ही करो, I came, I came here, I came here to see, to see the people, ऐसे करके आगे चीजें बढ़ाई जाती हैं। तो ये टू ना बड़ा काम का है, बड़ा काम का है भाई, ये टू सबको हेल्प करता है, जितने बड़े स्पीकर्स होते हैं आपको भी करेगा। आगे बढ़ते हैं। आई ईट, ये बड़ा अच्छा है, यू लिव, आई ईट, मैं खाता हूं, क्यों खाता हूं मैं? I eat to live, live मतलब होता है जीना, तो मैं जीने के लिए खाता हूं। और यहां क्या है? यू लिव, तुम जीते ही हो, क्या करने के लिए? बर्गर, पैटीज, पिज्जा, इस सब के मजे लेने के लिए। तो इस तरह के भी सेंटेंस अब आप आसानी से बोल सकते हो, बोल सकते हो ना, ज्यादा सोचना तो नहीं पड़ रहा ना, टू लगा के बना पा रहे हो ना, मुझे पूरी उम्मीद है और Practice करेंगे ना। अब ये वाले सेंटेंस है, he is trying dash his English. अब क्या कर रहा है वो ट्राई करने की, क्या करना है English को, क्या करेगा वो, खा जाएगा क्या? नहीं, he is trying, he is trying, to लगा दो, टू तो लगेगा ही लगेगा ना, कोई तो काम है ना आगे। एक तो वर्ब ये आ गई ना ट्राइंग, अब बार बार तो आप आईएनजी नहीं लगाओगे ना वर्ब्स के अंदर, ये कोई रूल नहीं होता। He is trying to improve, improve तो होगा, हाँ इंप्रूव करने के लिए। देखो दोस्तों, सिर्फ मैं आपको एक फील देना चाह रहा था, क्या मैं ये फील देने में कामयाब हुआ?
मुझे उम्मीद है कि कमेंट में आप मुझे बता दोगे कि हाँ आप यहाँ तक मेरा साथ निभा रहे हो। अभी कुछ नहीं रटवा रहा मैं, बिल्कुल चिलैक्स रहो, अभी तो काम शुरू भी नहीं किया हमने, ये तो बेसिक बातें चल रही हैं। अच्छा दोस्तों आओ चलो मैं अब कुछ और, कुछ ऐसे ट्रिक और बताता हूं। ये सारी चीजें तो बहुत बहुत बेसिक बता रहा हूं मैं, जो आपके असल काम में आएंगी वो सारी पीडीएफ्स में, नोट्स की फॉर्म में मैंने आपके लिए बना रखी है, तो बिल्कुल मत घबराओ, सच्चे मन से पूरी लगन से मेरे साथ जुड़े रहो। दोस्तों हम बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं english speaking के अंदर जिसमें हम कहना चाहते हैं कि ये चीज मेरे पास है, पास होने के सेंस में दिखाने के लिए। जैसे मैं बोलूं आई हैव माय ब्रदर, मेरे पास मेरा भाई है। आई हैव माय मदर, ऐसे मेरे पास मेरी, मेरी मां है। आई हैव अ कार, मेरे पास कार है। Do you have a car, क्या तुम्हारे पास कार है। आई डोंट हैव टाइम, मेरे पास टाइम नहीं है। मतलब ये जितने भी सेंटेंसेस मैंने अभी आपके सामने बोले, इसमें कोई चीज पास होने के सेंस में तो दिखाने के लिए कह रहे हैं ना कि ये चीज मैं रखता हूं मेरे पोजीशन में, तो इनको कैसे बनाया जाता है वो समझ लेते हैं। भाई इनका इस्तेमाल करते हैं हम हैज हैव से, हैज हैव लगा के हम इनको बना देते हैं। अब आपके सामने मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इन वर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए क्या हैज हैव लगा के बोल सकते हो हाँ ये चीज मेरे पास है या ये चीज मेरे पास नहीं है, बोल सकते हो। और ट्राई करते हैं, अभी स्पीकिंग करते हैं, अभी स्पीकिंग करते हैं। ब्रेन है क्या, तो बोलो आई हैव ब्रेन, नहीं है तो बोलो आई डोंट हैव ब्रेन, ऐसे बोलो। अगर इसी का सवाल बनाना पड़ जाए वही do does लग जाएगा, प्रेजेंट में do does लग जाएगा, पास्ट में डिड लग जाएगा। अगर बोलना है कि क्या तुम्हारे पास दिमाग है तो क्या बनेगा, बनाओ जल्दी से बनाओ, डू यू हैव ब्रेन, ऐसे बन जाएगा। बहुत आसान था, इसमें तो कुछ भी नहीं था। ऐसे life, I have life, you have life, we have life, we don't have life, you don't have life, she does not have life, इस तरह से सेंटेंस बन जाएगा। क्या मुश्किल था? नहीं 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 नहीं, और बनाओ जल्दी। Money, I have money, you have beauty, she has beauty. अच्छा हैज किसके साथ, हैव किसके साथ? भाई सिंगुलर्स के साथ तो हैज आएगा, ये तो बहुत आसान सी बात है। और आई और जितने भी प्लूरल होंगे जो एक से ज्यादा होंगे उनके साथ हैव आ जाएगा। बहुत आसान सा था। ऐसे भी देख लो ना, तीन वर्ड है, ये चार वर्ड है, तीन यानी कम यानी सिंगुलर, चार यानी ज्यादा तो यानी प्लूरल। मुंह पे भी ना आपके यही चलेगा, यू हैव ही निकलेगा, यू हैज नहीं निकलेगा, कुछ बनेगा नहीं। चलो आओ बढ़ते हैं। You have time, we have time, she has time, you don't have time, do you have time. आओ चलो ऐसे तीनों चारों एक साथ Practice करते हैं, आओ चलो मेरे साथ। हाँ, I have love, I don't have love, do you have love. ऐसे knowledge, I have knowledge, I don't have knowledge, do you have knowledge. इस तरह से आप बना लो। Power, I have power, I don't have power, do you have power. ये आप ऐसे बोलो मेरे साथ, जैसे मैं बोल रहा हूं ऐसे ही बोलो, जितना बोलोगे ना मुंह पे चढ़ेंगे। बोलो बोलो, बार बार रिपीट करो। ऐसे skills, you have skill, you don't have skill, और डू यू हैव स्किल्स, ऐसे आप किससे पूछ सकते हो कि क्या तुम्हारे पास स्किल्स हैं, स्किल्स हैं वो अंदर आपके हैं वो skills. Opportunity, she has opportunity, she, she has opportunity, she does not have opportunity, does she have opportunity. इस तरह सेंटेंस बनेगा। आ जाते हैं, आ जाते हैं बुक, You have a book, I don't have a book, do you have a book? Ability, you have ability, you have ability. अच्छा चलो थोड़ा एक्सपेरिमेंट करते हैं, सेंटेंस बनाओ, बड़ा करो बड़ा करो, बड़े हुए आप, अब बड़े हुए आप बना सकते हो। यू हैव एबिलिटी, आपके पास एबिलिटी है, है ना, क्या करने की? एबिलिटी मतलब क्या? ताकत, क्षमता, काबिलियत। यू हैव एबिलिटी टू, आगे बना दो, क्या करने के लिए? टू स्पीक English. वाह बहुत बढ़िया। You have ability to speak English, you don't, you don't have ability to speak. ये सेंटेंस में बोलना नहीं चाह रहा, छठा हटा, गंदा सेंटेंस है, ऐसे नहीं बोलना, आगे बढ़ते हैं। Potential, you have potential, you have potential, she has potential, we have potential. और आगे अपनी बात को और बड़ा कर सकते हैं हम, we have potential to work hard, we have potential to succeed. इस तरह से सेंटेंस बना देंगे, बना पाएंगे, बिल्कुल बना पाएंगे। Fame, you have fame, we don't have fame, they have fame, ऐसे बन जाएगा। डॉग, डॉग के लिए बोल सकते हैं, आपके घर में डॉग है, पेट है तो आपके पास है ना, बोलो I have a dog, you have a dog, she has a dog. Coffee, अब कॉफी होने का मतलब खा लेना, पी लेने के लिए भी हम हैज, हैज का इस्तेमाल कर लेते हैं। I would like to have a coffee, would you like to have a coffee, इस तरह से सेंटेंस बन जाता है। अच्छा एक चीज समझने की कोशिश करो, हेड कब आएगा? हेड कब आएगा? तुक्का मारते हैं, सीधी सी बात है सर, प्रेजेंट में हैज है, और अगर पास की बात थी कि वो चीज थी तो हेड आ जाएगा। ही हैड फेम, उसके पास फेम था तब था, ऐसी कोई बात कहनी हो। ही हैड एबिलिटी पहले थी, he had opportunity, he had power, he had money, इस तरह के सेंटेंस बन जाएंगे। और अगर नेगेटिव बनाना हो तो क्या, वही डिड आ जाएगा ना उठ के, ही डिड नॉट हैव, ऐसे बन जाएगा, he did not have brain, he did not have life, he did not have money, इस तरह से सेंटेंस बन जाएगा। क्या इसमें कहीं किसी को थोड़ा सा भी डाउट है? कोई डाउट नहीं है। अच्छा डाउट नहीं है, डाउट नहीं है, Practice कर पा रहे हो, कर पा रहे हो, कर इसको ना डेली बेसिस पर आपको Practice करना है। अभी मेरे साथ किया ना, और Practice करना, जब तक मुंह पे चढ़ ना जाए तब तक छोड़ना मत, यहां बिठा लेना कि कब पास होने को किसी को दिखाना होगा तो मैं क्या बोलूंगा, हैव का इस्तेमाल करते हुए बोल दूंगा, I have time, I don't have time, we have time, ऐसे बोलना, ठीक है। I have tickets, I have some passes, बोलते हैं ना कहीं क्रिकेट मैच देखने जा रहे हो तो बोलोगे ना I have tickets, I have passes, इस तरह से कोई भी चीज पास होने को दिखाते हैं, ठीक है। आ जाते हैं, अब जल्दी से बताओ क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? हाँ सर आई हैव गो बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, करेक्ट है, शी हैज इट बिल्कुल सही है, दे हैव राइट सही है, सही है, है ना, सही है, नहीं सही नहीं है। फर्क समझो, हमने देखा कोई चीज पास होने के सेंस में, यानी इसमें कोई काम नहीं हो रहा। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या, ये जो अभी हमने हैज हैव वाले सेंटेंस देखे हैं तो ये हैज हैव सेंटेंस वा, वो वाले सेंटेंसेस हैं जो नाकाम वाले हैं, इनमें कोई काम नहीं हो रहा। तुम्हारे पास पावर है, पैसा है, अपॉर्चुनिटीज में काम क्या हुआ? काम कुछ नहीं हुआ, यानी इसके अंदर वर्ब नहीं आएगी, एक्शन वर्ब नहीं आएगी। जो मेन वर्ब होती थी ना, जो टेंसेस में हम करते थे, वो इसमें नहीं इस्तेमाल होगी। क्लियर हुआ कि नहीं? फर्क समझ, समझ पा रहे हो कि जो मेन वर्ब होती हैं और जो, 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 जो मेन वर्ब नहीं होते वो वाले सेंटेंस कैसे डिफरेंट होते हैं, समझ पाए? देखो ना, ब्रेन, ब्रेन में कोई काम हो रहा है क्या? ब्रेन कोई काम वाला वर्ड है? नहीं। क्या पोटेंशियल कोई काम है? नहीं, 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 नहीं। डॉग, डॉग कुत्ता कोई काम है क्या? नहीं, कुत्ता कोई काम नहीं है। काटना काम है, आखिर में ना की आवाज आएगी। तो इस तरह से हमने देखा कि हम हैज़ हैव से सेंटेंस तो बना सकते हैं, लेकिन वो वाले जिनमें कोई काम नहीं हो रहा होता, बस बता देते हैं कि इसके पास ये है। समझ आया? बहुत बढ़िया। तो अब ये सेंटेंस आई हैव गो, क्या ये करेक्ट है? नहीं सर, ये इनकरेक्ट है। आप बोल सकते थे I have dog, I have coffee, I have cat, I have home, आप कुछ भी बोल देते, लेकिन आपने गो बोला तो गलत हो गया। ऐसे ही शी हैज ईट, ईट तो एक वर्ब होती है, खाना खाना, शी हैज खाना खाना, ये क्या हुआ? ये भी गलत हुआ। कुछ और बोल देते, she has sofa, she has new phone, she has blanket, कुछ भी बोलते, बट ये ना बोलते, ये पाप कर दिया आपने, तो ये भी गलत हुआ। दे हैव राइट, ये भी गलत हुआ। They have walk, she Rohit has walk, ये भी गलत हुआ। रश्मि हैज टीच, ये भी गलत हुआ। ये सब गलत हुआ क्योंकि इनमें ना वर्ब थी, यहां काम हो रहे थे, इनमें ये नहीं बता रहा था कि इसके पास ये है। समझ गए? अच्छा सर, ये थोड़े देखे देखे लग रहे हैं, हैज हैव के बाद हमने देखा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है जो मैंने आपको नहीं बताया था, क्योंकि वो ज्यादा स्पोकन में इस्तेमाल नहीं होता, कम होता है। अगर आपने पढ़ रखे हैं बहुत अच्छी बात है, उनकी Practice कर लेना, मैंने Video बना रखी है उसको देख के कर लेना। लेकिन, लेकिन मैंने बस आपको एक अंडरस्टैंडिंग दी है, क्या मैं उसमें कामयाब हुआ? क्या वो आप बात समझ पाए, पकड़ पाए कि कैसे हैज हैव का इस्तेमाल सिर्फ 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 जो नाउन्स होते हैं या एडजेक्टिव्स होते हैं उनके लिए किया जाता है, वहां पे वर्ब नहीं आती, काम नहीं हो रहा होता कोई। ठीक है, क्लियर हो गया? तो मेन वर्ब जो भी इस्तेमाल होगी वो टेंस के रूल के साथ हो रही होती है, जहां काम हो रहा होता है। ठीक है, तो यहां दोस्तों हैज हैव हैड के हमने इस्तेमाल देखे, इनकी Practice करी और Practice करना। और अब बताता हूं एक और इंपॉर्टेंट चीज। सर अब क्या बताओगे आप हमें? अब मैं आपको बताने वाला हूं बहुत ही प्यारा वर्ड जो स्पोकन में एक जबरदस्त ट्रिक की तरह इस्तेमाल किया जाता है, वो है दैट। दैट क्या होता है सर? दैट क्या होता है? देखो भाई, ये ना दो बहन भाई होते हैं, ये दो बहन भाई होते हैं बेसिकली, एक होता है दिस और एक होता है दैट। सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है दैट। दिस और दैट का मतलब क्या होता है? कोई चीज मेरे सामने रखी होती है ना जिसका मुझे नाम नहीं पता होता, और जो कोई, जो कोई ना लड़का होती ना लड़की, कोई इंसान नहीं होता, तो मैं उसको बोलता हूं दिस। दिस कोई सामने रखी है चीज, मैं उसे जाता है। वैसे तो ही शी बोल दूंगा, लेकिन जब मुझे ही शी नहीं पता, मुझे पता ही नहीं वो लड़का है कि लड़की, तो मैं दिस कह के बात कर लेता हूं। जो मेरे सामने होती है, जो मेरे पास में होती है, उसको मैं दिस कह के बात कर लेता हूं। अभी ऐसा मोटा मोटा समझते हैं, ठीक है। लेकिन अगर वो मुझसे दूर होती है तो मैं दैट कह के बोल देता हूं। क्या, क्या इस्तेमाल कर देता हूं? दैट कह के। जैसे मैं बोलूंगा दिस बुक मेरे सामने रखी है, कहीं दूर रखी है तो बोलूंगा दैट बुक। ऐसे ही ऐसे कोई कैमरा है, कैमरा रखा हुआ है तो बोलूंगा this camera, that camera, this wall, that wall. ऐसे जो कोई चीज दूर होती है ना, जो मेरे, मेरी पहुंच से दूर होती है, वहां मैं दैट का इस्तेमाल कर लेता हूं। अब english speaking में, स्पोकन में दैट का इतना बड़ा रोल कैसे आ जाता है? दैट का इतना बड़ा रोल ऐसा आ जाता है कि हम ना जो पहले कोई हमने बात एक्सप्लेन की हुई होती है, पहले कोई भी बात हमने की होती है, हम उसको बताने के लिए सिर्फ दैट लगा देते हैं उसकी जगह पे। कैसे आ जाता हूं, I like that, I like that. अब वो दैट में कुछ भी हो सकता है, कोई इंसान नाच रहा होता है उसको बोल सकता हूं मैं पूरा कि आई लाइक दैट, कोई बिल्डिंग हो सकती है उसको बोल सकता हूं आई लाइक दैट। मैंने तो कह दी अपनी बात। आज कुछ और समझते हैं, दैट इज करेक्ट।
That is correct, that is correct. एक टीचर ने स्टूडेंट से क्वेश्चन पूछा कि बताओ फोटोसिंथेसिस क्या होता है। स्टूडेंट खड़ा हुआ, उसने पूरी एक्सप्लेनेशन दी, डेफिनेशन दी, 10 मिनट तक उसने उस पर बात की, लेकिन टीचर ने सिर्फ ये बोल दिया दैट इज करेक्ट। अब ये जो दैट था तो वो क्या थी, वो पूरी एक्सप्लेनेशन थी, वो पूरी एक्सप्लेनेशन थी। इस तरह हम दैट का इस्तेमाल करके जो बड़े-बड़े सेंटेंसेस हैं, बड़ी-बड़ी बातें, उनको छोटा कर देते हैं। I do not know about that, ऐसा बहुत बार बोलोगे आप। आपसे किसी ने पूछा do you know about that, that मतलब जो भी पहले हमारा डिस्कशन हुआ, आप लोग I don't know about that. ऐसे ही इट इज नॉट दैट या it is not like that, ये उस तरह नहीं है जो पहले हमने डिस्कस किया था। Why are you doing that, तुम ये क्यों कर रहे हो, दैट में सब कुछ आ गया, जो भी तुम कर रहे हो, उल्टी सीधी हरकतें, तुम नाच रहे हो, गा रहे हो, चिल्ला रहे हो, तो वो दैट में कवर हो जाता है। कई बार हम कहते हैं I want to say that, अब दैट में क्या, अब जो मैं आगे बात कहूंगा वो सब। That was my mistake, that was my mistake. भाई मिस्टेक तो बताई नहीं, कौन सी मिस्टेक थी तुम्हारी, दैट, ये जो भी मैंने हरकत करी थी वो, तो दैट वाज माय मिस्टेक। समझ पा रहे हो, समझ पा रहे हो? तो दैट का इस्तेमाल करते हुए आप भी कई तरह के सेंटेंस बनाओगे, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। जब हम स्पीकिंग कर रहे होते हैं ना, तो फ्लुएंसी लाने के लिए बीच बीच में बोलते हैं I want to say that, that is, I think that is right. अब दैट इज राइट क्या, जो भी आप कह रहे, कह रहे थे, जो भी बात चल रही थी, that was not good, that was, या दैट वाज ईजी। मैंने मूवी देखी, मूवी से बाहर आके खड़ा हुआ, मैंने कहा that movie was very good, I like that movie, I like that song, I like that hero, I like the acting of that particular person. इस तरह से मैं अपनी बात को दैट का इस्तेमाल करते करते यूज कर सकता हूं। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि दैट का भी आप भी इसी तरह भरपूर इस्तेमाल करोगे। दोस्तों अब हम सीखते हैं डब्ल्यू एच फैमिली को। ये कौन सा परिवार है? अरे ये ऐसा परिवार है जो spoken english में काफी इस्तेमाल होता है। हमने अब तक जितने भी सेंटेंसेस पढ़े उनमें हम आंसर कर रहे थे कि ये काम मैं करता हूं, या मैं ऐसा हूं, या नहीं हूं, या ये काम नहीं करता हूं। इस तरह से हम अपनी बातें कह देते हैं। लेकिन कई बार ना हमें कुछ सवाल भी पूछने पड़ जाते हैं सामने वाले से, भाई तुम्हारा नाम क्या है, तुम कहाँ रहते हो, क्या करते हो, तुमने कैसे किया, इस तरह के सवाल जो कि कम इस्तेमाल होता है लेकिन होता जरूरी है। कभी ऐसा हो ही नहीं सकता आप किसी से सवाल ही ना पूछो, आप किसी से क्वेश्चन ही ना पूछो। ठीक है, तो उसके लिए ना डब्ल्यू एच फैमिली का इस्तेमाल होता है। डब्ल्यू एच का मतलब भाई जो डब्ल्यू और एच से स्टार्ट हो रही थी वो वाली फैमिली। बस इसको याद कर लेना है, अभी Practice कर लेना है। वैसे तो मैंने इसकी सेपरेट Video बना रखी है, अगर आपको डिटेल में पढ़ना होगा तो Video देख लेना, लेकिन अभी स्पोकन के पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं, जो इंपॉर्टेंट है ना, सबसे इंपॉर्टेंट डब्ल्यू एच फैमिली जो बार बार इस्तेमाल होती है वो देख लेते हैं। भाई व्हाट का बहुत इस्तेमाल होता है। व्हाट का मतलब होता है क्या, वाई मतलब क्यों, रीजन बताने के लिए, भाई वाई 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 ऐसे पूछते हैं। व्हेन, व्हेन मतलब होता है कब, ये कब हुआ, ऐसे पूछ लेते हैं ना, कब आए, कब गए, कब तुमने काम किया, इस तरह से। देखो मैं हिंदी से ट्रांसलेट नहीं करवाना चाहता, सिर्फ एक समझाने भर के लिए हिंदी का इस्तेमाल कर रहा हूं, तो सिर्फ समझना और फिर छोड़ देना, ठीक है। फिर यहां बिठा लेना सीधा सीधा, वाई जैसे हो ना, यहां वाई आना चाहिए, यहां व्हेन आना चाहिए, यहां व्हाट आना चाहिए। अच्छा, वेयर मतलब भाई कहां, विच मतलब कौन सा, कौन सा पेन तुम्हें पसंद है, कौन सा शहर तुम्हें पसंद है, कौन सा मोबाइल तुम्हें पसंद है, उसके लिए ये नॉन लिविंग थिंग्स के लिए इस्तेमाल होता है। लिविंग थिंग्स के लिए हु का इस्तेमाल होता है। भाई कौन सा बच्चा तुम्हें अच्छा लगता है, है ना। और कौन है ये, कौन हो तुम, कौन बोल रहा है, कौन बातें कर रहा है, कौन नाच रहा है, कौन हंस रहा है, उसके लिए हु का इस्तेमाल होता है। हुम होता है भाई किसको, किसको तुम पसंद करते हो, तुमने किसको मारा, तुमने किसको सिखाया, तुमने किसको पढ़ाया, तो हुम का इस्तेमाल है। हाउ मतलब कैसे, कैसे भैया कैसे, इतनी जल्दी इतनी अच्छी english कैसे बोल ली। सब आपको इस कोर्स को देखने के बाद यही कहेंगे भैया कैसे सीख लिया बताओ। आप बिल्कुल एकदम छाती चौड़ी करके बताना, प्राउडली कहना भाई Dear Sir के साथ सीखी थी हमने। आओ जी, हाउ मच कितना, भाई कितना पैसे तुमने खाए, कितना तुमने खाना खाया, तुमने कितनी शुगर ली, ये सारी चीजें क्वांटिटी को बताने के लिए। चलो जी, ये तो हमने देख लिया, थोड़ा सा इस्तेमाल करके देखें। अभी तक हमने क्या पढ़ा था, हमें सवाल पूछना होता था तो हम do does को पहले रख देते थे या फिर डिड को पहले रख देते थे, है ना, जो भी हेल्पिंग वर्ब होती थी पहले रख देते थे। कैसे रख देते थे, आओ मैं दिखा देता हूं रख के भी, कुछ भी ऐसे हवा में नहीं हो रहा। देखो हम ऐसे रख देते थे शुरू में ही, डू यू स्पीक। अगर हमें बोलना होता था भाई मैं स्पीक करता हूं तो मैं बोलता था आई स्पीक, है ना। अगर मुझे कहता होता था कि मैं नहीं बोलता हूं तो बोलता था आई डोंट स्पीक। लेकिन, लेकिन अगर मुझे कहना हो सवाल के तौर पे कि डू यू स्पीक, तो फिर डू आगे रख देता हूं सवाल के तौर पे कि भाई क्या तुम बोलते हो, डू यू स्पीक हो जाता था। लेकिन अगर मुझे इसी में कुछ बढ़ा के कहना, कुछ और सवाल पूछना हो तो मैं कर सकता हूं क्या? हाँ, मैं एक चेंज कर सकता हूं ना, इसमें पूछ सकता हूं कि तुम क्या बोलते हो, व्हाट डू यू स्पीक, बन जाएगा सेंटेंस। हाँ बन जाएगा। क्या वाई का इस्तेमाल भी कर सकता हूं कि भाई तुम क्यों बोलते हो, तो आ जाएगा वाई डू यू स्पीक। अगर मैं पूछना चाहता हूं तुम कहां बोलते हो भाई, कहां स्पीक करते हो, तो बोल दूंगा वेयर डू यू स्पीक। अगर कोई english बहुत अच्छी बोल रहा है, आप मुझसे पूछो सर आप कैसे english बोलते हो, तो कैसा हो जाएगा हाउ डू यू स्पीक। इस तरह से हम जो भी हमने अभी देखे ना यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। आसान है ना, कोई बड़ा लंबा चौड़ा है क्या, हवा क्रिएट किया हुआ है, कुछ भी नहीं है, है ना। बस सबसे शुरू में रख देना भाई वाई, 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 और आगे फिर सेंटेंस वही वाला बना दो, पूरा का पूरा उठ के वही आ जाएगा सवाल वाला जो इंटरोगेटिव का होता है। Why do you learn English, why do you live here, where do you live, where are you going, why were you going. Tense बदलते जाओ, खेलते जाओ, खेलना सिखा दिया अब तो मेरे बच्चों, बड़े हो गए अब तो सारे मेरे दोस्त सब कुछ समझ लेते हैं, इशारा भर काफी होता है। आओ बनाओ ना इसे, इसको, इसको आसानी से बना सकते हैं सर हम। वेयर डू यू लर्न, और आगे इसके दैट भी लगा सकते हो, हाँ लगा सकते हैं। वेयर डू यू लर्न दैट या where did you learn that, कि तुमने ये जो सब सीखा है, ये जो तुम सीखते हो, ये तुमने कहां सीखा। और अगर प्रेजेंट में कहना चाहते हो तो वेयर डू यू लर्न दैट, तुम ये कहां सीखते हो, इस तरह से बन जाएगा। Next, did you come late, ये तो हमें आता था, इसका मतलब था कि क्या तुम लेट आए, तो इसी को आगे बताओ why did you come late, when did you come late, है ना। व्हाट लग जाएगा क्या, what did you come late, नहीं सर कुछ बनेगा नहीं, सेंस तो होना चाहिए ना, मीनिंग होना चाहिए, मतलब होना चाहिए जो भी आप बोल रहे हो। आओ जल्दी मुंह पे लेके आओ इसको। Did she tell a lie, did she tell a lie, did she past में, did she tell a lie, tell a lie मतलब झूठ बोलना, है ना। Did she tell a lie, why did she tell a lie, when did she tell a lie, where did she tell a lie, how did she tell a lie, सारे बन सकते हैं कि नहीं? क्या बना पा रहे हो? बिल्कुल बना पा रहे हैं सर, आ जाओ। Do you stay, do you stay, क्या तुम स्टे करते हो मतलब रहते हो, तो क्या पूछोगे, क्या आना चाहिए यहां?
Where do you stay, where did you stay, when did you stay, है ना। ऐसे करके हम कुछ भी सेंटेंस जो बनाना चाहते हो बना सकते हैं और सवाल सामने वाले से पूछ सकते हैं। क्या मुश्किल लग रहा है? अब तो बड़े हो गए हो सर, अब तो मुंह पे आ रहे हैं सर, अब हमें ना ट्रांसलेशन नहीं करना पड़ रहा, माइंड में बन रहा है, बन रहा है, फील आ रही है। डिड देखते ही ना, डिड देखते ही पास्ट आता है दिमाग में, डिड माइंड में ऐसा ऐसा फिट हो गया है ना, तस्वीर बन गई डिड की। डिड देखते हैं और सोचते हैं कि हाँ पुरानी कोई बात थी, डू देखते हैं आज की बात हो रही है। I don't know, I did not know, दोनों में बहुत फर्क समझ में आता है सर। हिंदी नहीं सोचनी पड़ती जब बोल रहा हूं आई डोंट नो, अब नहीं सोचना पड़ रहा। आ जाओ ना, did you say that, did you say that, did you say that, that का इस्तेमाल कुछ भी जो भी कहा उसके बारे में हो रहा है ना, डिड यू से दैट, ऐसे इसको आगे बढ़ाना है। When did you say that, why did you say that, how did you say that, इस तरह से आप सेंटेंस बनाओगे, बना पाओगे कि नहीं? ये जो मैंने लिखे हैं ना सेंटेंस, इसी तरह के आपकी जनरल डेली लाइफ में इस्तेमाल होने वाली बातें ये, तो इन पे कमांड हासिल करना है। आज सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, मेरे साथ भी और मेरे बाद भी आपको ऐसे ही Practice करनी है। वर्ड्स को देखो, पकड़ो, माइंड में बार बार बोल लो, बोल लो, बोल लो, बोल लो, मुंह से एक बार निकाल लो। अगर मुंह से नहीं निकाल सकते कम से कम माइंड में चला लो, देखना फिर ना ट्रांसलेशन वाला पार्ट खत्म हो जाएगा, बिल्कुल खत्म हो जाएगा, और फिर आपके मुंह पे अपने आप सेंटेंसेस होंगे। वो जो डर और हुआ था वो तो अब तक खत्म हो चुका होगा। ये जो english बोलने वाले बड़े तरह तरह के बोलते थे ना आपके सामने, today I am here to speak something about on this topic, अब आप भी कहोगे अरे भाई रहने दे, मुझे पता है तूने अभी जो सेंटेंस बोला था कैसे बनाया था, मुझे भी आ गया वो, ठीक है। दोस्तों आओ Practice करते हैं। मैंने अभी आपके सामने ना कुछ सिचुएशन दी है, मैंने आपको कुछ हिंट दे दी है कि ऐसी कोई सिचुएशन है मान लो, और आपको उसके ऊपर english में बोलना है, तो कैसे बोलोगे? तो ध्यान से देखो, बस फील करो, सिचुएशन को फील करो। जितने भी हमने अभी सेंटेंसेस बनाने सीखे हैं, जो भी हमने बोले हैं, Practice करें, वही आपके मुंह पे आएंगे, देख लेना चाहे तो। चलो जी आओ, पहले देखते क्या लिखा है हिंट के लिए। सौ, सौ क्या था ये जानबूझ के लिखा है मैंने सेकंड फॉर्म, ताकि याद हो जाए बातों बातों में। भाई सी मतलब होता है देखना, उसकी सेकंड फॉर्म होती है सौ। क्या सौ किया? एक सैड गर्ल को सौ किया और फिर उससे आस्क किया कि व्हाट हैपेंड। भाई सोचो ना, एक जगह एक लड़की बैठी है, वो, वो बड़ी सैड है, आपने देखा, आपने देखा अच्छा सैड है, तो आप उसके पास गए, उससे पूछा क्या हुआ भाई, क्यों क्यों सैड हो तुम? उसने कहा मेरा पेन खो गया, मेरा पेन खो गया, लॉस्ट पेन। और आप क्या करोगे? अरे ऐसे दिल निकाल के दे देंगे, पेन तो बहुत छोटी सी चीज है, और आपने ऐसे पेन दे दिया, गिव पेन, वो गॉट हैप्पी हो गई, और देन थैंक, उसने थैंक यू कहा। ओके चलो तो बनाए ना इसको, बनाते हैं इसको, थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं हम, जो जो हमने तरीके सीखे हैं। भाई सबसे पहले तो हमें सब्जेक्ट ही माइंड में लाते रहना, किसकी बात हो रही थी। I saw a sad girl, then then I asked, I asked her, देखो सेंटेंस आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, आप अपना बनाओ, है ना। आई आस्क्ड हर, ऐसे माइंड में बनाओ, what happened, what happened to you, क्या हुआ तुम्हें। फिर आगे पूछोगे शी आंसर्ड मी, उसने मुझे आंसर किया that I, I have lost my pen. इस तरह से आगे बढ़ेंगे, then I gave her my pen and she got very happy and thanked me. इस तरह से आपकी बात पूरी हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं? आ रहा है थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है? हाँ, इसको बढ़ा भी सकते थे। Then she asked me who are you, I said my name is Nikhil. ऐसे करके आप बात आगे बढ़ा सकते हो। बढ़ाओ, बनाओ, बनाओ, देखो आएगा मुंह पे। एक और है सिचुएशन, माय फ्रेंड है वो इल है, went his home, भाई मैं उसके घर पे गया हूंगा। Her mother open the door, उसकी मां ने गेट खोला होगा। She asked me, देखो मेरे मुंह से निकल रही है पूरी पूरी बात, भाई उसने पूछा होगा, मम्मी ने पूछा उनकी, भाई कौन हो तुम, कैसे मुंह उठा के आ गए। आई रिप्लाइड, आई आंसर्ड, मैंने क्या आंसर किया, तब उसने मुझे बता दिया क्या आंसर किया होगा कि आई एम हिज फ्रेंड, है ना। और फिर उन्होंने अलाउ कर दिया and I met my friend. चलो इसको बनाते हैं, आओ चलो आओ बनाते हैं। माय फ्रेंड इल, ऐसे बनाओ, नहीं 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 नहीं, ये तो काम नहीं हो रहा ना इसमें, ऐसे बनेगा ना माय फ्रेंड वॉज इल, पहले की बात थी, my friend was ill so I went to his home, मैं उसके घर वेंट किया मैंने, है ना, है ना, मैं उसके घर गया, I went to his home, to his home, her mother opened the door, सारी बात पास्ट में थी, सेकंड फॉर्म लगती चली जाएगी। Her mother open the door and asked me, and asked me who are you, I answered, I replied that I am, I am, I am, I am the, I am the friend of your, कौन होगा उसका, वो सन होगा ना, I am the friend of your son. Then she allowed me inside, उन्होंने मुझे अलाउ कर दिया। I met my friend, he got so happy and I was so happy. ऐसे करके मैं अपनी बातें कह पाया। क्या थोड़ा थोड़ा तो बना पा रहे हो ना, थोड़ा थोड़ा, बड़ा बड़ा भी बन जाएगा, थोड़ा थोड़ा तो शुरू करो, आ रहा है। चलो एक और सिचुएशन है, एक और सिचुएशन है, देखते हैं ना। One day my teacher ask stand up, सोचो सोचो माइंड में स्टैंड अप, हाँ, I ask what happened teacher, ठीक है आगे बढ़ते हैं। शी सेड, उन्होंने क्या कहा, why late, I answered woke up late. अब इससे क्या बन सकती है सिचुएशन, क्या सेंटेंसेस बना सकते हो, इस बात को english में एक बार बोल के दिखाओ ना मुझे, कोशिश करो, ट्राई करो, देखो बन पाएगा, बन पाएगा। सब्जेक्ट माइंड में लाओ और बस टेंस है तो टेंस लगा दो, जहां टेंस नहीं काम नहीं है तो वहां नॉर्मल इज एम आर वाज लगा दो। बना पा रहे हो, चलो बनाओ, बिल्कुल बना पाओगे। और मैं आपको कुछ और तरीके बताता हूं, ये जरूरी था अभी इस लेवल की Practice के लिए। अब हमारा लेवल और ऊपर जाएगा, कुछ नई चीजें सीखने वाले हैं, नए फ्रेजेस सीखेंगे, नए नई नई चीजें और हम टेक्निक्स इसमें सीखने वाले हैं जिससे हम अपनी स्पीकिंग को और फ्लुएंट करेंगे। दोस्तों आपने दोनों तरह के ही सेंटेंसेस देख लिए, समझ लिए कि काम वाले कैसे कैसे बोले जा सकते हैं, कहां कहां इस्तेमाल होते हैं, जो ना काम वाले होते हैं जिनमें काम नहीं होता वो कैसे इस्तेमाल होते हैं। अब इनको ना मिक्स करके जोड़ना ही बस एक आर्ट का काम है, बस वही एक ट्रिक है। वो आप करोगे कैसे, उसके लिए ना कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, कुछ ऐसे english के वर्ड्स हैं जो आपकी बड़ी हेल्प करेंगे सेंटेंसेस को आपस में जोड़ने के लिए, ताकि आपकी फ्लुएंसी बन जाए। क्या मैं आपको वो भी बता दूं? आओ चलो बता देता हूं। एक वर्ड होता है बिकॉज, जिसकी हिंदी आपने सुनी है कि क्योंकि होती है, है ना, क्योंकि मूवी भी आई थी। तो भाई क्योंकि हम बोलते कई बार कि मैं आ नहीं पाया क्योंकि मैं बीमार था, आ, वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया क्योंकि वो थका हुआ था, आ, आ, मैं english सीखना चाहता हूँ क्योंकि मुझे जॉब चाहिए। इस तरह से हम क्योंकि का बहुत इस्तेमाल करते हैं। तो ये बिकॉज आप लगा के ना सेंटेंस में कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखने ज्यादा बोलने पे फोकस करूंगा। चलो कैसे बोल सकते हैं, आओ चलो चलो चलो, I want to I want I want to learn English because because I need a job ऐसे बोल सकते हो कि मुझे एक जॉब की जरूरत है, या आई वांट अ जॉब, ऐसे ही बोल दो कि चल जाएगा, शुरुआत में सब चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। ऐसे और बिकॉज क्यों बनाए, I I I did not come yesterday, मैं कल नहीं आया, I did not come yesterday because my brother was ill, मेरा भाई वॉज इल था, मेरा भाई बीमार था। क्या आप भी ऐसे बना सकते हो, क्या बना पा रहे हो? कम से कम नहीं तो अभी ना, अभी कम से कम दस सेंटेंस तो अभी बना लो, जो भी बना सकते हो, कुछ भी बना लो, बिकॉज लगना चाहिए, साउंड आना चाहिए कि कोई वजह बता रहे हो, कोई वजह बता रहे हो। क्या बनाओगे, करोगे Practice? क्या मैं आगे बढ़ जाऊं, क्योंकि मुझे अभी बहुत सारी चीजें बतानी, कोई टेक्निक्स भी बतानी Practice की, तो मैं चाह रहा हूं वो टाइम हम ज्यादा यहां ना लगाएं। चलो आगे आगे बढ़ते हैं। देयरफॉर, देयरफॉर का जो हिंदी साउंड आता है, फील आता है, वो आता है इसलिए कि भाई मैं कल नहीं आया था, कल मैं बीमार था इसलिए मैं नहीं आया था, उल्ट बस बात वही है, थोड़ी मिलती जुलती है। तो या मैं तुमसे, मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैं तुमसे नहीं मिल सका, बट इसको बनाए मेरे पास टाइम नहीं था, क्या तो क्या बनेगा, पास में टाइम नहीं था ना, तो क्या बताया था सर आपने, ऐसे बना के बताया था, I did not have time, I did not have time, therefore I did not come to meet you. ऐसा सेंटेंस बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। क्या सर हम Practice करेंगे हमें और अच्छे से समझ आएगा? बिल्कुल Practice करो, देखो मुंह पे अपने आप आएंगे। ऐसे एक वर्ड होता है नाउ, नाउ का मतलब बिल्कुल अभी, जैसे where are you, where are you, अब मैंने बोल दिया now, where are you now, अभी कहां हो, where are you right now, right now मतलब बिल्कुल अभी कहां हो तुम, बहुत इस्तेमाल होता है स्पोकन में, इसलिए बता रहा हूं। I am in a problem now, देखो कितना छोटा सेंटेंस था, I am in a problem, I am in a problem now, I want you now, मैं तुम्हें अभी यहां चाहता हूं, है ना, आई वांट यू नाउ, ऐसे करके मैं तुम्हें यहां चाहता हूं, ठीक है, I want you now, okay मैं तुम्हें चाहता हूं, ओके, और क्या हो जाएगा, I want to speak English now, कहीं पे भी जुड़ जाता है नाउ, जब भी आपको बोलना कि अभी की बात है तो बोल दो, आप नाउ का इस्तेमाल कर दो, ठीक है। ऐसे ही सो का इस्तेमाल होता है तो के लिए, ये बिल्कुल देयरफॉर की ही तरह इस्तेमाल होता है। जैसे I came here, I came here so, ऐसे करके आगे बढ़ा दो, सेंटेंस कैसे बनाओगे, I came here, I came here, मैं यहां आया, so I can speak English, मैं English बोल सकूं, इस तरह से। I came here so I can take your classes, इस तरह से आप बना सकते हो। फॉर का इस्तेमाल के लिए होता है, जैसे हम लिखते हुए ना, this is for you, this is, this is for you, कोई फ्लावर्स दे रहे हो, कोई गिफ्ट दे रहे हो, it was for me, it was not for me, it is for you, it is for us, I am learning English, I am learning English for getting a job, for getting a job, ऐसे I I am here, I am here for you, ऐसे बोल दिया, सिंपल बोल दिया, I am here for you, तुम्हारे लिए मैं यहां पर हूं। तो इस फोर का भी बड़ा इस्तेमाल होता है, इसके भी बस कुछ नहीं करना, बीस पच्चीस सेंटेंस अपने मुंह पे जो मर्जी आप बना के बोल लेना, ताकि फोर कहीं पे भी फिर सिचुएशन ऐसी आए ना, आपको ऐसा बोलना हो कि ये ये मैं तुम्हारे लिए लाऊं, तो ऐसा फील आया ना, जिससे फील आए एकदम से बोल दोगे it's for you, it's not for me, ऐसे करके, ठीक है।
एक आ जाता है इन। इन का इस्तेमाल भी बहुत होता है, किसी के अंदर होने को दिखाता है। मैं तो इसको बड़े शॉर्ट में समझा रहा हूं, कोई भी चीज किसी के अंदर है तो वहां इन लगा सकते हैं। जैसे आई एम प्रॉब्लम, अब बताओ इनका आएगा I am in a problem, I am room, मैं रूम के अंदर हूं, I am in a room, किसी भी तरह के अंदर अंदर होने को दिखा सकते हैं। जैसे आई एम इन यू, अब इसका भी मतलब निकल रहा है, इसका मतलब मैं तुम्हारे अंदर हो गया हूं, ठीक है, तो ये फील आ रहा है, इसका ये सेंस आ रहा है। या I am in a good mood, मैं अच्छे मूड में हूं। My name is in the list, मेरा नाम लिस्ट के अंदर है, ठीक है। I am in classroom, मैं क्लासरूम के अंदर हूं, है ना। इस तरह से हम सेंटेंस बना सकते हैं कि नहीं बना सकते? बिल्कुल। तो इनका इस्तेमाल कहीं भी जब भी देखोगे ना, ये पढ़कर ज्यादा सीखोगे। जैसा आप देखोगे कहीं इस्तेमाल होता हुआ या सुनते हुए देखोगे, कोई कोई बोल रहा है, किसी को सुनते हुए देखोगे कि हाँ भाई बोलते हुए देखोगे, कानों में आएगी, इनका इस्तेमाल कैसे हो रहा है, तो ये ज्यादा समझ में आएगा। इन माय ओपिनियन, मेरे ओपिनियन के अंदर ये बात ऐसे ऐसे हम सेंटेंस इस्तेमाल करते हैं। वही बताऊंगा कैसे स्टार्ट करने, लेकिन बस एक बार फील ले लो। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। कहने का मतलब ये है, ये जितने वर्ड्स मैंने लिखे हैं ये इतने इंपॉर्टेंट है कि ये आपको जनरल डेली लाइफ में बहुत इस्तेमाल करने पड़ते हैं। चलो जी आगे बढ़ जाते हैं। अब सर इन सिंस का इस्तेमाल बता दो। सिंस का मतलब होता है वजह देने के लिए। Since I was not well I did not come yesterday, क्योंकि मैं बीमार था इसलिए मैं आया नहीं। ऐसे सिंस का इस्तेमाल किसी पुराने समय को दिखाने के लिए भी करते हैं। सिंस माय चाइल्डहुड आपने सुना भी होगा, सिंस 2016, इस तरह से। सर क्या आपने इनकी वीडियोस बना रखी हैं? मैंने बना रखी हैं, मैंने इनकी प्रेपोजिशन और कंजंक्शंस की वीडियो बना रखी है, आप यूट्यूब पे भी अलग से देख सकते हो और देखना चाहो। अभी सिर्फ काम की बात के लिए काम का बात कर रहे हैं हम, किसी मोटा मोटा समझ में आ जाए सर, बाकी तो हम बोलते बोलते सीख जाएंगे, बोलते बोलते सीख जाएंगे, कोई एग्जाम थोड़ी ले रहा है हमारा। आ जाओ जी। ऑफ का इस्तेमाल होता है किसी का दिखाने के लिए ये चीज उसकी है। जैसे he is brother of Suresh, वो किसका ब्रदर है? Suresh. This house is of, और उसका नाम लिख दो गणेश, ये गणेश का घर है, है ना, इस तरह से। तो यहां पे ऑफ का इस्तेमाल किसी को दिखाने के लिए कोई चीज किसकी है, ठीक है। जैसे एक और बताना है क्या, I am the son of mister, भाई किसके बेटे हो? I am the son of mister, जो भी रोहित है, सोहित है, मोहित है, जो लगा सकते हो। टू का इस्तेमाल बड़ा अच्छा होता है किसी की तरफ इशारा करने के लिए। जैसे हमने देखा भी था कि I am going to Agra, I am going to Delhi, I am going to Mumbai, है ना, इस तरह से। I want to ask to you, मैं तुमसे सवाल पूछना चाहता हूं, ठीक है। तो टू हिज, अब ऐसे जैसे टू हिज इतना ही सुना ना मैंने तो मेरे समझ में आ गया कि ये उसकी तरफ इशारा कर रहा है। तो टू जैसे ही माइंड में आए ना, या सुनो किसी का, तो ये समझो कि वो किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए, ठीक है। चलो जी, अच्छा टू का सर आपने वैसे भी इस्तेमाल कराया था, वर्ब के साथ कराया था, वो अलग है, वो वाला इस्तेमाल अलग है, ये वाला अलग है, ये डायरेक्शन को दिखाने के लिए। चलो जी, ऑन का इस्तेमाल किसी चीज के ऊपर कोई चीज होती है ना, जैसे ये है, जैसे मैं क्या बोलूंगा, the pen is on my hand, the pen is on my hand, कि किसी चीज के ऊपर कोई चीज हो तो, है ना। This is on the table, the book is on the table, he is on the, he is on the floor, तो फ्लोर के ऊपर है, तो मैं ऊपर को दिखाने के लिए, किसी सरफेस के ऊपर कोई चीज को दिखाने के लिए ऑन का इस्तेमाल हो जाता है, ठीक है। बाय का इस्तेमाल किसी के जरिए कोई काम हो रहा हो, कि ऐसे लिखते थे ना नीचे बाय सुमित, कि ये पेंटिंग किसने बनाई है, सुमित के द्वारा बनाई गई है। अभी बाय का इस्तेमाल पूरा पूरा समझाऊंगा, अभी कुछ छोटी सी चीज करानी है तब देखेंगे इसको और अच्छे से। लेट का इस्तेमाल होता है किसी को अलाउ कर देना, लेट मी कम इन, मुझे अंदर आने दो, लेट मी से मुझे कहने दो, लेट मी स्पीक, मुझे बोलने दो, इस तरह सेंटेंस बनते हैं, ठीक है। और इसका एक और इस्तेमाल होता है, आपने देखा ये लेट्स स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट, आओ चलो ये करें, इस तरह से भी इस्तेमाल होता है। तो वो भी मुझे उम्मीद है कि आप अभी Practice करेंगे ना, अभी थोड़ी देर में Practice करेंगे, बस सिर्फ समझ लो, सिर्फ समझ लो, फिर देखते हैं। दोस्तों कैन का इस्तेमाल करते हैं किसी चीज को ताकत दिखाने के लिए, जैसे I can speak English, he can come, he can drive the car, he can do that, he can do this, इस तरह से जो भी आप दिखाना चाहते हो कि वो बंदा या वो चीज ये काम कर सकता है, तो उसके लिए हम कैन का इस्तेमाल कर देते हैं। अब सर कितने सेंटेंस आप करूं या मैं कितने लिख के Practice करूं, कोई लिखने की Practice करने की जरूरत नहीं है, इसके तो बस वोकैब अपने सामने रखो और कैन उठाओ और बोलते चले जाओ। जैसे he can come, he can go, he can agree, he can understand, you can not understand, they can understand, they can come, they can, they can read this, I can speak, they can not speak, I can learn, I can not learn. इस तरह से मुंह पे आने लगेगा ना जब, फिर बस बात खत्म हो जाएगी। ऐसी लेट और ये जो कैन है ना, ये ऐसे ही कि इनको बोल के ये ज्यादा इस्तेमाल नहीं होते, नंबर ऑफ जो इनका यूजेज है ना वो कम ही है, मतलब सेम ही सेंटेंस बार बार इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम बोलते हैं लेट्स स्पीक, यही बार बार होगा, लेट्स स्टार्ट, यही बार बार होगा, इसके बहुत डिफरेंट डिफरेंट टेढ़े मेढ़े इस्तेमाल नहीं होते, इसलिए मैं ज्यादा इनके इस्तेमाल नहीं करा रहा ताकि आपका टाइम बचा सकूं, आपको फंसाना नहीं चाहता मैं। आज मे, मे का मतलब भी हिंदी तो सकना निकलती है, लेकिन ये पॉसिबिलिटी या परमिशन को दिखाता है। जैसे ही मे कम, वो आ सकता है, he may not come, I may come, I may not come, I may speak, I may not speak. ऐसे परमिशन जैसे स्कूल में कहते थे ना, may I come in sir, तो मैं शुरू में रख के परमिशन के लिए हो जाता है। May I say something, may I come here, may I come inside, may I take your pen, may I go there, may I talk to you, may I know your name, किसी का नाम पूछना है पूछ लो, may I know your name, इस तरह से हो जाता है, ठीक है। तो ये परमिशन और पॉसिबिलिटी के लिए हुआ। एक होता है एंड, जिसका हिंदी मीनिंग होता है और, सेंटेंस को जोड़ने के लिए। I am, I am coming here and my friend is also coming, तो इस तरह से एंड ने दो सेंटेंसेस को जोड़ दिया। और ऐसे has to, have to, had to, अब इनके क्या इस्तेमाल है सर वो भी बता दो, वो भी बता दो। हैज टू, हैव टू का इस्तेमाल होता है जहां पे ना हमें कोई काम करना पड़ता है, हम करना नहीं चाहते। जैसे I have to speak English, मुझे English बोलनी पड़ती है, तो अगर स्पीक के इसके साथ इस्तेमाल होगा तो ऐसे हो जाएगा I have to speak English. I have to go to school, मुझे स्कूल जाना पड़ता है। I have to meet you, I have to talk, I have to speak, I have to practice, I have to teach. जितने भी सेंटेंस बना सकते हो बना डालो। अब तो बड़े हो गए सर, अब तो बड़े हो गए, अब समझ में आ जाता है, एक सेकंड में समझ में आ रहे हैं सर अब तो ये सारे फ्रेजेस। तो हैज टू और हैव टू कैसे इस्तेमाल होना है, जब कोई काम करना पड़ रहा है, मेरी इच्छा नहीं है, मजबूरी है, करना ही है। You have to, you have to practice, you have to speak, ऐसे करके। तो ये हैव टू और हैज टू कैसे इस्तेमाल हुए समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया। सर हैड टू का कहां होगा? अरे सर बच्चा समझा है क्या, अब तो समझ में आता है कि हैड टू जहाँ पास्ट की बात हो जाएगी तो पास्ट में इस्तेमाल हो जाएगा। जैसे I had to speak, I had to speak मुझे बोलना पड़ा, आई हैड टू Practice मुझे Practice करनी पड़ी, आई हैड टू कम मुझे आना पड़ा, I had to see you मुझे तुम्हें देखना पड़ा, I had to meet you मुझे तुम्हें मिलना पड़ा। इस तरह से हम इस्तेमाल कर लेंगे हैज टू, हैव टू और हैड टू का। दोस्तों ये वो फ्रेजेस थे, ये वो वर्ड्स थे, मैंने इनको एकदम कंपाइल कर दिया जिनके यूसेज आपको घोंट के पी लेने हैं। ये पी लोगे ना तो सेंटेंस तो आपको आ ही गए, उनको फिर मिलाना भी आ जाएगा और देखना कैसे अब चलती का नाम गाड़ी हो जाती है। अभी मैं आपको अब कुछ फ्रेजेस बताने वाला हूँ जिनसे आप किसी भी टॉपिक को स्टार्ट कर सकते हो। जहाँ अटकोगे वहाँ अटकन दूर हो जाएगी। वो भी गोली मैं अब आपको दे ही देता हूँ, खा लेना वो वाली गोली भी और उसका असर देखना बहुत जबरदस्त होगा। मैं जानता हूँ, हाँ जी मैं जानता हूँ, बहुत बार आपके साथ ये होता है कि आपको समझ ही नहीं आता कि कैसे English बोलने की शुरुआत करूँ, किसी भी टॉपिक पे कैसे शुरू करूँ, या फिर बीच में अटक जाते हो तो फिर वहाँ से बात खिंच नहीं पाती, कैसे उसको एक्सटेंड करना है, कैसे उसको ज्वाइन करना है, वो आपको समझ नहीं आता। उसका मैं आपके लिए तोड़ निकाल के लाया हूँ। कोई भी, कोई भी, कोई भी टॉपिक है स्टार्ट करना चाह रहे हो तो उसको कैसे शुरू करना है वो आपके सामने लिखा है। जैसे एज फार एज, इसका मतलब होता है जहाँ तक कि कोई भी बात आपको बोलनी है, किसी भी जगह पे बोलने की जरूरत पड़े तो इससे बोलो, अपनी, अपनी कोई राय देनी है। So as far as, as far as I am concerned, इस तरह से आप बोलोगे कि जहाँ तक मेरा सवाल है, मेरी बात है। As far as Independence Day is concerned, इस तरह से आप अपनी बात शुरू कर दोगे। आई थिंक दैट, और आगे अपनी बात शुरू करो। I think that it's it's a very good moment for all of us, इस तरीके से अपनी बात को शुरू हम और आगे बढ़ा सकते हैं। ऐसे ही बीइंग ऑनेस्ट या फिर टू बी ऑनेस्ट, ऐसे बोलना शुरू करो, ऐसे शुरुआत कर सकते हो। बीइंग ऑनेस्ट, ऑनेस्टली स्पीकिंग या टू बी ऑनेस्ट, ये एक ऐसा फ्रेज है जो आपकी हमेशा हेल्प करेगा। ठीक है, एज यू नो, शुरुआत में ऐसे बोल दो ना, as you know I am the topper of my school, as you know I am the best, as you know, as you know our country is the best. इस तरीके से आप अपनी बात कह सकते हो। कोई भी फैक्ट वगैरह आप अपना बोलना चाहो वो बोल सकते हो। First of all, first thing first, first of all सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, पहली बात तो ये जो, आ, चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एज यू सेड, किसी ने कुछ कहा तो आपको आगे बोलना है एज यू सेड। इसी तरह से ना ये बहुत सारे हैं जो मैंने आपके लिए अलग से लिख दिए हैं। अब क्या मैं आपको ये सारे यहाँ एक्सप्लेन करूँ और आपका टाइम वेस्ट करूँ? नहीं, मैं ऐसा तो नहीं करने वाला हूँ। मैं क्या करूँगा, मैंने पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे दे दूँगा, ये सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएँगी। इन्हें ना आप पढ़ना, इनका मीनिंग आपके सामने लिखा हुआ है और इन्हें ना यूज करना, बार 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 लर्न करोगे, रिपीट करोगे, Practice करोगे ना, फिर ये आपको समझ में आ जाएँगी कि कहाँ कैसे बोलना है। जहाँ भी अटक रहे होंगे ना वहाँ पे आप बोल पाओगे। इसमें एक और चीज है, हाउ टू एक्सटेंड कॉन्वर्सेशन। बीच में अटक गए फिर आगे की बात कैसे कहें, जैसे, uh, what I mean to say was, इस तरह से बोलना है। ये सब कौन करता है भाई? रोहित शर्मा, विराट कोहली, कंगना रनौत, शाहरुख खान, सचिन तेंदुलकर, वो सब यही करते हैं, वो सब ये करते हैं, यू नो, ऐसे करते हैं, you know I remember actually I wanted to say that. इस तरह की ये जो है ना, ये ऐसे बीच में घुस जाते हैं, ये आपके ऐसे फ्रेजेस होते हैं, ऐसे फिलर्स होते हैं जो आपको बड़ी हेल्प करते हैं जहाँ भी आप अटकते हो। वेल, Okay sorry I could I could you repeat that इस तरीके से आप अपनी बातों को कह पाओगे फिर। तो इन्हें लर्न कर लेना Practice करना, ये आप करोगे। मुझे पूरी उम्मीद है आप अच्छे से इन्हें लर्न करोगे। कुछ भी नहीं करना, अपने सामने बस आंखों के आगे रख लेना और Practice करना, ठीक है? Practice भी कैसे करनी है वो तरीके ही बताऊंगा। लेकिन ये वो काम था जो मैं चाहता हूं मेरे बच्चों आप करो, क्योंकि ये वो फ्रेजेस हैं, ये वो वर्ड्स हैं English के जो मैक्सिमम इस्तेमाल होते हैं, बड़े बड़े सेलिब्रिटी भी इस्तेमाल करते हैं। तो इन्हें लर्न कर लेना। मेरे को अगर टाइम दे दो ना तुम, अगर मैं इसे दस घंटे का कोर्स बना सकता तो मैं इनको आज यहीं पर एक्सप्लेन कर देता, लेकिन मेरी मजबूरी यह है कि समय बहुत कम है, बातें ज्यादा हैं, और मैं इतना जानता हूं कि इस लायक तो मैंने आपको बना दिया है कि आप इन वर्ड्स को देख के खुद ही इस्तेमाल करना सीख सकते हो। तो करोगे Practice, तो इन्हें लर्न करना है सबको, सब लोग इसको लर्न करेंगे। पीडीएफ ले लेना टेलीग्राम से। भाई बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि अब हम बड़े हो गए हैं, अब आप english speaking के एडवांस लेवल पे आ गए हो। छोटे छोटे सेंटेंसेस, छोटी छोटी बातें तो अब आपको क्लियर हो चुकी है, माइंड सेट हो चुका है, बन चुका है, रिदम आ गई है, अब एडवांस लेवल पे जा रहे हैं। चलो जी देखते हैं एडवांस लेवल क्या है। दोस्तों पता है क्या होता है, ये जो english speaking वाले लोग होते हैं ना, वो क्या कर रहे होते हैं, वो क्या कर रहे होते हैं, वो ना जैसे एक सेंटेंस है दे लव मी, बड़ा सिंपल सा सेंटेंस था, देखते पकड़ लिया आपने कि कोई लोग हैं, दे हैं, वो मुझे प्यार करते हैं, दे लव मी, ये बात थी। लेकिन वो इसको इस अंदाज में कहते हैं, इसको इस अंदाज में भी तो कहा जा सकता है कि मुझे प्यार किया जाता है, मैं प्यार करता हूं या वो मुझे प्यार करते हैं। मैंने कहा मुझे प्यार किया जाता है। ऐसे ही मैं खाना खाता हूं, खाना खाया जाता है। मैं English बोलता हूं, English बोली जाती है। ऐसे भी तो सेंटेंस को बोला जाता है। क्या इसमें कुछ गलत है? नहीं, गलत कुछ नहीं है, शब्दों का हेरफेर है, वर्ड्स का हेरफेर है, बात तो सही है, सेंटेंस तो सही है। और कुछ बातें तो होती ही ऐसी हैं, कुछ अंदाज और स्टाइल होता ही ऐसा है जो बोला ही ऐसे जाता है। जैसे फैसला लिया जाता है, आपको बताया जाता है, मिठाई खिलाई जाती है, खाना पकाया जाता है। इस तरह से हम सेंटेंसेस खूब इस्तेमाल करते हैं। तो उन्हें कैसे बनाओगे? अरे कुछ भी नहीं करना होता, बड़ा सिंपल है। जैसे एक और सेंटेंस देख लेते हैं, ही राइट्स अ लेटर, कि वह एक खत लिखता है। इसको मुझे कहना है एक खत लिखा जाता है उसके द्वारा, उसके जरिए, उसके जरिए एक खत लिखा जाता है, मुझे ऐसे कहना है। तो कैसे बनाओगे? कुछ भी मत करना। उसको करने का पता है तरीका क्या होता है? जो बात आपको लास्ट में बोलनी थी ना, तो वो आपके मुंह पे आ गई पहले, मुंह पे आ गई पहले, आपके मुंह पे आ गई पहले, जो बात लास्ट में बोलनी थी तो उसको पहले लिया है हम, पहले लिया है अ लेटर, अ लेटर आ गया। उसके बाद अगर प्रेजेंट में है तो इज एम आर, पास्ट में है तो वॉज वर, तो मान लेते हैं प्रेजेंट है, तो इसको देख के पता चला प्रेजेंट की बात थी, राइट्स था, तो अ लेटर इज आ जाएगा, सिंगुलर था इज आ गया। उसके बाद मेन वर्ब के हमेशा थर्ड फॉर्म लगा दो, अ लेटर इज रिटन, किसके द्वारा लिखा गया, उसका नाम आ जाएगा बाय मी, या फिर हिम था इसके अंदर तो हिम हो जाएगा, ठीक है। अगर लड़की होती तो हर हो जाएगा। कुछ समझ में आ रहा हल्का फुल्का? मैं आपसे कहना यह चाह रहा हूं कि english speaking के अंदर बोलने के तरीके कुछ अलग भी होते हैं, कुछ सेंटेंसेस हम ना डिफरेंट तरीके से बोलते हैं, इनडायरेक्ट तरीके से बोलते हैं, जिनमें जो ऑब्जेक्ट होता है ना, जिसके ऊपर काम का असर पड़ता है, वो पहले आ जाता है, हमारे मुंह पे पहले निकल जाता है। मेरे मुंह पे जैसे ये बात कहना चाहता था कि मैं वो कि वह लेटर लिखता है, मेरे मुंह पे पहले लेटर आ गया, लेटर।
अब क्या मैं अटक जाऊं? नहीं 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 नहीं, अब मैंने एक तोड़ निकाला, मैं क्या बोलूंगा, a letter is written by him, ऐसे कह के मैंने अपनी बात को पूरा कर दिया। देखो चालाकी है, जैसे they love me, they love me, लेकिन मेरे मुंह पे आई आ गया था, मेरे मुंह पे आई आ गया, तो मैंने क्या लिखा, I am loved by them, <laughs> ऐसे बोल दिया मैंने। ऐसे एक और चालाकी, she speaks English, लेकिन मेरे मुंह पे पहले English आ गया था, शी नहीं आ पाया, तो मैं कैसे बना लूंगा, English is spoken by her, English is spoken by me, English is spoken by them, ऐसे करके मैंने बोलना शुरू कर दिया। तो इससे बताओ क्या नुकसान हुआ क्या फायदा, क्या नुकसान हुआ क्या फायदा? चालाकी देख रहे हो, लोग कहते हैं कि इसके रूल्स हैं, ये वो है, कोई रूल वूल नहीं है, बल्कि ये तो एक चालाकी है, ट्रिक है कि अगर हमारे मुंह पे गलती से जो ऑब्जेक्ट है वो मुंह पे आ जाए, जो बाद की बात थी वो पहले आ जाए, तो उसे हम कैसे बना सकते हैं एट अ टाइम, उसका बनाने का तरीका है। कुछ और सेंटेंस बनाओगे, बनाओगे, हाँ सर, सर इसका पहले स्ट्रक्चर बता दो ना। अरे स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर कुछ नहीं है, वो आप बड़े हो गए हो। सबसे पहले तो ऑब्जेक्ट बोल देना, जो भी ऑब्जेक्ट आ गया मुंह पे। उसके बाद प्रेजेंट है तो इज एम आर, पास्ट है तो वॉज वर हो जाएगा अगर पास्ट है तो, है ना। और मेन वर्ब की सब में थर्ड फॉर्म लगाना, मेन वर्ब की सब में थर्ड फॉर्म लगाना, ये याद रख लेना। बाय लगा देना और जिसने वो काम किया वो लास्ट में आ जाएगा। ऐसे ही अगर, अगर किसी में कोई काम कंप्लीट हो गया है, कोई काम पूरा हो चुका था, जिसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बोलते हैं, तो उसमें हैज बीन हैव बीन लग के हो जाता है। ये सारी डिटेल की बात है सर, हमें बस जल्दी से Practice कराओ आप। Practice के लिए कुछ वर्ड है, कुछ वर्ड है, कोई भी वर्ड हो सकते हैं। वर्क को देख के बनाओ, वर्क मुंह पे पहले ले आओ। अब वर्क मुंह पे पहले वर्क आ गया तो क्या सेंटेंस बना सकते हो, वर्क इज डन। तो क्या बना, जल्दी जल्दी बनाओ, जल्दी जल्दी बोलो। क्या लिखने की जरूरत है सर? लिखने की जरूरत नहीं है, फिर भी लिख दो, थोड़ा सा हेल्प हो जाएगी। वर्क इज डन किसके द्वारा, कौन कर रहा है काम, by me, work is done by me, बन गया ऐसे ही। ऐसे क्रिकेट है, क्रिकेट के ऊपर कुछ भी बनाओ, पहले क्रिकेट बोल के, cricket is played by me, cricket was played by me, cricket is played by Sachin Tendulkar, cricket is played by Indians, cricket is played by Australians, Britishers, कुछ भी बोलना है। बर्थडे, बर्थडे के ऊपर बनाओ, बर्थडे, बर्थडे पहले मुंह पे बोलना है, birthday is celebrated by Sourav Ganguly, birthday celebrated by my friends, ठीक है, my birthday is celebrated by friends, my birthday is celebrated by my friends, ऐसे बना दो। लाइफ के ऊपर बनाओ, life is lived by me, life is lived by me, life is lost, life is lost by me, ऐसे करके ही बोल सकता हूं मैं, life is spoiled by me. कोई भी सेंटेंस बन सकता है कि नहीं बन सकता, बन पा रहा है कि नहीं। स्पीच, किसी ने स्पीच दी उसके बोलो, speech is delivered by mister Modi, हमारे प्रधानमंत्री, आदरणीय प्रधानमंत्री, है ना, ऐसे बोल सकते हैं ना, स्पीच इज डिलीवर्ड या speech was delivered by mister प्रधानमंत्री मोदी, है ना जी। आज किल, किल के ऊपर बताओ, ही वॉज किल्ड, उसको मारा गया, है ना, ऐसा बन जाएगा कि नहीं। दे वर किल्ड, ऐसे हो जाएगा कि नहीं। ऐसे गिव के ऊपर बना सकते हो। मान लो किसी ने मुझे घड़ी दी, ये घड़ी थी, आपने स्पोकन कोर्स देख के आप बड़ा बड़ा दिल खुश हो गया, सर ये, ये घड़ी ले जाओ, ये, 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 ये पचास हजार रुपए की घड़ी है और आपको मैं गिफ्ट दे रहा हूं। तो मैं, मैं, मैं क्या बोलूंगा, अ वॉच, पहले मुंह पे वॉच आ गई, खुशी बहुत हो रही थी कि वॉच मिल गई, तो मुंह पे वॉच आ गई, तो मैंने क्या कहा, a watch, a watch is given, a watch is given to me, मैंने ऐसे बोला, वॉच इज गिवन पहले हो गया।
ठीक है, a watch is given to me, भाई मुझे एक वॉच दी है, ठीक, क्लियर हो गया कि नहीं? समझ पा रहे हो इस तरह के सेंटेंस क्यों इस्तेमाल होते हैं कि अटके ना। स्पोकन में तो बड़ा फायदा होता है कि हम सब्जेक्ट पहले रख के भी बना सकते हैं और ऑब्जेक्ट पहले रख के भी बना सकते हैं। दोस्तों इसे ही कहते हैं पैसिव वॉइस। अलग से पूरी डिटेल वीडियो मैंने बनाई हुई है, अगर आपको देखने का मन करता है कि इसको और सीखना है वो देख लेना, मैंने इंतजाम कर दिया है, आपको बस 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 थोड़ा सा अपना एफर्ट दिखाना है। बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, अभी मेरा पेट नहीं भरा दोस्तों, और Practice करते हैं और बोलते हैं, कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, बदलो ना इनको, इनको वॉइस बदल दो, इनकी, इनका स्टाइल बदल दो, पैसिव में बोल के दिखाओ। He gave me a letter, he gave me a letter. So क्या बनाओगे इसके कि गेव पुरानी बात थी तो पुराने में रखेंगे ना। He gave me a letter, a letter was given to me या a letter is was given by him, ऐसे करके बना दूंगा मैं इसको, है ना। चलो चलो चलो, she did not give him the opportunity, उसने डिड देखते ही पास्ट में पहुंच गया मैं, पुरानी बात थी। She did not give him the opportunity, उसने उसको लड़के को ना अपॉर्चुनिटी नहीं दी। सबसे पहले मुंह पे अपॉर्चुनिटी आ गया, opportunity, the opportunity was not given to him by her. Next, they watched a movie, उन्होंने मूवी देखी, मूवी पहले आ गया मुंह पे, तो क्या बना नहीं सकता, बना सकता हूं। अ मूवी, मूवी और सेकंड फॉर्म थी, समझ गया पास्ट की बात थी। A movie was watched by him या फिर बाय देम था तो देम हो जाएगा, ठीक है। He gave her the punishment, तो फिर क्या हो जाएगा, the punishment was given by him, इस तरीके से हो जाएगा। A punishment was given to her by him, ऐसे। रश्मि टुक अ डिसीजन, रश्मि ने डिसीजन लिया, तो a decision was taken by Rashmi, the decision was taken by government, the decision was taken by family. इस तरीके से किसी भी तरह का सेंटेंस अब आप अब बना सकते हो। क्या हुआ, पंख लग गए ना, पंख लग गए, अब लग गए, लग रहा है पंख आगे उड़ने वाले आ गए, समझ पा रहे हो, खुश हो ना। चलो खुशी की और एक और लहर लेके आते हैं। अब कैसे आपको Practice करनी स्पीकिंग की टेक्निक्स, Practice की भी टेक्निक्स होती हैं, वो अब बता देता हूं। बिल्कुल आखिरी पड़ाव पे आ गए हैं हम। vocabulary और फ्रेजल वर्ब्स और इडियम्स, फ्रेजेस सब कुछ कराऊंगा अब, लेकिन टेक्निक पहले बता देता हूं कैसे Practice करनी है उनकी। दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कैसे आपको english speaking की Practice करनी है, जिसके लिए आपको किसी पार्टनर की जरूरत नहीं है, आप अकेले कर सकते हो बड़ी आसानी से। बस इन टेक्निक्स को फॉलो कर लेना। पहला, आपको स्पीकिंग करनी है किस तरह से, जो भी आपने सेंटेंसेस बोलने हैं, मैंने आपको कई तरह के, कई डिफरेंट डिफरेंट तरीके के सेंटेंसेस सिखाए हैं, उनको बनाने का तरीका भी सिखाया, माइंड में कैसे बनाना है, तो उनके ना पॉजिटिव सेंटेंस भी, नेगेटिव भी और इंटरोगेटिव भी, सभी को एक साथ Practice करना है। कैसे, जैसे करके बता दो, जैसे I speak English, I don't speak English, do I speak English, why do I speak English, I want to meet you, I don't want to meet you, do I want to meet you, why do I want to meet you, where do I want to meet you. इस तरह से सेंटेंसेस को ना आपको ऐसे रिदम में कोई भी वर्ब अपने आगे रख लेना। मान लो 20 वर्ब्स आपके सामने, 100 वर्ब्स, 100 वर्ब्स आपके सामने, देख के बोल लेना, कोई दिक्कत नहीं है। जरूरी नहीं है कि वर्ब्स आपको पहले रटनी है और उसके बाद बोलनी है, पहले बोल लो, अपने आप माइंड में याद रह जाएंगी, ठीक है। तो वर्ब्स कहां से मिलेंगी अभी पीडीएफ बता रहा हूं, दे रहा हूं मैंने आपके लिए बहुत सारी बहुत सारी वर्ब्स जो आपकी फॉर्म ऑफ वर्ब्स होती हैं वो आपको दे रखी हैं, तो वो आपको मिल जाएंगी। उन्हें देख के आराम से बोलना, ऐसे पढ़ना, ऐसे अपने आंखों के सामने रखना और बोलना I see you, I don't want to see you, can I see you, ऐसे कैन के अगर मान लो इस्तेमाल करने हैं। हैव टू का मैंने आपको एक इस्तेमाल सुनाया था, I have to meet you, I don't have to meet you, do I have to meet you, where do I have to meet you. इस तरह से सेंटेंसेस को बनाना ही बेसिक काम है। Practice करने के लिए सबसे पहली सीढ़ी यही है। इसको तब तक करो जब तक के वो जो फ्रेज है, उस तरह के जो सेंटेंसेस है वो आप बना नहीं लेते, वो आपके मुंह पे एकदम से आ नहीं जाते, तब तक आपको ये काम करना है। कर पाओगे? कर पाओगे। साथ के साथ आपको क्या करना है, जो मैंने आपको भी फ्रेजेस दिए हैं ना कि कैसे शुरुआत करनी है, as far as my life is concern, as far as this news is concern, as far as prime minister is concern, इस तरीके के जो फ्रेजेस है ना, to be very honest, I mean to say, I mean to say that, I wanted to say that, I couldn't come yesterday, ये जो सेंटेंसेस थे, ये जो फ्रेजेस थे ना, उन्हें लर्न करते हुए चलना, उन्हें बीच में घुसाते हुए चलना, आपको खुद करना पड़ेगा दोस्तों। मैं अगर एक बार कर लोगे ना, जिंदगी भर खाओगे इसका, देखना ऐसे लगोगे कि अंग्रेज भी शर्मा जाएगा आपको देख के। और सेकंड तरीका क्या है, speak introductory phrases on tips. किसी भी जो भी टॉपिक होता है उसको कैसे इंट्रोड्यूस करना है, जो मैंने आपको तरीका भी बता रहा था, मैं बात कर रहा था, वो आपको आना चाहिए। वो तो आपको एकदम टिप्स पे होना चाहिए। आपसे कहा जाए अपने बारे में कुछ बताओ, तो इंट्रोडक्शन की मैंने वीडियो भी बना रखी है वैसे तो, तो आपको आना चाहिए my name is this and that, I live there, ऐसे करके आप पूरी वो बात को कम से कम आपको मुंह पे एकदम रटा हुआ रहना चाहिए, वो चीज आपको पक्की आनी चाहिए। सेकंड, टेक रैंडम टॉपिक्स। क्या लिखा हुआ है? Take random topics and speak. Take random topics, क्या करना, अपने आसपास जो भी आपको चीज दिख रही है, फॉर एग्जांपल वॉल दिख रही है तो वॉल के ऊपर कोई दस सेंटेंस बना दो, उससे रिलेटेड कुछ भी हो सकता है। This wall is beautiful, it has white colour and it is looking rough, ऐसे करके कुछ भी जो भी छोटे छोटे सेंटेंस बना सकते हो ना वो बना दो। अपने आसपास की चीजों को, चेयर देख लिया आपने, आपने किसी बच्चे को देखा तो बच्चे को देखकर आपके माइंड में क्या क्या थॉट्स आए वो बना दो। बना पाओगे? ये करना है, करना है, सिर्फ कह के नहीं जाना, करना है। वादा किया आपने मुझसे। आ जाओ मेरे प्यारे दोस्तों, put vocabs in front of you and speak, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं जानता हूं आपको वोकैब्स नहीं आते, बट मैं आपको उसकी पीडीएफ दे रहा हूं, नोट्स दे रहा हूं, अपने सामने रखो और सेंटेंस बनाओ। कोई भी टॉपिक अपने आप आपके दिमाग में आ जाएगा जब वोकैब सामने होती है। वोकैब बहुत बड़ी चीज होती है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। अभी वोकैब कराऊंगा, वोकैब्स कराऊंगा, आपको कुछ फ्रेजल वर्ब्स कराने वाला हूं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट मेन वर्ब्स हैं जो कॉमन इतनी लाइक ऐसे नहीं है कि आपको उनको ऐसे रैंडमली लर्न करना है, जो करना ही करना वो अपने हाथ से करा के जाऊंगा। कहने का मतलब ये, कुछ वोकैब्स तो मैं आपको अपने हाथ से अभी लर्न करवा के भेजूंगा, कुछ मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, कर लोगे ना? चलो, तो वोकैब्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, अपने सामने रखना और सेंटेंस बनाना। नेक्स्ट है use stop watch and count your sentences. Stop watch होती है ना, अपनी घड़ी में ना समय देख लेना कि अगले 60 सेकंड तक मुझे सेंटेंस बोलना है, कोई से भी, वो कोई भी बोलना चाहो, जो भी, I, I, I can meet you, I can not meet you, can I meet you, इस तरीके से करते हुए देखना कितने सेंटेंस बोल पा रहे हो। जो भी आपके मन में, जो भी आपके जुबान पे सेंटेंस आ रहे हैं वो देखना, और फिर देखना कि आज मैंने 20 बोले थे, कल 25 बोले थे एक मिनट के अंदर, फिर 30 हो गए। इससे फ्लुएंसी बढ़ेगी, इससे फ्लुएंसी बढ़ेगी, तेज बोलना सीखोगे। उन्हें रिकॉर्ड कर लेना ताकि कहीं कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक तो नहीं है, वो आप देख पाओ। ठीक है, आगे बढ़ते दोस्तों, साथ ही मैं आपको कुछ टॉपिक्स दे देता हूं अभी, जिन टॉपिक्स पे आपको बोलना है।
जिन टॉपिक्स पे आपको Practice करनी है। सबसे पहले तो माई सेल्फ, अपने ऊपर बोलना कि माय नेम इज, जो भी आपका नाम है, my name is Pooja Kumari, I live in Delhi and I am 28 years old, I have 3 siblings. इस तरीके से अपनी बातों को कहना आपको आना चाहिए। माई सेल्फ पे कम से कम रोजाना, अ, रोजाना तो मतलब लाइक बढ़ाते रहना, शुरुआत में कम से कम 10 सेंटेंसेस, फिर थोड़ा अपने बारे में 15 तक पहुंचना, फिर 20 तक, ऐसे सेंटेंस, छोटे छोटे सेंटेंसेस जिसमें एंड लगा के, देयरफॉर लगा के, बिकॉज लगा के, एज फार एज लगा के उसको बढ़ाना, आगे बढ़ाना, ठीक है। बढ़ा पाओगे, कर पाओगे ना, कर पाओगे बिल्कुल, मैं आपके साथ हूं। कहीं कोई डाउट आता है इंस्टा पे पूछ लेना, हिम्मत मत हारना, मेहनत खराब नहीं करेंगे। माई कंट्री के ऊपर आपको बोल सकते हो, आप टॉपिक ले सकते हो। माय फेवरेट सेलिब्रिटी, जो भी आपकी फेवरेट सेलिब्रिटी हो, कोई यूट्यूबर भी हो सकता है, कोई फिल्म जगत से हो सकता है, पॉलिटिशियन हो सकते हैं। माय लास्ट बर्थडे, आपने अपना लास्ट बर्थडे कैसे सेलिब्रेट किया था? माय फ्रेंड्स ऐसे बोल सकते हो ना कि भाई my friends on my last birthday my friends came to my house and we had a party together and they they bought me some gift as well. ऐसे करके आप बातों को पूरा बना सकते हो। I cut the cake, I had a great time that I had a great time and I love my friends. इस तरीके से आप बना सकते हो। I was looking so happy, everyone was calling me that you are looking so beautiful, so nice. छोटे छोटे सेंटेंसेस, बहुत बहुत मैं आपकी बेसिक लेवल पे आके बातें कर रहा हूं। आ जाते हैं best moment of my life, आपकी लाइफ का जो बेस्ट मोमेंट था कि on that particular day, for example when I topped my 10th class, that was the best day of my life, I enjoyed that day a lot and it was a dream come true for me because I have I had never thought that one day I would top my school और माई क्लास। इस तरीके से कह के अपनी बात आगे बढ़ा सकते हो। छोटे छोटे सेंटेंसेस, घबराने का नहीं है। आ जाओ। अच्छा, जहां लगे कि मेरे को इन त-, इस तरह के वर्ड्स बनाने में दिक्कत आ रही है, वुड के इस्तेमाल में दिक्कत आ रही है, हैव हैड के इस्तेमाल में, तो उसकी ना अलग से गूगल कर लेना, यूट्यूब पे मेरी बनाई वीडियो देख लेना और वो डाउट भी अपना क्लियर करते हुए चलना, ठीक है। हो सकता है एक दो चीजें आपको नहीं क्लियर हो पाई हो, है ना। तो चलो, my first day at school, college या ऑफिस में आपका पहला दिन कैसा रहा। माय बेस्ट फ्रेंड, आपका बेस्ट फ्रेंड कौन है? For example Aarti Kumar is my best friend, या फिर, या फिर Ajay Kumar is my best friend and he is very nice and he lives in Delhi, he lives in Mumbai, we always have a great time together, we live together, we enjoy each other's company. इस तरीके से करके अपनी जो भी बातें हैं, मैं तो आपके सामने ढेर सारे बना सकता हूं, आपकी बारी, अब आप बनाओ। चलो जी आगे बढ़ते हैं। एक टॉपिक माय फेवरेट फिल्म, आपकी फेवरेट फिल्म जैसे आप बोल सकते हो, my favourite film is Chak De India and it is, it is a great film, it is about hockey, Shahrukh Khan is the is in lead role in that film and I love that film because it represents our country, it shows the patriotism. इस तरीके से, इस तरीके से आगे बढ़ा सकते हो ना, जैसे पैट्रियटिज्म, नेशनलिज्म का कैसे इस्तेमाल होना है, उस वर्ड को भी आप अपना यूज में लोगे। Horrible day of my life कैसा था, सोशल मीडिया, सोशल मीडिया के बारे में क्या कह सकते हो, these days social media so popular and it has become part and parcel of people, uh, people's life and now everyone likes to use social media. ऐसे करके आप अपनी बातों को आगे बढ़ाओगे, करोगे। मैं तो सिर्फ हिंट देने का मेरा काम है, अब आपको सिर्फ Practice करनी है दोस्तों, कुछ भी नहीं है।
अब मैं आपके सामने क्या करूंगा, मैं आपको पीडीएफ बता देता हूं जो वो कैप्स की आपको जरूरत पड़ेगी, जहां आप अटक सकते हो, उनकी मैंने कुछ पीडीएफ बना रखी है आपके लिए, अब वो देख लेते हैं। दोस्तों जैसे मैंने आपसे कहा था कि कुछ वो कैप्स, कुछ ऐसे वर्ब्स हैं, कुछ ऐसे फ्रेजेस हैं जो तो मैं आपको यहीं पर सिखा दूंगा, लेकिन कुछ ऐसी चीजें जो आसान है, जो आपको करनी है और काफी इंपॉर्टेंट है, वो देख लेते हैं। तो एक तो जैसे ये मैंने लाइफ चेंजिंग vocabulary आपके लिए बना रखी है, उसको आपको मैं दे दूंगा, एक बार देख लेना कैसे कैसे सिचुएशन में क्या क्या वर्ड्स बोले जाते हैं, फ्रेजेस बोले जाते हैं, ये आप यहां से सीख जाओगे। कुछ वोकैब्स ना मैंने इस तरह से बना रखी है, जैसे आ, कुछ ना रूट वर्ड्स होते हैं, रूट वर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए हम अपनी वोकैब पावर को इंप्रूव कर सकते हैं। तो वो रूट वर्ड्स और उनसे रिलेटेड वोकैब पूरा आराम से डिटेल में आपके लिए यहाँ पे मैंने दे रखा है। इन्हें लर्न करते हुए चलना, इस्तेमाल करते हुए चलना, जितनी अच्छी वोकैब कर लोगे भाई उतनी अच्छी english हो जाएगी। क्योंकि अभी आपको आ गया है english बोलना, आपको आ गया, मैं लिख के दे सकता हूं, जिसने भी ये वीडियो यहां तक देख ली ना उसे english बोलना आ गया, गारंटी से कह रहा हूं ये बात। बस उसके पास अभी दिक्कत पता है क्या, वोकैब की दिक्कत है बस उसको। और वोकैब कहां से आएगी? लर्न करके आएगी, रिपीट करके आएगी, Practice करके आएगी, सामने रख के बोलोगे तो आ जाएगी। चलो जी, और क्या दे रहे हो सर आप हमें, बता तो दो क्या क्या दे रहे हो आप हमें। सर वर्ब की फॉर्म्स, फॉर्म ऑफ वर्ब्स जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे ब्रेक है, ब्रेक को देखते कोई भी सेंटेंस बन सकता है, कोई कोई भी सेंटेंस बना सकते हो। He broke my pen, he broke my heart, इस तरह से। Why are you breaking my heart, you should not break my heart, इस तरह से कोई भी सेंटेंस बन जाएगा ना। ये सामने आनी चाहिए, बस ये पता होना चाहिए ब्रेक मतलब क्या हो रहा है, आपके मुंह पे आना चाहिए, आपके जहन में आना चाहिए। चलो जी, तो सर ये भी आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे। और क्या वो जो इंट्रोडक्टरी फ्रेजेस थे वो आपको मिल जाएंगे, और जो बहुत सिंपल से टूल्स होते हैं जो डेली लाइफ में इस्तेमाल होते हैं वो यहाँ पे आपको मिलते हैं। और क्या ऐसा लग रहा है जैसे मैं कोई प्रोडक्ट बेच रहा हूँ, जबकि मैं कोई प्रोडक्ट बेच नहीं रहा हूँ, <laughs> लेकिन मैं बस आपको बताना चाह रहा हूँ कि भाई आपको हम यहाँ पे क्या क्या दे रहे हैं। पार्ट्स ऑफ बॉडी नेम बिल्कुल बेसिक सी बात है, अगर आपको ये भी नहीं पता तो ये भी सीख सकते हो छोटे बच्चों के लिए कि पार्ट्स ऑफ बॉडी नेम भी आपको यहाँ से पता चल जाएंगे। इडियम्स एंड फ्रेजेस जो डेली लाइफ में इस्तेमाल होती है भाई, जैसे एप्पल ऑफ वन आई का मतलब क्या होता है, आंख का तारा होता है, जो छोटे बच्चे बोल देते हैं, जो वो आंख का तारा होता है उसको बोल देते हैं। ब्रिंग टू लाइट, कोई चीज रोशनी में लाना, किसी चीज पर ध्यान दिलाना, उसके लिए होता है। ठीक है जी, और क्या है सर, और क्या दे रहे हो? फैमिली रिलेशनशिप भाई, डॉटर, पेटर्नल वगैरह, जो बहुत बेसिक चीज है, आपका बेस है कि किसको क्या कहते हैं, दादा को english में क्या कहते हैं, दीदी को, दादी को क्या कहते हैं। ये सारी ये सारी पीडीएफ ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके बड़ी काम में आने वाली है, तो ये टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड करके रख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है, तो टेंशन मत लेना। अब अब हम क्या करने वाले हैं, अब कुछ वही वोकैब जो मैं आपसे कह रहा था, जो मैं चाहता हूं कि मैं अपने हाथ से आपको सिखा के चला जाऊं, वो और देख लेना। अच्छा दोस्तों, बार बार कह रहा हूं, आपको english speaking अब आ चुकी है, सिर्फ जरूरत रह गई है, सिर्फ जरूरत रह गई है इन वोकैब्स का इस्तेमाल करते हुए बोलने का, ठीक है। तो बिल्कुल परेशान मत होना, मेरे कहने से कितने समय, ज्यादा नहीं, सिर्फ एक महीना, सिर्फ एक मंथ, वन मंथ भी अगर आप इस तरह से Practice कर लेते हो तो देखना आपके अंदर, आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस और जो जलवा आप बिखेरोगे ना, दुनिया आपको देखेगी, आपकी चमक पूरी दुनिया में बिखर जाएगी। तो आइए देखते हैं कुछ वोकैब्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बिना हिंदी से रटे हुए english को english में सिखाएंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, आपके सामने मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, सबको दिख रहे हैं, लेकिन यहां उनकी हिंदी नहीं लिखी हुई है। बिना हिंदी के, हाँ यही तो चमत्कार है, यही कमाल है। बिना हिंदी के ये सारे वर्ड्स हम घोल के पीने वाले इस वीडियो के एंड तक, दोबारा सोचने की भी जरूरत नहीं है। बस मेरी बातों को ना चुपचाप से सुनते जाओ, बड़े मन से सुनते रहो, चेहरे पे स्माइल जरूर रखना, कमेंट में लिखो स्माइल कर रहे हो ना, यस लिख के मुझे बताओ। स्माइल रहनी चाहिए भाई, टेंशन नहीं चाहिए अपने को। पहला वर्ड है सेंसेशनल। सेंसेशनल शायद सुना हो नहीं सुना हो, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अब याद हो जाएगा जिंदगी भर के लिए। सेंसेशनल, पहले तो इसका pronunciation सुन लो। सेंसेशनल सब बोल पा रहे हैं। सेंसेशनल का मतलब क्या होता है? हिंदी नहीं पूछ रहा मैं, मतलब कहां इस्तेमाल करूं सेंसेशनल का इस्तेमाल? कार, कोई कार देखी, क्या उसे सेंसेशनल कह सकते हैं? हाँ कह सकते हैं। कोई कार सेंसेशनल है, कोई एक्ट्रेस सेंसेशनल है, कोई एक्टर या एक्ट्रेस भी सेंसेशनल हो सकता है, कोई मैच सेंसेशनल हो सकता है, कोई क्रिकेट मैच या फुटबॉल मैच, हाँ वो भी सेंसेशनल हो सकता है। क्यों कह रहा हूं मैं सेंसेशनल? क्या है वो चीज जो सेंसेशनल है? ऐसी चीज जिसमें ना आपका मुंह खुला का खुला रह जाए, आप हक्का बक्का हो जाओ, हाँ क्या चीज है यार, बहुत ही जबरदस्ती जो चीज होती है, बहुत ही खूबसूरत हो, मजेदार हो, ऐसी हो कि आंखों को यकीन ना आए, तो हम क्या वर्ड यूज करते हैं? सेंसेशनल, उसकी तारीफ में वर्ड यूज करते हैं। ठीक है, हिंदी सुनी क्या इसकी? हिंदी हमें रटने की जरूरत ही नहीं। आप क्या देखोगे, कोई चीज जिसको देख के आपकी आंखें फटी की फटी रह जाए, इतनी बढ़िया हो, इतनी बढ़िया हो, तो क्या वर्ड यूज करोगे? सेंसेशनल। कोई कार हो सकती है, कोई एक्टर हो सकता है, कोई मैच हो सकता है, कोई एक्टिविटी हो सकती है, कोई भी ऐसा काम। किसी ने जादू दिखाया, जादूगर का जादू, ऐसे ऐसे जादू दिखा रहा है, आप क्या बोलो कि यार सेंसेशनल बंदा है यार, क्या सेंसेशनल बंदा है। क्या विराट कोहली सेंसेशनल है? आप मुझे जवाब दो, हाँ है। क्या क्रिकेट खेलता है? क्या कोई एक्टर आपके दिमाग में आ रहा है? क्या अक्षय कुमार सेंसेशनल है? हाँ सेंसेशनल है। क्या परफॉर्मेंस देता है, है ना? तो ऐसी किसी जगह पे जहां आपका मुंह खुला का खुला रह जाए, बड़ी जबरदस्त कोई चीज हो, तो वहां आप सेंसेशनल का इस्तेमाल करोगे। हिंदी में अब आते हैं हिंदी पे सबसे आखिर में, सिर्फ समझने के लिए, रटने के लिए नहीं। सेंसेशनल का मतलब होता है सनसनीखेज, जिससे सनसनी फैल जाती है, सनसनी वो वाली है ना, उस चीज को हम सेंसेशनल कहते हैं। अब भूल के दिखाओ, देखो अभी आपको याद रह जाएगा। अभी एक्सरसाइज भी कराऊंगा, मैंने आपके लिए एक्सरसाइज भी बना रखी है, जो Practice करेंगे आप उसका जवाब दोगे और दे पाओगे करेक्ट, ये मेरा आपसे वादा है। आगे बढ़ते हैं, विटी। विटी कौन होता है? कोई पर्सन विटी हो सकता है, कोई इंसान विटी हो सकता है, कोई स्टेटमेंट, कोई बात विटी हो सकती है। अब विटी होती क्या है? कोई बात विटी कैसे हो सकती है? मैं तुझे छठी का दूध याद दिला दूंगा, क्यों दूध वाले हो आप? मैं तेरे लाफा मारूंगा, क्यों काम वाली बाई हो आप? मैं तेरे लात मारूंगा, क्यों गधे हो आप?
अभी बार बार जवाब दिया गया, जैसे जैसे कोई बात कही गई एकदम पलट के कोई जवाब दे दिया गया, हाजिर जवाबी कर दी गई। तो ऐसे इंसान को क्या बोल देते हैं? विटी। ऐसी किसी बात को क्या कह देते हैं कि एक विट थी, विटी था ये चीज, है ना। तो कोई पर्सन हो सकता है, हो सकता है कि नहीं, कोई इंसान विटी हो सकता है ना। कपिल शर्मा का शो याद आ जाता है। कपिल शर्मा साहब क्या करते हैं, वो अपने शो में किसी भी ऑडियंस को उठाते हैं, उनसे पूछते हैं आपका नाम क्या है, वो अपना नाम बताता है, आपके घर वाले ने रखा है, ऐसे बोल दिया और वो सब हंसने लगते हैं। तो करते क्या है, वो एक विट दिखाते हैं, है ना। वो क्या है, विटी इंसान है। Kapil Sharma is a witty person, है ना। आ जाते हैं आगे, स्टेटमेंट, किसी ने कोई बात कही थी वो विटी हो सकती है। कमेंट, किसी ने कोई डायलॉग मारा था वो भी एक विट हो सकता है, वो एक विटी कमेंट हो सकता है। कोई दिक्कत समझ में आ गया ना विटी? बिल्कुल समझ में आ गया। स्कूल में कोई ना कोई टीचर होता है ना ऐसा विटी, जिसको आप ऐसे बोल देते हो कि वो हमारी सर हमारी ना फिल्म बना रहे थे, हमारा मजाक उड़ा रहे थे, है ना, वो विटी टीचर होते हैं। ठीक है, समझ आया? भूल पाओगे? अरे ऐसे कैसे भूल पाओगे, एक्सरसाइज में भी पूछूँगा तब और याद होंगे। ठीक है, तो समझ पा रहे हो, रटना पड़ रहा है क्या? कुछ नहीं, स्माइल रहनी चाहिए चेहरे पे, स्माइल नहीं जानी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। एमिएबल, एमिएबल का मतलब क्या होता है, किसके लिए इस्तेमाल हो सकता है? किसी पर्सन को एमिएबल कह सकते हैं। अब एमिएबल का मतलब बहुत ज्यादा जो फ्रेंडली होता है ना, बहुत ज्यादा फ्रेंडली। कुछ लोग होते हैं ना जिनके साथ मिलते हैं एकदम घुल मिल जाता है इंसान, है ना, उनके साथ गेट अलोंग होना बहुत आसान होता है, उनके साथ घुलना मिलना आसान होता है, उन्हें क्या बोलते हैं? एमिएबल है। हिंदी नहीं बता रहा मैं इस वर्ड की आपको, लास्ट में बताऊँगा। कोई पर्सन एमिएबल हो सकता है, किसी का बिहेवियर एमिएबल हो सकता है। तो सेंटेंस बना सकते हो ना, हिज बिहेवियर इज एमिएबल. क्या इसके लिए बहुत सारी grammar लर्न करनी है? नहीं। क्या इसके लिए बहुत ज्यादा english आने की जरूरत है? नहीं। हिंदी में बोल दो ना यार, तुम तो बड़े एमिएबल हो। अरे भाई साहब, अब इससे याद हो गया फ्रेंडली एक वर्ड होता है, वो भी याद हो गया। फ्रेंडली और एमिएबल क्या दोनों मिलते जुलते हैं? हाँ, इस्तेमाल करोगे फ्रेंडली इस्तेमाल करोगे नहीं, एमिएबल इस्तेमाल करना, इंप्रेशन अच्छा जमेगा। और क्या हो सकता है, किसी का जेस्चर, किसी ने ऐसा कोई जेस्चर दिया, ऐसा रुख अपनाया जो कि बहुत ज्यादा एमिएबल था, अच्छा लगा, है ना। जैसे कोई क्रिकेट मैच था, इंडियन टीम के साथ पाकिस्तान टीम खेल रही थी, दोनों वैसे तो राइवल हैं, बहुत आर जिसे कहते हैं ना, बहुत पुराने राइवल हैं, लेकिन बाद में उन लोगों के बीच ना जो बिहेवियर रहा, उन लोगों का आपस में जेस्चर रहा, बड़ा एमिएबल रहा। ठीक है, समझ में आ रहा है? चलो आ जाते हैं। सिंसियर वर्ड सुना बहुत है, अब इसको क्यों मैं करवा रहा हूं और समझने की कोशिश करते हैं। अब सिंसियर का इस्तेमाल क्या होता है, किसी पर्सन को या स्टूडेंट को हम सिंसियर कह देते हैं। अब सिंसियर एक स्ट्रेट फॉरवर्ड कोई इंसान है जो एकदम जैसी बात होती है वैसी कह देता है, उसको भी कहते हैं। तो एक नया वर्ड याद रह गया ना, straight forward, up front, honest, तो उसकी जगह सिंसियर भी इस्तेमाल कर लो। जरूरी नहीं कोई स्टूडेंट ही सिंसियर हो, कोई इंसान भी सिंसियर हो सकता है, कोई औरत भी सिंसियर हो सकती है, कोई पुरुष भी सिंसियर हो सकता है। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। डिलीजेंट, ये क्या होता है? सुना सुना सा तो लग रहा है डिलीजेंट, डिलीजेंट, इंटेलिजेंट, ओह हाँ इंटेलिजेंट जैसा साउंड कर रहा है डिलीजेंट, हाँ मिलता जुलता ही है। अब डिलीजेंट किसको बोल सकते हो? किसी स्टूडेंट को या किसी भी पर्सन को, किसी वर्कर को, कुछ कनेक्ट कर पा रहे हो? डिलीजेंट किसी वर्कर को, यानी जो मेहनत कर रहा है, ईंटें उठा रहा है, ऐसे ऐसे भट्टियों में काम कर रहा है, एक स्टूडेंट लिख रहा है, लिख रहा है, क्या कर रहा है वो? मेहनत कर रहा है। मेहनती इंसान को हम क्या बोल देते हैं? डिलीजेंट। तो आप कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हो कि this student is very diligent, वो स्टूडेंट कैसा डिलीजेंट है, वर्कर है कोई, कोई इंजीनियर है, कोई एम्प्लॉय है, कोई स्टाफ है या कोई लीडर है, किसी के लिए भी इस्तेमाल क्या हो जाएगा? डिलीजेंट हो जाएगा। कर पाओगे? हमेशा हार्ड वर्कर मत बोलो, आप डिलीजेंट इस्तेमाल करो। अब कर पाओगे, रटना पड़ेगा नहीं, इंटेलिजेंट से बनाए, इंटेलिजेंट डिलीजेंट, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। ऑथेंटिक, ऑथेंटिक वर्ड का इस्तेमाल कहां होता है? और पहले तो इसको बोलना सीखो, ऑथेंटिक, ऑथेंटिक, ठीक है। आ जाओ, कोई बुक ऑथेंटिक हो सकती है, थोड़ा कनेक्ट करना, सोचना इसका मीनिंग क्या होगा। बुक, बुक ऑथेंटिक है, डॉक्यूमेंट्स ऑथेंटिक है, डॉक्यूमेंट्स ऑथेंटिक है, न्यूज ऑथेंटिक है, कुछ कॉमन लग रहा है, पर्सन कोई ऑथेंटिक है, कोई पिक्चर, कोई तस्वीर ऑथेंटिक है, यानी कुछ ऐसा लग रहा है ना कि डॉक्यूमेंट, न्यूज, यानी सही है, करेक्ट है, बिल्कुल। ऑथेंटिक का मतलब ये निकला कि कोई भी ऐसी चीज, कोई बुक हो सकती है, कोई डॉक्यूमेंट हो सकता है, कोई नॉलेज हो सकती है, इंफॉर्मेशन हो सकती है, कोई इंसान होता है, हो सकता है, उसकी बात हो सकती है, जिसमें फैक्चुअल चीजें हो, जिसमें फैक्ट्स हो, वो झूठी ना हो, जो कि करेक्ट हो, जिसके पीछे कोई ना कोई फैक्ट छुपा हुआ हो। समझ आया? तो कई जगह इस्तेमाल कर सकते हो कि this book is authentic, this person is authentic, this reporter is authentic, this news is authentic. CBSE ने कल से एग्जाम शुरू कर दिए हैं, बच्चे कांपने लगे। लेकिन वो तो मैंने ऐसे मजाक में ही कहा था, ऑथेंटिक न्यूज थोड़ी थी, मैं ऑथेंटिक पर्सन थोड़ी हूं। ऑथेंटिक कौन होगा? जो सीबीएसई का ऑफिशियल होगा, जो वहां पे काम करता होगा, उसको मैं क्या बोलूंगा? वो ऑथेंटिक है इस काम के लिए, पढ़ाने के काम के लिए मैं ऑथेंटिक हूं, है ना, क्योंकि ये मेरा जॉब है। क्लियर हो गया? समझ में आ रहा है ऑथेंटिक का इस्तेमाल कहां करोगे? क्या इसकी हिंदी मैंने आपको बताई? हो रहा है ना जादू, हिंदी नहीं पता, लेकिन आज आप अपने पापा से कह सकते हो पापा आप बड़े ऑथेंटिक इंसान हो, पापा खुश हो जाएंगे, क्योंकि हाँ है ना, वो ऐसे ही कुछ नहीं बोलते, उनकी बात में हमेशा फैक्ट्स होता है। तो किसी की जनरल इन जनरल भी आप तारीफ कर सकते हो, ऑथेंटिक बोल सकते हो। किसी बुक को बोल सकते हो, हाँ बोल सकते हो, अगर उसका राइटर बहुत अच्छा है, उसमें सच्चाई लिखी हुई है तो वो ऑथेंटिक बुक हुई। डॉक्यूमेंट कोई ऑथेंटिक हो सकता है, बिल्कुल होगा, अगर उस पर ठप्पा लगा हुआ है, फर्जी नहीं है, गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है, किसी अथॉरिटी का डॉक्यूमेंट है, तो ही वो ऑथेंटिक होगा। क्लियर हो गया? अभी एक्सरसाइज कराऊंगा और बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं भाई। सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट सुना तो बहुत है सर, इसका कैसे इस्तेमाल करना? कोई चीज बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट है तो थिंग के लिए इस्तेमाल हो जाता है सिग्निफिकेंट। कोई पर्सन, कोई इंसान बड़ा सिग्निफिकेंट है मेरी लाइफ में, आप बड़े सिग्निफिकेंट हो, क्या मतलब निकल रहा है, जरा सोचने की कोशिश करो, कनेक्ट करो। कोई पॉइंट सिग्निफिकेंट हो सकता है, कोई पॉइंट, किसी भी तरह का पॉइंट, आपकी जिंदगी का कोई पॉइंट, आपका कोई मैच चल रहा है, क्रिकेट मैच है, उसका कोई पॉइंट था, कोई रन आउट था, वो बड़ा सिग्निफिकेंट था, कोई सिचुएशन थी, कोई नंबर भी सिग्निफिकेंट हो सकता है। अगर सीबीएसई का एग्जाम हुआ था, अभी एग्जाम कंडक्ट कराए गए थे, उसके अंदर 100 में से 99 बच्चे पास हो गए, तो ये नंबर क्या बड़ा सिग्निफिकेंट नंबर है, है ना। तो सिग्निफिकेंट का मतलब यहाँ क्या निकल रहा है, सोचो सोचो सोचो। हाँ, इंपॉर्टेंट। आप इंपॉर्टेंट बार बार बोल सकते हो कि यार ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, या ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, ये इंपॉर्टेंट नंबर है। आप उसकी जगह सिग्निफिकेंट भी इस्तेमाल कर सकते हो, मिलते जुलते ही हैं। समझ में आया सिग्निफिकेंट का इस्तेमाल? क्या रटवा रहा हूं मैं आपको? बिल्कुल नहीं। क्या हिंदी बता रहा हूं? बिल्कुल नहीं। क्या मैं आपसे कह रहा हूं दिन में 10 बार बोलो? बिल्कुल नहीं। मैं तो आपके बस ये दिल में डाल रहा हूं ये सारे वर्ड्स। आपके आसपास ही हैं ऐसे लोग जिनके लिए आप ये इस्तेमाल कर सकते हो और करोगे। अब एक और वर्ड है, फिर देख लेते हैं वर्सेटाइल। पहले वर्सेटाइल को देख लेते हैं। वर्सेटाइल का मतलब क्या होता है, देखते हैं किसके लिए इस्तेमाल हो सकता है। वर्सेटाइल का इस्तेमाल किसी एथलीट के लिए हो सकता है। एथलीट मतलब जो स्पोर्ट्स पर्सन होता है, जो स्पोर्ट्स वगैरह का क्रिकेट खेलता रहता है या फुटबॉल खेलता है, वो इंसान। आर्टिस्ट के लिए इस्तेमाल हो सकता है वर्सेटाइल। किसी पर्सन, किसी भी मर्द औरत लड़का लड़की के लिए भी वर्सेटाइल इस्तेमाल हो सकता है। किसी मटीरियल के लिए इस्तेमाल हो सकता है, चीज के लिए, कोई पदार्थ के लिए। तो वर्सेटाइल का क्या मतलब निकल रहा है, सोचो ना। हाँ, ऐसा इंसान जो ऑलराउंडर हो, जो हर तरह का काम कर ले। अब कोई एक्टर होता है ना जिसे बोलते हैं बड़ा वर्सेटाइल है, नसरुद्दीन शाह के बारे में बोला जाता है कि भाई हर तरह का रोल करवा लो, शाहरुख खान के बारे में, ऋतिक रोशन के बारे में, है ना, ये या रणदीप हुड्डा साहब है हमारे, वो तरह तरह के रोल करते हैं। तो कैसे एक्टर है, कभी बुढ़े बन जाते हैं, कभी जवान हो जाते हैं, कभी पतले हो जाते हैं, कभी बॉडी बना लेते हैं, तो वो क्या हुए, वर्सेटाइल एक्टर हुए। ऐसे ही अगर कोई आर्ट, कोई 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 एथलीट है, विराट कोहली वर्सेटाइल है भाई, बॉलिंग भी करता है, बैटिंग भी, फील्डिंग भी, बड़ा वर्सेटाइल प्लेयर है, है ना। कोई पर्सन भी हो सकता है, मटेरियल भी हो सकता है, कोई ऐसी चीज है जो कई तरह से इस्तेमाल हो सकती है, तो उसके अंदर वर्सेटैलिटी है, ठीक है। तो वर्सेटाइल अब तक इस्तेमाल नहीं होता था, अब कर सकते हो ना, कर सकते हो, बिल्कुल करोगे। अच्छा, समझ तो आपको आ गया, बिल्कुल क्लियर है एक एक वर्ड, है ना। अब याद लॉन्ग टर्म तो कैसे रह जाएगा, एक और ठप्पा और लगा देता हूं, ठप्पा और लगाता हूं, याद तो रह जाएंगे अब ये सारे वर्ड, भूल तो नहीं पाओगे। भुला के देखना, मुझे नहीं भूल पाओगे तो ये वर्ड नहीं भूल पाओगे। और मैं जानता हूं इस शक्ल को आप भूलने वाले नहीं हो आज, क्योंकि आपने बहुत डिफरेंट तरीके से सीखा है, है ना। चलो अब एक काम मेरे कहने से कर लेना, अपने मन से ना इन सब वर्ड्स को जो भी है यहाँ पे आपके सामने लिखे ना, हिंदी तो है ही नहीं, हिंदी तो है ही नहीं ना, कोई सेंटेंस है, है ना। अपने मन से कम से कम, कम से कम एक एक सेंटेंस ना लिख लेना, अपने मन से कुछ भी बना लेना, कम से कम एक, ज्यादा से ज्यादा जितनी आपकी इच्छा हो बना सकते हो। एक बार हाथ से निकाल लेते हो ना, तो ये साइंटिफिक बात है कि आपके माइंड में ना वो चीज चिपक जाती है फिर जब एक बार लिख लेते हो किसी कॉपी पे। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर कोई माताएं बहनें देख रही हैं, उनको भी मैं ये कहना चाहूंगा कि आप खुद, आप अपने बच्चों को भी ये जरूर कर लेना कि एक बार ना एक एक सेंटेंस जरूर कम से कम इनका बना लेना, बस फिर छुट्टी, फिर ठप्पा लग गया, फिर हमेशा के लिए याद हो गए। आगे बढ़ रहा हूं मैं, आगे बढ़ रहा हूं, जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं सर, आ जाते हैं। एक वर्ड है ट्रस्टवर्दी।
पहले इसको समझो, ट्रस्ट वर्दी, ट्रस्ट का मतलब तो पता है ना, हाँ, किसी पे भरोसा कर लेना, वर्दी किसी चीज के लायक। अब वैसे तो समझ में आ ही रहा है कि बहुत ही अच्छा इंसान जिस पे भरोसा किया जा सकता है, भरोसेमंद हो, जिस पे डिपेंड होया जा सकता है, उसको ट्रस्टवर्दी कहते हैं। किसके लिए इस्तेमाल हो सकता है? फ्रेंड, फ्रेंड ट्रस्टवर्दी होता है। रिलेटिव, कोई लीडर हो सकता है, आपकी कंपनी में कोई लीडर हो सकता है, आपका मैनेजर हो सकता है, आपकी पॉलिटिकल पार्टी का कोई लीडर हो सकता है, लवर या फिर पार्टनर, एक वर्ड में लिखना भूल गया था, पार्टनर भी हो सकता है, लाइफ पार्टनर भी होता है आपका, आप जिससे प्यार करते हो वो हो सकता है। अगर वो बंदा ट्रस्टवर्दी ना होता तो भाई कोई रिश्ता चल ही नहीं सकता ना, ट्रस्ट तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो ऐसी ऐसी सिचुएशन में ट्रस्टवर्दी का आप इस्तेमाल कर सकते हो। आसान है लेकिन हम इस्तेमाल नहीं करते, आप करोगे। चलो आगे बढ़ते हैं। ऑब्जर्वेंट, ऑब्जर्वेंट इसको पढ़ा जाता है, वैसे ये ऑब्जर्व से बना है, किसी चीज को ध्यान से देखना है ना, ऑब्जर्व मतलब। अब क्या मतलब है ऑब्जर्वेंट किसे कहते हैं? स्पेक्टेटर, स्पेक्टेटर कौन होता है? जो देख रहा होता है कोई चीज, अच्छा उसके लिए वो वो ऑब्जर्वेंट हो सकता है। अच्छा कोई फैमिली ऑब्जर्वेंट हो सकती है, कोई सर्वेंट ऑब्जर्वेंट हो सकता है, कोई पर्सन ऑब्जर्वेंट हो सकता है। इसका मतलब क्या निकल रहा है? ऐसा इंसान या ऐसी फैमिली या ऐसा कोई एम्प्लॉय, ऐसा कोई सर्वेंट जो कि बहुत ज्यादा तेज तर्रार होता है, आंखों नजर रखता है चीजों पे, उसको ऑब्जर्वेंट बोलते हैं। क्या आपके घर में भी ऐसे लोग होते हैं? हाँ बिल्कुल होते हैं, जो बहुत आसपास नजर रखते हैं। आपकी सोसाइटी में भी ऐसे लोग होते हैं जो नजर रखते हैं कि क्या क्या हो रहा है, हर चीज का ब्यौरा रखते हैं ना। साथ ही इसका एक और इस्तेमाल होता है, कोई जो रिलीजियस कोई आ, कोई किसी तरह के कस्टम्स होते हैं, ट्रेडिशंस होते हैं, उनको फॉलो करने वाले को भी ऑब्जर्वेंट कह देते हैं। ठीक है, याद रख पाओगे? बिल्कुल याद रख पाओगे। आ जाते हैं हिलेरियस। हिलेरियस का मतलब क्या होता है? मुझे हिंदी नहीं आती और नाम ही मैं हिंदी इसकी जानने में जरा भी दिलचस्पी रखता हूं। भैया हिलेरियस मतलब, हिलेरियस कोई स्टोरी हो सकती है, अच्छा, कोई नॉवेल हो सकती है, अच्छा, कोई फिल्म हो सकती है, अच्छा, कोई जोक हो सकता है, अच्छा, शो, पर्सन, इतनी सारी चीजें हिलेरियस हो सकती हैं। अच्छा यानी यानी मुझे कुछ समझ में आ रहा है, हिलेरियस कुछ मजे से रिलेटेड। हाँ हिलेरियस का मतलब होता है मजाकिया, मतलब कोई भी चाहे मजाक में ऐसे नहीं बोल देता, बहुत ही यार हंसी आ जाए जिसपे, जो एक्सट्रीमली फनी होती है, कोई चीज एक्सट्रीमली फनी होती है उसे कहते हैं हिलेरियस। ठीक है, फनी, एक्सट्रीमली फनी, बहुत ज्यादा। अब कोई स्टोरी फनी हो सकती है, हाँ हो सकती है भाई, उसके अंदर फनी फन था, बड़ी हंसी आ रही थी उसे सुन सुन के। नॉवेल हो सकती है, हाँ हो सकती है। फिल्म है, अरे बहुत सारी फिल्म है, कोई शो हो सकता है। अब कपिल शर्मा का मैं प्रचार नहीं कर रहा हूं, ठीक है, मैं मैं बिल्कुल उसका कोई प्रचार नहीं कर रहा, लेकिन कॉमेडी शो में आजकल ज्यादातर वही चल रहा है ना, कपिल शर्मा का शो, तो वो बड़ा क्या है, वो हिलेरियस शो है, मजा आता है। क्या जोक मारते हैं कपिल शर्मा साहब। कोई कोई जोक कोई जोक सुना रहे, बड़ा हिलेरियस जोक मारा यार तुमने, तो शो तो आ ही गया है कपिल शर्मा का। और पर्सन कोई इंसान हो सकता है, कपिल शर्मा खुद एक हिलेरियस पर्सन है। अब इसको नेगेटिवली भी इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। किसी ने कोई आपको सीरियस कहानी सुनाई, आ, कहानी छोड़ना, फ़िल्म की बात कर लेते हैं। एक देशद्रोही फ़िल्म है के आर के, के आर के की। अब भाई कोई ऑफेंड नहीं करना चाहता मैं के आर के साहब को, लेकिन उस फ़िल्म को कई लोग बोलते हैं बड़ी हिलेरियस है, अच्छे से डायरेक्शन नहीं हुआ या एक्टिंग नहीं हुई, हँसी आ जाती है ना किसी सीरियस फ़िल्म पे, तो किसी की बुराई करने के लिए, नेगेटिव कॉमेंट के लिए भी हिलेरियस इस्तेमाल कर लिया जाता है। तो भाई कोई भी काम करो उसको अच्छे से परफॉर्म करो, अदरवाइज लोग आपको हिलेरियस बोलेंगे। अब मैं यहाँ आके यहाँ पे भांगड़ा करने लगूंगा तो आप मुझे क्या बोलोगे, हिलेरियस टीचर है। आप मुझे इंटेलिजेंट, डिलीजेंट ये टीचर नहीं बोलोगे, इंटेलिजेंट, डिलीजेंट, सिग्निफिकेंट ये ये मैं वर्ड दूर हो जाएंगे, फिर हिलेरियस आ जाएगा, ठीक है। तो समझ पा रहे हो, किसी को बोलना कि यार ये बड़ा ही मजाकिया सा था, मजा नहीं आया, या वाकई में मजाकिया हो तब भी हिलेरियस इस्तेमाल हो सकता है। भूल पाओगे? नहीं भूल पाओगे, याद रह जाएगा। ही हिले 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 हिलेरियस। आ जाओ आगे आ जाते हैं डिटर्मिन्ड। डिटर्मिन्ड, अरे तो बड़ा ही मजेदार है। कोई इंसान डिटर्मिन्ड है, इंसान के लिए इस्तेमाल होता है किसी भी। डिटर्मिन्ड, डिटर्मिन्ड मैथ्स में पढ़ते थे, है ना, determine the value of x, है ना, एक्स की वैल्यू को ढूंढो, ज्ञात करो, पता करो कहाँ है एक्स। यानी डिटर्मिन्ड ऐसा इंसान है जो बहुत ज्यादा, जिसने अपने मन में ना ऐसे ठान रखे होते कि मैं ये काम करके ही रहूंगा। डिटर्मिन्ड इंसान, जैसे ट्वेल्थ क्लास के अंदर मैं 90 परसेंट लाऊंगा, टेंथ क्लास में मैं 90 परसेंट लाऊंगा, मैं english speaking आज सीख के ही जाऊंगा। तो ये क्या है, डिटर्मिनेशन है और डिटर्मिन्ड इंसान है, वो अब करके ही मानेगा भाई, रुकेगा नहीं। जैसे आज मैं यहां खड़ा हूं, मैं सारे वर्ड्स आपको घोल के पिला के जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। ये मैंने क्या ले रखा है, डिटर्मिनेशन ले रखा है, और मैं खुद क्या हूं, डिटर्मिन्ड हूं। क्लियर हो गया। विराट कोहली हंड्रेड मारने के लिए आज क्या है, डिटर्मिन्ड है, है ना। शाहरुख खान एक्टिंग करके डिशुम डिशुम करके क्या है, अपनी फिल्म को हिट कराने के लिए डिटर्मिन्ड है। जवान फिल्म आ रही है ना, डिटर्मिन्ड है। ऐसे कोई पॉलिटिकल लीडर हो सकते हैं, राहुल गांधी, नरेंद्र मोदी जी, वो अपनी अपनी पार्टी को जिताने के लिए क्या है, शपथ ले रखी है, आए शपथ डिटर्मिन्ड जीत के जाएंगे, इस तरह से, ठीक है। डिटर्मिन्ड समझ में आ गया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एम्बिशियस। एम्बिशियस का मतलब किसके लिए इस्तेमाल हो सकता है? कोई फिल्म एम्बिशियस हो सकती है, कोई पर्सन एम्बिशियस हो सकता है, किसी का एफर्ट, एमबी, पहले तो सुनो एमबी, एम्बिशियस, ठीक है। तो किस कोई पर्सन एम्बिशियस हो सकता है, किसी की कॉन्वर्सेशन यानी बातचीत एम्बिशियस हो सकती है, किसी की वॉइस एम्बिशियस हो सकती है। आप कुछ कनेक्ट कर पा रहे हो? इतनी सारी चीजें एम्बिशियस कैसे हो सकती हैं? ऐसी फिल्म या ऐसा कोई इंसान या कोई ऐसी एफर्ट की गई है जिसके अंदर बहुत ज्यादा जुनून है कामयाब होने का, बहुत ज्यादा कामयाब होने का जुनून है, सक्सेस पाने का जुनून है, इसके अंदर वाकई में एक लगा है कि हाँ भाई ये ये स्टोरी में दम था, इस फिल्म को बनाया इस तरीके से गया था जिसमें लोगों को जगाने के लिए जो एफर्ट मारे गए थे वो सक्सेसफुल हो गए थे, ठीक है। तो एम्बिशियस जिसके अंदर कामयाबी की भूख होती है, वो चीज है ना, कामयाबी की भूख वाला एम्बिशियस। इसकी हमें हिंदी जानने की जरूरत नहीं है। तो कोई फिल्म एम्बिशियस थी? हाँ थी भाई। कोई पर्सन एम्बिशियस था? हाँ, उसके बहुत सारे मन में प्लान्स थे जिनको वो हासिल करने के लिए हमेशा तैयार था, कामयाब होने की भूख थी उसके अंदर। क्लियर हो गया? बना पाओगे? बिल्कुल। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। आर्टिकुलेट, आर्टिकुलेट कोई स्पीकर आर्टिकुलेट हो सकता है। आर्ट से बना है पहले तो आर्ट, इसको थोड़ा देखने की कोशिश करोगे ना और मजा आएगा, और मजा आएगा, और मजा आएगा, और हम पूरे मजे लेंगे भाई। आर्ट, आर्ट, आर्ट समझते हो ना, आर्ट कला, आर्टिकुलेट, थोड़ा कनेक्ट कर पाए, कर पाए। आर्टिकुलेट कौन हो सकता है? कोई स्पीकर। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, किसी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो तारीफ के अंदर। किसी स्पीकर को आर्टिकुलेट कह सकते हो, किसी राइटर को आर्टिकुलेट कह सकते हो, किसी पर्सन को, किसी कॉन्वर्सेशन को, किसी की आवाज को आर्टिकुलेट कह सकते हो। आर्टिकुलेट का मतलब यहां पर क्या निकला, या यहां पे क्या निकला आर्टिकुलेट का मतलब? अच्छा, मैंने एम्बिशियस में वॉइस को पढ़ दिया था, वो लाइफ के बारे में था कि लाइफ एम्बिशियस थी, ठीक है। वो वॉइस इसका पढ़ा पढ़ता चला गया था क्योंकि मैं मैं डूबा हुआ हूं ना इस वक्त, मैं आप लोगों को पढ़ाने में, सिखाने में डूबा हुआ हूं, तो मैंने नीचे वाली लाइन पढ़ ली थी दोस्तों। तो एम्बिशियस वर्क और लाइफ तक था। वॉइस आर्टिकुलेट हो सकती है, तो स्पीकर, राइटर या पर्सन कोई भी, ये सारे आर्टिकुलेट हो सकते हैं, यानी इनमें आर्ट है। इतना तो समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया कि इनमें आर्ट है। अब आर्ट कौन सी वाली? अपनी बात को साफ साफ क्लियरली बोलने वाली या लिखने वाली। कोई भी चीज जो साफ साफ बोली गई हो क्लियरली या लिखी गई हो, उसे हम क्या कहते हैं? आर्टिकुलेट है वो चीज। वो चीज आर्टिकुलेट है, वो पर्सन आर्टिकुलेट है, वो वॉइस आर्टिकुलेट। अब मैं ऐसे बोलने लगूं, बच्चों आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं, आज समझ आ रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा भाई, मैं पढ़ाऊंगा बच्चों आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं, अब आपको समझ में आया, ठीक है। तो मैं कैसा टीचर हूं? आर्टिकुलेट टीचर हूं, है ना, मेरे अंदर आर्टिकुलेशन है। तो बच्चों ये वर्ड इस्तेमाल होगा इन सभी के लिए। आर्टिकुलेट अब हमारे लिए कोई बड़ा वर्ड नहीं है। अब अपने आसपास देखो ना, आपका कोई टीचर आर्टिकुलेट है? हाँ है। आपके कोई परिवार में आर्टिकुलेट है? हाँ है। अब समझ में आ रहा है हिंदी जानने की जरूरत है, पता ही नहीं, लिखी नहीं, जरूरत ही नहीं। आगे बढ़ते हैं। कैंडिड, कैंडिड तो वर्ड सर बहुत सुना हमने, कैंडिड फोटो होता है, है ना, कैंडिड पिक होता है, कैंडिड रिकॉर्ड्स भी होते हैं और पर्सन भी होता है। कैंडिड पिक किसको कहते हैं? जिसमें आदमी ऐसे दिख रहा होता है और ऐसे रुक जाता है ना, उसे कैंडिड बोलते हैं ना। एकदम ऐसे ही देखा और ऐसे रुक गया, उसे कैंडिड बोलते हैं ना, बिल्कुल कैंडिड बोलते हैं। यानी जिसके अंदर लाग लिपट के बात नहीं होती, एकदम साफ साफ बात हुई हुई होती है, जैसा होता है, ओरिजिनल जिसे हम बोल सकते हैं। ओरिजिनल चीज को हम क्या बोलते हैं? कैंडिड बोलते हैं। क्लियर हो गया? तो ओरिजिनल कोई पिक्चर हो सकता है, कोई रिकॉर्ड्स होता है, कोई पर्सन जिसमें कोई मिलावट नहीं है। क्लियर? किसी इंसान को मैं कैंडिड बोल सकता हूं, he is a very candid guy, सही है, करेक्ट है। कॉशियस, कॉशियस क्या होता है? कोई अप्रोच होता है, कोई किसी चीज को देखने का तरीका, हैंडल करने का अप्रोच कॉशियस हो सकता है, कोई पर्सन कॉशियस हो सकता है, कोई स्ट्रैटेजी कॉशियस हो सकती है, ड्राइवर कॉशियस हो सकता है, ड्राइवर कॉशियस है। ओके, ब्रांड्स ज़ारा और पूमा और क्या कौन से होते हैं, एडिडास, ये सारे ये सारे ब्रांड्स क्या हैं, आईफोन, ये सारे कॉशियस हैं। कॉशियस है ये मतलब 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 कॉशियस का मतलब बच्चों निकलता है जहां पे आप ना रिस्क जो होता है, किसी भी चीज का जो रिस्क है उसको माइंड में रखते हुए कोई काम करो, किसी चीज के रिस्क को माइंड में रखते हुए काम करो कि कोई डेंजर जो खतरे हैं ना उन सारों को एक बार कवर करते हुए चलो कि हाँ जी ऐसा होता है। तो अब आप समझो ना इस चीज को, कोई अप्रोच मेरा कॉशियस है, यानी मान के चल रहा हूं कि अगर मैं ड्राइविंग कर रहा हूं, गाड़ी चला रहा हूं, तो यहां खाई गिर सकती है, तो मैं कॉशियस हूं, बड़े ध्यान से, केयरफुल वर्ड यूज कर सकता हूं। आ केयरफुल, जैसे जैसे आप केयरफुल इस्तेमाल करते हो ना, कॉशियस इस्तेमाल कर लेना, समझ आ गया। तो पर्सन भी हो सकता है, कोई स्ट्रैटेजी, कोई ड्राइवर और कोई ब्रांड। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटेंट एक्सरसाइज कराऊंगा, ध्यान से देखते रहो, ध्यान से देखते रहो, एक्सरसाइज करोगे फिर देखूंगा कितने सही कर पा रहे हो, ठीक है। अभी एक्सरसाइज कराऊंगा, बस ये और रह गए। चलो, कॉम्पिटेंट कौन इंसान होता है? कोई टीचर कॉम्पिटेंट हो सकता है, कोई टीचर, मेरी बात हो रही है भाई, मेरी अपनी टीचर कॉम्पिटेंट है। कोई पीस ऑफ वर्क, कोई काम, किसी ने कोई काम किया वो कॉम्पिटेंट हो सकता है। कोई प्रोफेशनल, प्रोफेशनल मतलब कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर या फिर कोई लॉयर, है, ये लोग कॉम्पिटेंट हो सकते हैं। यानी कुछ समझ आ रहा है, कहीं ना कहीं कला की बात हो रही है, स्किल्स की बात हो रही है। इन सब में किसकी बात हो रही है मेरे प्यारे बच्चों? स्किल्स की बात हो रही है, एबिलिटी की बात हो रही है, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, स्किल्स और एबिलिटी की बात हो रही है ना कि कोई किसी चीज के कैपेबल है कि नहीं। यानी कोई ऐसा इंसान, कोई ऐसा काम जिसके अंदर स्किल्स मौजूद हों, ठीक है, वो इस लायक हो, उसमें वो स्किल्स हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं? कॉम्पिटेंट। अब एक टीचर कॉम्पिटेंट कब होगा? जब उसके पास डिग्री होगी, पढ़ा लिखा होगा, अच्छा पढ़ाना जानता होगा, वो कॉम्पिटेंट होगा। अब कोई पीस ऑफ वर्क, कोई कोई काम किसी ने किया है, वो कॉम्पिटेंट कब होगा? वो वर्क कॉम्पिटेंट कब होगा? जब उसके अंदर सफिशिएंट इतनी जितनी चीजें होनी चाहिए उस काम को पूरा करने में, जो उस काम के अंदर शामिल होनी चाहिए, वो इंक्लूड हो, ठीक है, तभी उस पीस ऑफ वर्क को हम क्या बोलेंगे? कॉम्पिटेंट बोलेंगे, ठीक है। ऐसी प्रोफेशनल, कोई भी प्रोफेशनल, कोई डॉक्टर कॉम्पिटेंट कब है? अब कोई झोला छाप डॉक्टर है, दवाई दे रहा है, दवाई मांगी थी नजले की, दे दी उसने बुखार की, पड़ गए ना बीमार, ठीक है, तो वो डॉक्टर क्या है, वो कॉम्पिटेंट है? नहीं, he is not a competent doctor, है ना। ऐसे कोई इंजीनियर है, बना रहे थे ताजमहल, बन गई कुतुब मीनार, मतलब कुछ भी समथिंग लाइक ऐसा उल्टा सीधा कर दोगे तो फिर क्या बोलेंगे कि वो जो प्रोफेशनल था, वो इंजीनियर था, वो जो आर्किटेक्ट था, वो क्या था? ही वाज नॉट कॉम्पिटेंट, ठीक है। कॉम्पिटेंसी सी से बनता है वर्ड, है, समझ में आ रहे हो? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। कॉन्शियस, कॉन्शियस का मतलब क्या होता है? कोई सोसाइटी कॉन्शियस है, कोई एफर्ट कॉन्शियस है, कोई पर्सन कॉन्शियस है। अब कॉन्शियस मिलता जुलता है, कभी सुना अनकॉन्शियस हो गया वो, अनकॉन्शियस, अनकॉन्शियस का मतलब भाई वो बेहोश हो गया। अब बेहोश का उल्टा क्या हुआ? यानी उसको, उसको होश है ना, होश है। तो ऐसी सोसाइटी जो कॉन्शियस हो, यानी जगी हुई हो, जो गलत और सही में फर्क करना जानती हो, तो सोसाइटी कैन बी कॉन्शियस। किसी का एफर्ट कॉन्शियस है तो उसने जो एफर्ट लगाए थे, कोशिश की थी, वो कॉन्शियस था, ऐसा नहीं आंख बंद करके चला जा रहा था। ऐसे कोई पर्सन कॉन्शियस है कि नहीं, कि भाई उसको इतनी समझ है, वो जगा हुआ है कि नहीं, सचेत है कि नहीं, उसे बोलेंगे हम कॉन्शियस। क्लियर हो रहा है? आगे बढ़ जाते हैं। कन्वीनियंट, बहुत बार हम कंफ्यूज होते हैं कन्वीनियंट में और कन्वेंस में। कन्वीनियंट और कन्वेंस में दोनों अलग वर्ड है बच्चों, कन्वीनियंट और कन्वेंस में फर्क है, तो ये देख लेना। तो एक कन्वीनियंट की बात कर रहा हूं मैं कि ये आपके लिए कन्वीनियंट है कि नहीं, तो टाइम कन्वीनियंट, लोकेशन कन्वीनियंट है कि नहीं, ट्रांसपोर्ट, ये स्कूटर, बस, कार कन्वीनियंट है आपके लिए कि नहीं, कुछ समझ पा रहे हो? हाँ हाँ, इसका फीलिंग ये तो आ रहा है कि आपके लिए कंफर्टेबल है कि नहीं। हाँ, तो कंफर्टेबल हो उस टाइम में आने में, कंफर्टेबल हो उस लोकेशन में आने में, कंफर्टेबल हो उस ट्रांसपोर्ट से ट्रेवल करने में, हाँ, यानी कंफर्टेबल, कंफर्टेबल के लिए कन्वीनियंट आप इस्तेमाल करोगे, ठीक है। Is it convenient for for you, is it convenient for you, ऐसे इस्तेमाल कर सकते हो। Is that time convenient for you, is that way convenient for you, इस तरीके से आप यूज कर पाओगे, बिल्कुल कर पाओगे। It is convenient for me. अब मैं आपसे पूछूं कि आप कब आ सकते हो, आप जवाब दोगे सर मैं दो बजे आ जाऊंगा, and that is convenient for me, that time is convenient for me. Is it easy और not, is it easy और नॉट? आसान है क्या? नटवा रहा हूं मैं, हिंदी बता रहा हूं नहीं, इस्तेमाल करा रहा हूं। बस एक बार फिर वही बात रिपीट करूंगा कि अपने पेपर पे ना ऐसे पेन से एक बार एक दो सेंटेंस बना देना, देखो फिर याद रह जाएंगे हमेशा के लिए। आ जाओ, इनॉर्मस, इनॉर्मस का मतलब कोई बिल्डिंग इनॉर्मस है, कोई अमाउंट, कोई मात्रा इनॉर्मस है, और कोई प्रेशर इनॉर्मस है। एग्जाम का प्रेशर, सोसाइटी का प्रेशर, कामयाब होने का प्रेशर इनॉर्मस है, इनॉर्मस है, बिल्डिंग इनॉर्मस है। समझ पाए ना? बस समझ गए, समझ गए। यानी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, बहुत बड़ा, बहुत बड़ी बिल्डिंग, बहुत बड़ी अमाउंट, बहुत बड़ा प्रेशर, उसके लिए हम इनॉर्मस का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर हो गया? एक्सरसाइज कराता हूं। एक्सरसाइज में मैंने इन्हीं वर्ड्स को कहीं ना कहीं डाला है, कहीं कहीं ना कहीं इनका मैंने इस्तेमाल किया है, और आपको पहचानना है कि कहां कौन सा वर्ड सबसे ज्यादा सूट करता है। बच्चों मेरी मेहनत का फल अब आ-, आपको मिलेगा और मुझे भी मिलेगा। मुझे पता चलेगा मेरे बच्चों ने, मेरे जितने भी स्टूडेंट्स अभी देख रहे हैं कि उन्होंने कितना समझा। एक्सरसाइज करेंगे, फिर कुछ और वर्ड्स देखेंगे। दोस्तों स्माइल चेहरे से गई तो नहीं है ना, ऐसे ही मुस्कुराते हुए अब आप जवाब दीजिए। आपके सामने सेंटेंसेस हैं, कौन सा वर्ड इनमें सबसे ज्यादा फिट होगा जो हमने अभी तक सीखे हैं। अगर आपने वो वर्ड सही करेक्टली बता दिया, इसका मतलब अब आप नहीं भूलने वाले हो, आपको, आपको आजीवन याद रह गया। चलो जी देखते हैं। नाना पाटेकर साहब बहुत बड़े लेजेंडरी एक्टर हैं, इज अ डैश एक्टर, वो डैश एक्टर है। यहां पे क्या होना चाहिए, जो अभी हमने वर्ड्स पढ़े उनमें से कौन सा सबसे ज्यादा फिट बैठ रहा है? नाना पाटेकर सिग्निफिकेंट एक्टर है, हाँ बोल तो सकते हैं लेकिन सबसे ज्यादा फिट नहीं है। एक्टर कैसा होना चाहिए? वर्सेटाइल, हाँ सही कहा, हर तरह के रोल कर लेते हैं, कभी कॉमेडियन बन जाते हैं, मजनू उदय है ना, और कभी-कभी विलन का रोल भी कर लेते हैं, है ना, शक्ति द पावर मूवी है ना, तो ये वर्सेटाइल एक्टर है। सही आया समझ में, फिट बैठ गया। आगे बढ़ते जल्दी। आई ट्रस्ट हिम, मैं उस पर भरोसा करता हूं, because he is an person. वो कैसा पर्सन है, मैं उस पर भरोसा कर लेता हूं बिकॉज वो कैसा पर्सन है, कैसा पर्सन है, एन लगा हुआ था तो यानी यहां पे तो कोई ए ही आएगा, आएगा कि नहीं? अब ए से हमने कौन कौन से पढ़े थे, अब मुझे याद है एक ऑथेंटिक पर्सन कौन होता है। ऑथेंटिक, ऑथेंटिक वो होता है जिसके पास ना फैक्ट्स होते हैं अपनी बात के, जो कभी झूठ नहीं बोलता है, ऑनेस्ट होता है, फैक्ट्स पे बात करता है, ईमानदार होता है। ऑथेंटिक पर्सन सही लगा दूं, हाँ चलो जी आ जाते हैं। Virat Kohli played a dash knock in Asia Cup. Virat Kohli ने कैसी इनिंग खेली, कैसी इनिंग खेली बता दो ना, बता दो ना। तारीफ करने के लिए कौन सा वर्ड देखा था? सेंसेशनल था कि नहीं? हाँ सेंसेशनल था सर, बिल्कुल इस्तेमाल कर पाओगे। हाँ आंखें खुली की रह गई थी ना, खुली 2018 में खेली थी मेरे ख्याल पाकिस्तान के खिलाफ, ए चौके ए छक्के 183 नॉट आउट मारे थे, है ना। तो कैसी इनिंग थी वो? सेंसेशनल इनिंग थी, है।
He is not only a hard worker but also an, यहां पे भी फिर क्या आएगा, ए या ओ ई में वॉल ही आएगा। वो हार्ड वर्कर ही नहीं है, साथ में कैसा है वो, मैंने कोई वर्ड पढ़ा था कि इस तरह का तारीफ का कि वो ऐसा भी है जो नजर रखता है, तेज तर्रार है, ध्यान देता है, ऑब्जर्वेंट। हाँ याद आ गया, क्या लिख पा रहा हूं मैं? हाँ लिख पा रहा हूं। क्या मेरे सारे साथी इन वर्ड्स को रिकॉल कर पा रहे हैं, रिवाइंड कर पा रहे हैं, कनेक्ट कर पा रहे हैं? उम्मीद है कर पा रहे होंगे बच्चों। बच्चों ये वीडियो लाइक जरूर कर देना ताकि ये सब तक पहुंचे, हमारी मेहनत कामयाब हो। सब लोग, ये एक मिनी कोर्स है, मिनी स्पोकन कोर्स है वोकैब्स का, जो आपको 100% आज ही एक बार देखने के बाद खत्म हो जाए, बस आपको सब समझ में आ जाए। चलो आगे बढ़ते हैं। A dash person can achieve anything he wants. एक कौन सा इंसान है जो सब कुछ अचीव कर सकता है? कैसे इंसान, इंसानों के बारे में हमने सुना था ना, कौन इंसान, एक तो एम्बिशियस याद आ रहा है मुझे, और एक और वर्ड था ना, आ, एक और था डिटर्मिन्ड। डिटर्मिन्ड, हाँ, जो मन में ठान लेता है वो सब कुछ हासिल कर सकता है। तो क्या डिटर्मिन्ड यहाँ सही लगा दिया, करेक्ट हो गया? हाँ, एम्बिशियस भी हो सकता था, बिल्कुल ठीक है, जिसको जीतने की चाह होती है, एम्बिशियस हमने पढ़ा था। Can you pick me up if it is dash for you, क्या आप मुझे पिक कर सकते हो? हाँ, एक वर्ड सुना था टाइम, टाइम तुम्हारे लिए कन्वीनियंट है कि नहीं, प्लेस तुम्हारे लिए कन्वीनियंट है ना, याद आ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ कन्वीनियंट लगा दूं? हाँ लगा दूं सर, बाकी के आंसर हमारे ऊपर छोड़ दो, हम कर लेंगे। इसके करेक्ट आंसर आप हमें टेलीग्राम पे पीडीएफ दे देना और उसमें हम देख लेंगे। क्या दे दोगे पीडीएफ? हाँ मेरे प्यारे बच्चों मैं दे दूंगा, बाकी मैं साइड भी हट जाता हूं, वहां से भी आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो। ये रहा, दो सवाल आपके लिए यहां छोड़ दिए मैंने और इनको अटेम्प्ट करना। मैं आगे बढ़ जाता हूं हमारे दूसरे वर्ड्स, कुछ अलग वर्ड्स हैं मेरे प्यारे बच्चों। ये वो वर्ड्स हैं जो आपके काम आएंगे और ऐसे काम आएंगे कि जहां कोई नेगेटिव में बात हो रही होगी ना, कुछ नेगेटिव में बात हो रही होगी। नेगेटिव में कैसी? जहां कोई बुराई हो रही होगी, कोई किसी चीज को बुरा कहा जा रहा होगा, किसी को, किसी इंसान को बुरा कहा जा रहा होगा, किसी स्टेटमेंट को बुरा कहा जा रहा होगा, वहां आप इस्तेमाल कर पाओगे। english speaking में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले डिफरेंट वर्ड्स मैं आपके सामने लेके आ चुका हूं, जिसमें पहला है रेप्रीमेंड। रेप्रीमांड भी इसको लोग बोल लेते हैं। क्या है ये रेप्रीमेंड? हिंदी नहीं पता। रेप्रीमेंड मतलब कोई एम्प्लॉय हो सकता है, रेप्रीमेंड एम्प्लॉय को किया जा सकता है, किसी स्टूडेंट को रेप्रीमेंड कर सकते हैं, या कोर्ट रेप्रीमेंड कर देता है। कभी सुना ना टीवी पे न्यूज आती है कि कोर्ट ने रेप्रीमेंड किया, कोर्ट ने रेप्रीमेंड किया, यानी कोर्ट ने क्या किया होगा, वकील को रेप्रीमेंड कर दिया, या जो भी, जो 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 पिटिशनर था उसको रेप्रीमेंड कर दिया, गवर्नमेंट को रेप्रीमेंड कर दिया कोर्ट ने, या कोई स्टूडेंट को टीचर ने रेप्रीमेंड कर दिया, क्या कर रहे हो तुम ये, है ना, इस तरीके, यानी फटकार लगाना है ना, समझ में आ गया, क्लियर। तो रेप्रीमेंड याद रखोगे, आपके पापा आपको रेप्रीमेंड करते हैं? हाँ करते हैं। क्या टीचर रेप्रीमेंड करते हैं? हाँ करते हैं, है ना। जो भी हमारा बड़ा होता है, जो बड़ी अथॉरिटी होती है, वो रेप्रीमेंड कर देती है। रेप्रीमेंड किन हरकतों पे, अगर आप लॉफुल कोई काम नहीं करते हो, कोई ऐसी अनर्गल हरकत करते हो तब, ठीक है। रेप्रीमेंड समझ में आया? समझ में आया। स्कोल्डिंग टाइप का स्कोल्ड वर्ड सुना है? हाँ, स्कोल्ड मतलब डांटना होता है ना, उसी तरह से। चलो आगे बढ़ते हैं। ऑल्टरकेशन, ऑल्टरकेशन मतलब पीपल के बीच में ऑल्टरकेशन हो जाता है, बॉस और एम्प्लॉय के बीच में ऑल्टरकेशन हो जाता है, फ्रेंड्स के बीच में ऑल्टरकेशन हो जाता है। ऑल्टरकेशन का मतलब दो लोग हैं, आपस में बड़े सुख शांति से रह रहे थे, एक दिन दोनों में दोनों में किसी बात को लेके बहस हो गई, आर्ग्यूमेंट हो गया, आर्ग्यूमेंट हो गया किसी बात को लेके, तो अब इन दोनों ने क्या कर दिया, एक दूसरे से लड़ना मरना शुरू कर दिया, जिसे कहते हैं हिंदी में, हिंदी में झड़प कह देते हैं ना, वही है। आपको न्यूज़पेपर में बहुत सुनने को मिलेगा, लोग बोलते भी ऑल्टरकेशन हुआ है, तो बॉस बॉस और एम्प्लॉय का हो जाएगा, पहले आर्ग्यूमेंट होगी, फिर क्या होगा, फिर ऑल्टरकेशन होगा। क्लियर हो गया? चलो जी आगे बढ़ जाते हैं। रेनेगेड बहुत मजेदार है, जो क्रिकेट को फॉलो करता है तो बीबीएल की टीम का नाम भी रेनेगेड है। रेनेगेड किसको बोल सकते हैं? कोई ओल्ड पार्टी, किसी पुरानी पॉलिटिकल पार्टी का कोई लीडर हो सकता है, वो रेनेगेड हो सकता है। अब दिमाग लगाना, दिमाग लगाना, ओल्ड पार्टी का कोई नेता रेनेगेड हो सकता है, कोई एजेंट रेनेगेड हो सकता है। यानी आप देखते हो ना कि इस दल से उस दल में चले जाते हैं, ये एजेंट मेरा था, उनका एजेंट बन गया, तो ये क्या किया, वो वो रेनेगेड हो गया, यानी वो उसने हमसे गद्दारी कर ली, हमसे बेवफा हो गया। तो ऐसा कोई इंसान, ऐसा कोई इंसान जो इधर से इधर हो जाता है, जिसे देशद्रोही भी कह देते हैं, ट्रेटर भी कह सकते हो, तो रेनेगेड इंसान जो पहले किसी एक ग्रुप के साथ था, अब किसी दूसरे ग्रुप के साथ जुड़ गया, वो कौन होगा? वो रेनेगेड होगा। ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स के लिए इस्तेमाल होता है। मंडेन, मंडेन, मन, मन, देखो ध्यान से याद रखना, मन की बात हो रही है, मंडेन है। मंडेन किसको बोलते हैं? कोई टास्क, कोई काम मंडेन है, कोई लाइफ मंडेन हो गई, चाइल्ड, कहाँ गया हम, हाँ एक्टिविटी, एक्टिविटी, कोई भी, कोई भी काम एक्टिविटी मंडेन लग रही है, कोई पर्सन मंडेन है, कोई इंसान मंडेन है, कोई थिंग, कोई चीज मंडेन है। ये क्या हुआ इसका मतलब? कुछ कनेक्ट कर पा रहे हो? मंडेन, अरे जिसमें मन ही नहीं लग रहा, जो बिल्कुल नीरस है, जिसमें कोई रस ही नहीं है। अब देखो ना, कोई टास्क मतलब बोरिंग, बोरिंग वर्ड यूज करते हो, बिल्कुल वैसे ही है। लाइफ कैसी हो गई, मंडेन हो गई। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो ना बहुत simply, my life is getting mundane, he has become so mundane. इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो पर्सन के लिए, थिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हो कि, कि दिस हाउस लुक्स मंडेन, ये घर मुझे मंडेन नजर आता है। मंडेन क्लियर हो गया। आ जाते मंडेन से थोड़ा नीचे आ जाते हैं, ठीक है। स्टबर्न, स्टबर्न का मतलब सुना भी होगा बहुत सारे लोगों ने। सबसे ज्यादा स्टबर्न सोचते तो मुझे चुलबुली सी लड़कियां आती है, छोटी छोटी बच्चियां होती है ना, वो नजर आ जाती है, मैं दिमाग में स्टबर्न सोचती हूँ, स्टबर्न ऐसे करके ना, ऐसे यूं होंठ निकाल के जो जिद करती हैं, तो वो लड़कियों के लिए स्टबर्न हो सकता है, किसी का माइंड स्टबर्न हो सकता है, चाइल्ड, या फिर स्टेन्स। स्टेन्स मुझे याद आ गया, दाग अच्छे हैं, दाग अच्छे हैं, खूब दाग लगाओ, दाग अच्छे होते हैं, याद आया कुछ? तो स्टेन्स मतलब क्या होता है? दाग होते हैं। दाग क्या है? स्टबर्न है, जिद्दी है। क्लियर हो गया? इसकी हिंदी मेरे मुंह से निकल गई, वरना तो आपको याद रह जाता है। स्टबर्न क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, पॉवर्टी। पॉवर्टी ज्यादातर लोगों को पता है, फिर भी इससे रिलेटेड बताता हूं। पॉवर्टी क्या है? एक इशू है, कोई टॉपिक है, उसको पॉवर्टी बोलते हैं। टॉपिक क्या है? एक पॉवर्टी टॉपिक है, कोई चैलेंज है, कोई प्रॉब्लम है। पॉवर्टी आप ज्यादातर लोग जानते ही हो, गरीबी को बोलते हैं। इतना क्लियर है। लेकिन इससे रिलेटेड और वर्ड आपको याद करने के लिए आसानी होगी, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे मेंशन किया है। अभी बताऊंगा पॉवर्टी से रिलेटेड कुछ वर्ड। एक आया एवेंजर रिवेंज, मेरा फेवरेट है भाई। एवेंजर्स मूवी देखी है ना? देखी है।
हो गए एक्साइटेड। अब एवेंज और रिवेंज में फर्क क्या है देखते हैं ना। एवेंज क्या होता है? मर्डर, मर्डर किया जाता है, किसी ने किसी का मर्डर किया तो वो बदले में क्या करेगा? एवेंज करेगा। अच्छा, असॉल्ट, किसी ने किसी पे असॉल्ट किया तो क्या करेगा? एवेंज करेगा उसका। किसी ने किसी की डेथ कर दी, कोई डेथ हो गया, डेड हो गया, एकदम डेथ हो गई उसकी, तो वो क्या करेगा? दूसरा क्या करेगा? एवेंज करेगा। अच्छा, रिवेंज में क्या होता है? किसी ने किसी की इंसल्ट की, <laughs> इंसल्ट कर दी, अब वो क्या करेगा? वो रिवेंज करेगा। किसी ने असैसिनेशन कर दिया किसी का, तो वो क्या करेगा? रिवेंज करेगा। फर्क तो कुछ समझ आ नहीं रहा, दोनों में फर्क क्या है? सुनो बच्चों, एवेंजर्स, एवेंजर्स में बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे सुपरस्टार थे जो मिलके किसी और के बिहाफ पे, किसी और के लिए, मतलब धरती वालों के लिए, मैंने मूवी नहीं देखी भाई, मैंने मूवी नहीं देखी ऑनेस्टली स्पीकिंग, थोड़ा बहुत आइडिया है बस। तो वो सारे मिलके पूरी दुनिया को ही तो बचा रहे होंगे ना, ऐसा ही तो कुछ हो रहा होगा, है ना। उनका कोई पर्सनल झगड़ा थोड़ी था, अपने लिए थोड़ी दुनिया बना रहे थे वो, वो लोगों के लिए कर रहे थे, लोगों के लिए बदला ले रहे थे, दुश्मनी ले रहे थे, है ना, दुश्मनी का बदला ले रहे थे, रिवेंज ले रहे थे। लेकिन रिवेंज में क्या होता है? अपना बदला हो। इंसल्ट क्या, आ, क्या, क्या आपकी पर्सनल होती है? हाँ, पर्सनल इंसल्ट हो जाती है। आपकी किसी ने इंसल्ट कर दी, आपने जाके दे मारा, दे, करना नहीं चाहिए ऐसा, है ना, तो इंसल्ट हो जाती है, तो आदमी पर्सनली अपना बदला ले रहा होता है, है ना। लेकिन किसी और का ले रहा होता है तो उसको क्या बोलेंगे? एवेंज। अपना बदला रिवेंज, किसी और का बदला चाहे कोई भी हो, वो हुआ एवेंज। और अपना खुद का पर्सनल वो क्या होगा? रिवेंज होगा। इतना फर्क होता है, याद रख पाओगे? ठीक है भाई सर, अब तो समझ में आ गया, एवेंजर्स मूवी याद रह जाएगी, रिवेंज भी याद रह जाएगा। कुछ और वर्ड सिखाओ ना सर। शिवर, शिवर मैंने आपको पोवर्टी वर्ड याद कराया था। जब पोवर्टी होती है तो बच्चा क्या करता है? शिवर करता है, शिवर करता है फियर के मारे। फियर के मारे आपने होमवर्क नहीं किया, अब स्कूल में गए हो, वहाँ शिवरिंग कर रहे हो, आपने किसी से झूठ बोला था, आपने कोई सच छुपाया था अपने पार्टनर से, अपनी वाइफ से, फिर आप क्या कर रहे होते हो? आप शिवर कर रहे होते हो, है ना। कोई गलत हरकत की होती है तो हम क्या करते हैं? शिवर करते हैं आउट ऑफ फियर। कोल्ड की वजह से भी हम शिवर करते हैं। अब तो समझ में आ गया, हिंदी बताने की जरूरत ही नहीं सर, याद रह गया, याद रह गया। शिवर से ही वर्ड बन गया शिवरिंग, और इसी से याद रह जाएगा पोवर्टी। पोवर्टी से क्या होता है? कोई इंसान पुअर है, पोवर्टी है, पोवर्टी से उसको क्या हो रही है? शिवरिंग हो रही है, क्योंकि उसके पास, उसके पास ब्लैंकेट नहीं है, कोई बेडशीट नहीं है जिससे वो खुद को कवर कर सके। अब इससे हमें शिवर याद रहे। आगे आ जाते हैं। शाय, शाय कोई पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है। शायद तो आप जानते हो, अरे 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 नहीं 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 नहीं, स्टेज फियर होता है। हेजिटेशन, हेजिटेशन समझते हो ना, हेजिटेट होना, he is so hesitated, he is having hesitation. आप इस तरह से इस्तेमाल करो, कर पाओगे बिल्कुल। तो हेजिटेट जो होता है वो शाय होता है। ओके, क्लियर है, आगे बढ़ जाते हैं। कंडेम, अब एक वर्ड है कंडेम। कंडेम, कंडेम किसको करते हैं? किसी के बिहेवियर को कंडेम करते हैं। बिहेवियर मतलब बिहेवियर मतलब किसी का लहजा, किसी के लहजे को, किसी के व्यवहार को कंडेम करते हैं, किसी के वर्क को कंडेम कर दिया जाता है, किसी की किसी हरकत को, एक्ट को कंडेम कर दिया जाता है। और कोर्ट में हमने ज्यादातर देखा है जो कोर्ट होता है, सुप्रीम कोर्ट होता है या कोई भी बड़ी अथॉरिटी होती है, कोई जज होता है, वो लोग क्या करते हैं, कंडेम करते हैं किसी भी चीज को। कोई नेता कंडेम करता है, हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह काफी मशहूर है वो इस चीज के लिए कि वो कहते हैं कि मैं निंदा करता हूं, हिंदी में बोलते हैं। तो क्या होता है निंदा करना है, कंडेम करना। कंडेम का मतलब ये होता है किसी चीज को कहना हाँ ये बुरी है, हाँ ये गलत हुआ, ये कहना कंडेम होता है। तो अब किसी का बिहेवियर, कोई बदतमीजी कर रहा था, कोई ऊंची आवाज में बात कर रहा था अपने बड़ों से, तो उसको जो बाकी लोगों क्या कहेंगे, उसके बिहेवियर को कंडेम करेंगे। I condemn, I condemn the behaviour of my child, मैं अपने चाइल्ड के बिहेवियर को कंडेम करता हूं। I condemn the behaviour of my student, I condemn, I condemn for my behaviour, भाई मैं अपने खुद के बिहेवियर के लिए कंडेम करता हूं, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। वर्क, किसी का काम अच्छा नहीं था, कोई गलत हरकत करी थी, तो उसके काम को कहा जाएगा कि दैट वर्क वाज कंडेमेबल। वो वर्क कैसा था, कंडेमेबल था, ठीक है, उसको मैं कंडेम करता हूं, आई कंडेम दैट वर्क, ठीक है। ओके, एक्ट, किसी की कोई हरकत थी, वो वर्क में ही आ गया, ठीक, क्लियर हो रहा है। कंडेम करना, आप भी कंडेम किया करो, आप कंडेम करो भाई, किसी ने कोई भी हरकत करी, कहीं किसी के साथ गलत हुआ है, आप उसको लिटरली कंडेम करो। उसको कंडेम के अलावा दूसरा वर्ड क्या हो सकता है, डिफेंड। डिफेंड भी देखो सीख लिया यहीं से हमने। कंडेम करना बुरा कहना, डिफेंड करना, डिफेंड करना उसको समझ पा रहे हो ना? हाँ, हिंदी नहीं बोलना चाह रहा मैं, हिंदी नहीं सीख रहे हम लोग, हम English सीख रहे हैं, English की बात करेंगे ना भाई। तो डिफेंड करना यानी उसका, उसका चलो बोल देता हूं समझाने के पर्पज से, बचाव करना, किसी का बचाव करना डिफेंड हुआ, उसका, उसकी निंदा करना कंडेम हुआ। आगे बढ़ते हैं, स्टेयर। स्टेयर, लोग, लोग स्टेयर करते हैं, लड़कियों को स्टेयर करते हैं, क्रिमिनल स्टेयर करते हैं। अब तो क्लियर हो गया, यानी किसी को यूं यूं ऐसे करके देखना। अब वो दो तरीके से हो सकता है, लड़कियों को, लड़कियों के साथ एवटीजिंग होती है, उसके लिए भी घूर के देखा जाता है, घूरा जाता है। कोई क्रिमिनल होता है वो भी घूर रहा होता है, उसके मन में कोई क्राइम चल रहा होता है तब भी घूर रहा होता है। आपके किसी बैग को घूरा जा सकता है, मोबाइल फोन को घूरा जा सकता है, हैट को घूरा जा सकता है। Why are you staring at my hat, why are you staring at me, why are you staring at my bag, why are you staring at my child. इस तरह से आप इस्तेमाल करोगे। क्लियर कर पा रहे हो स्टेयर का मतलब? ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। बड़ा मेरा फेवरेट वर्ड है एग्जैजरेट। एग्जैजरेट किस चीज की हो सकती है? किसी की डिमांड को एग्जैजरेट कर देना, किसी के लॉस को, लॉस को एग्जैजरेट कर देना, किसी के एक्सपेंसेस को, एक्सपेंसेस को एग्जैजरेट करना, किसी की प्रिपरेशंस को, प्रिपरेशंस को एग्जैजरेट कर देना। कुछ समझ पा रहे हो? हाँ, बड़ा चढ़ा कर बता देना, एग्जैजरेट। हमारे होते हैं ना कुछ दोस्त लोग होते हैं, अब घर में आ गया गलती से चूहा, और खासतौर से लड़कियां क्या होती हैं, छह छह फीट उछल जाती हैं चूहे को देखते हैं, ओ दैया रे मैया रे, और उछल गई। अब भाई चूहा आया था, डायनासोर नहीं था वो। लेकिन उसको क्या करती हैं लड़कियां, गर्ल्स क्या करती हैं, मोस्टली एग्जैजरेट करती हैं, ठीक है। अच्छा, लड़के भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है, लड़के भी करते हैं, ठीक है। अब लड़के बोलेंगे कि लड़कों को बोल लो, लड़के भी करते हैं, कुछ लड़के भी करते हैं, तुम लोग भी कम नहीं हो, तुम लोग भी बहुत एग्जैजरेट करते हो, तुम्हारा तरीका अलग होता है एग्जैजरेट करने का। लेते हैं वीवो का फोन, बता देते हैं अरे जो है मैं नया फोन लिया भाई ने, आईफोन, अबे भाई वीवो लिया था, आईफोन का कवर चढ़ाया तुमने उस पर। तो इस तरह से लड़के भी एग्जैजरेट करते हैं, अपने दोस्त की गाड़ी ले आते हैं और कहते हैं एग्जैजरेट करके दिखाते हैं ना, जैसे जितनी उनकी इनकम नहीं होती, जो उनका स्टेटस नहीं होता, उससे बड़ा चढ़ा कर दिखाना, उससे क्या बोलते हैं, एग्जैजरेट करना, ठीक है। इसके ऊपर सेंटेंस अभी बना है एक्सरसाइज में, पूछूंगा आ जाओ बच्चों। अच्छा, जितनी भी एग्जांपल यहाँ दिए जा रहे होते हैं वो सारे काल्पनिक होते हैं, वो मेरी कोई पर्सनल सोच नहीं होती, वो सिर्फ आपके समझाने भर के लिए होते हैं, तो कोई भी पर्सनल ना ले। आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। फंबल, फंबल स्पीकिंग करते हुए फंबल हो जाता है, लाइंस, किसी लाइंस को बोलते हुए फंबल हो जाता है, किसी चीज को आंसर करते हुए फंबल हो जाता है, और थिंग्स को बोलते हुए भी फंबल हो जाता है। ओके, ही फंबल्स, ही फंबल्ड, ऐसे करके आप कोई भी सेंटेंस बना सकते हो फंबल के लिए। आ जाओ। शर्क पढ़ा जाता है शक, आर साइलेंट होता है, आपके लिए पढ़ रहा हूं शर्क ताकि आपको सुनाई दे जाए। वैसे ये शक होता है, शक, शक करते हैं ना किसी पे वही। अब इसका मतलब क्या था, शक, रिस्पॉन्सिबिलिटी से आप शक कर रहे हो, किसी कोई पर्सन है जो शक कर रहा है, कोई, कोई लीडर है जो शक कर रहा है, यानी, यानी, यानी अरे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से जो भाग रहा है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी से अपना दामन छुड़ा रहा है, चोरी कर रहा है, उसको बोलते हैं शक। चोरी कौन सी? रिस्पॉन्सिबिलिटी से चोरी, अपनी जिम्मेदारियों से भागने वाला, जिसे हिंदी में हम बोल देते हैं काम चोर। तो काम से दी चुराने को बोलते हैं शक करना। तो why are you shirking, why are you shirking, you are a shirker, इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। एरोगेंट बहुत प्यारा वर्ड है। कोई पर्सन एरोगेंट हो सकता है, कोई एक्टर एरोगेंट हो सकता है, कोई क्रिकेटर एरोगेंट हो सकता है, कोई टीचर ना, टीचर तो एरोगेंट हो ही नहीं सकता। जो टीचर एरोगेंट हो जाए वो टीचर नहीं हो सकता। आ जाओ जी, मैनर, किसी का मैनर एरोगेंट वाला हो सकता है, बात करने का तरीका, लहजा, बोलना, गाड़ी चलाना भी एरोगेंट हो सकता है, है ना। तो ये एरोगेंट या एरोगेंस इसी से बना वर्ड है, तो याद रखोगे ना एरोगेंट किसके लिए इस्तेमाल करना। बहुत सारे हमने ऐसे सेलिब्रिटी देखे हैं, हमने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जो बहुत ज्यादा एग्जैजरेट करते हैं, उसके बाद एरोगेंट हो जाते हैं, जबकि वो शकर होते हैं, है ना। कनेक्ट कर पा रहे हो? बिल्कुल कर पा रहे हो। रटने की जरूरत तो नहीं है ना मेरे प्यारे बच्चों, नहीं है ना, बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आपको कोई रटने की इसमें जरूरत नहीं पड़ रही। आगे कुछ और वर्ड्स देखते हैं। एक वर्ड है सडेट, जिसको सीडेट भी पढ़ देते हैं। लाइफ सडेट है, विलेज सडेट है, विलेज है, सडेट है। सोचो ना क्या हो सकता है। मेडिसिन है एक जो सडेट करने के लिए, लाइफ सडेट है यानी, यानी या विलेज सडेट है यानी, यानी, यानी वहां पे या तो बहुत ज्यादा शोर शराबा हो सकता है या बहुत ज्यादा शांति हो सकती है। तो जहां पे बहुत ज्यादा कामनेस होती है, पीस होता है, बहुत ज्यादा सीरियस माहौल होता है, उसके लिए वर्ड यूज होता है सेडेट। कोई इंसान सेडेट हो सकता है? हाँ हो सकता है। This person is so sedate, ठीक है, ऐसे इस्तेमाल कर सकते हो। This village is so sedate, this place is so sedate. Medicine एक किसी को सुलाने के लिए, बेहोश करने के लिए मेडिसिन एक ड्रग दिया जाता है, डॉक्टर्स देते हैं, वो सेडेट करने के लिए देते हैं, ठीक है। अब ये वर्ड याद रह जाएगा, याद रह जाएगा। आगे बढ़ते हैं, टेसिटर्न, ठीक है, टेसिटर्न का मतलब फादर मेरे टेसिटर्न है, टीचर टेसिटर्न है, एक्टर टेसिटर्न है, कोई भी पर्सन टेसिटर्न हो सकता है, कोई भी इंसान टेसिटर्न हो सकता है। चैटर बॉक्स सुना है? चैटर बॉक्स चक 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 है ना, बहुत ज्यादा टॉकेटिव होता है ना, उसी का उल्टा, जो बोलता ही नहीं, मुंह पे थोड़ा सा बोला, हम्म, आपने इतनी सारी बात बोली और उसने कह दिया हम्म, अरे जैसे आपको रिप्लाई मिलते हैं, समझने वाले समझ गए, ठीक है। तो टेसिटर्न का मतलब क्या हो गया भाई, जो बहुत ज्यादा नहीं बोलता, ठीक है। आ जाओ जी, डिजेक्टेड बहुत प्यारा वर्ड है, मेरा फेवरेट वर्ड है dejected, one of my favourite words है। एक टॉर्टोइज, कछुए और खरगोश की जो रेस हुई थी, इसमें जो टॉर्टोइज था वो क्या था, डिजेक्टेड फील कर रहा था। और प्लेयर्स क्या थे, मैच हारने के बाद, मैच हारने के बाद प्लेयर्स डिजेक्टेड थे। या फिर कोई एक्टर फिल्म फ्लॉप हो गई, डिजेक्टेड फील कर रहा था, डायरेक्टर की फिल्म फ्लॉप हो गई, डिजेक्टेड था, स्टूडेंट के मार्क्स कम आए, वो डिजेक्टेड था। डिजेक्टेड, क्लियर हुआ? डिजेक्टेड मतलब क्या समझ में आ रहा है, कुछ समझ में आ रहा है कि वो they were not feeling better, they were not feeling good, they were not happy, they were disappointed, disappointed थे, फ्रस्ट्रेटेड थे, उन सब के लिए क्या वर्ड यूज कर सकते हो, डिजेक्टेड वर्ड यूज कर सकते हो। अब सोचो ना, आप डिजेक्टेड लास्ट टाइम कब हुए थे? डिजेक्टेड, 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 अब नहीं भूल पाओगे भाई, बहुत बोल रहे डिजेक्टेड। आज हम मग अप करना, मग अप, मग्गा लिया, अब ऊपर कर लिया, ठीक है। मग अप मतलब कोई लेसन को, कोई चैप्टर को या नॉलेज को मग अप कर लेना। मग अप समझते हो ना, रट्ट लेना, रट्टा मार लेना। जो काम हम नहीं कर रहे हैं हम उसको फील कर रहे हैं, इनका फील ले रहे हैं, और हमें मग अप करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अब हम एक एक्सरसाइज करेंगे इन्हीं वर्ड्स की, फिर क्या मग अप करना है ना मेरे प्यारे दोस्तों। हिंदी यूज ही नहीं करी आपने, नोटिस किया मैंने कहीं हिंदी लिखी तक नहीं, देवनागरी लिपि है ही नहीं यहाँ पे। और ये आपका कमाल है मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे दोस्तों, ये आपका कमाल है कि आप मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हो कि जैसा मैं चाह रहा हूं वैसे ही आप इन चीजों को सीखते जा रहे हो। अब जरा यहां अपना जौहर दिखा दो, जलवा दिखा दो। पहला सेंटेंस है I felt dash when she turn down my proposal. मैंने कैसा महसूस किया, आई फील डैश जब उसने मेरा प्रपोजल टर्न डाउन कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, तो कैसा महसूस हुआ होगा, कैसा महसूस हुआ होगा? अभी पढ़ा ना एक वर्ड, अभी पढ़ा ना क्या, हाँ सही पकड़े हैं, I feel dejected, I felt dejected. किसी तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो, ये तो बस मैं आपको समझा रहा हूं, मैं आपको हथियार देके जा रहा हूं, उसका इस्तेमाल करना आपको आना चाहिए। मैं तो आपको बस बता रहा हूं, कहीं पे भी इस्तेमाल कर लो। फिर don't dash, it was just a mouse out there. Don't, ये मत करो, ये सिर्फ एक माउस था उधर, माउस मतलब एक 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 चूहा था, तो क्या मत करो, क्या मत करो, चूहा मत करो। सोचो कौन सा कनेक्ट हो रहा है, जितने भी हमने वर्ड पढ़े, सडेट पढ़ा है हमने, हमने हमने मगअप पढ़ा है, हमने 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 ये वर्ड पढ़ा था, एक पढ़ पढ़ा था एग्जैजरेट था ना, हाँ बहुत ज्यादा बड़ा चढ़ा के मत बता, चूहा ही तो था, बहुत ज्यादा एग्जैजरेट करते हो। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। She was dash while speaking, वो क्या कर रही थी बोलते वक्त, बोलते वक्त क्या कर रही होगी, सोचो ना, कनेक्ट करो, हमने कोई ऐसा वर्ड पढ़ा था, हाँ हाँ, वो क्या कर रही थी, हाँ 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 हो गया हो गया हो गया। She was fumbling while speaking ठीक है दोस्तों आ, मैं चाह रहा हूँ कि बाकी के बिना आप अटेम्प्ट करो। आंसर मैं दे दूँगा टेलीग्राम ठीक है? ताकि आपकी नॉलेज इन्हांस हो, आपको सोचना पड़े, सोचने पे मजबूर हो वर्ड्स आप रिवाइंड कर पाओ और फिर इनमें फिल करोगे ना, देखना याद रह जाएँगे, ठीक है? और वही काम दोबारा करना मेरे प्यारे बच्चों, ताकि हिंदी में याद करने की ज़रूरत ना पड़े कि कम से कम इन सभी वर्ड्स करना कम से कम एक दो एक दो सेंटेंस अपने आप बना के लिख लेना। एक बार लिख लेना, ऐसे फिर चाहे पेज फाड़ देना, बस लिख लेना। करोगे ना, बिल्कुल आलस नहीं करोगे ना, बिल्कुल। चलो जी, आइए दोस्तों कुछ ऐसी एक्शन वर्ब्स देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन है और आपकी spoken english में बहुत काम आएँगे, ठीक है? अब बिना हिंदी रटे हम उसको समझेंगे और आज से ही इस्तेमाल करनी शुरू कर देंगे। करेंगे ना? आइए चलिए देखते हैं। पहला वर्ड अपोलोजाइज, उसके आगे लिखा है सॉरी। सॉरी तो खूब कहते हो, आई एम सॉरी, लेकिन इसका एक और तरीका है, एक और एक और स्टाइल है किसी को सॉरी बोलने का, वो क्या है? अपोलोजाइज। एक वर्ब है, वर्ब की तरह इस्तेमाल होगी, जैसे कि I apologise, you apologise, I want to apologise, she wants to apologise. इस तरह से आप इसका इस्तेमाल अपने हिसाब से कहीं पर भी कर सकते हो। क्या इसकी हिंदी बताने की जरूरत है अब? नहीं, मैं अपोलोजाइज करना चाहता हूं, क्या तुम अपोलोजाइज करोगे? क्या उसने अपोलोजाइज किया? अब समझ जाओ इसका अपोलोजाइज का मीनिंग क्या है। इसका फील लेना शुरू कर रहे हो, कर रहे हो ना, अब इस्तेमाल भी करोगे, करोगे। चलो आगे बढ़ते हैं। Make understand, make understand, understand आप समझते ही हो, बार बार बताने की तो जरूरत नहीं है। मेक अंडरस्टैंड कर देना। अब उसके आगे क्या लिखा है? फैमिली को मेक अंडरस्टैंड करना, फ्रेंड्स को मेक अंडरस्टैंड करना, यानी कोई ऐसी चीज है, कोई ऐसी बात है बाकी लोग समझ नहीं पा रहे, उनको मेक अंडरस्टैंड करना। वो अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं, आप उन्हें मेक अंडरस्टैंड कर दोगे, है ना? समझ आ रहा है? जैसे कोई भी बात है तो आप ऐसे बोल सकते हो ना कि उसको I want him, I want to make him understand, as simple as that. इतना सिंपल लगते हैं। I want to make him understand कि मैं उसको मेक अंडरस्टैंड करना चाहता हूं। हिंदी में कहूं, हिंदी में अब लास्ट में हिंदी पे आ जाऊं कि मैं उसे समझाना चाहता हूं, ठीक है। कोई भी बात हो सकती है, कोई फैक्ट हो सकता है, कोई एक्सक्यूज हो सकता है, कोई एक्सक्यूज दे रहे हो, कोई आपका एक्सक्यूज ले नहीं रहा है, तो आप क्या बोलोगे? I want to make him understand, I want to make her understand, I want to make them understand. इस तरह से आप जो भी सेंटेंस बनाना चाहो, मेक अंडरस्टैंड। और उसकी सेकंड थर्ड फॉर्म कैसे हो जाएगी? मेड अंडरस्टैंड हो जाएगी। बहुत सिंपल है, इस तरह से भी आप बना सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ जाएँगे। टर्न अप, अब टर्न अप का इस्तेमाल क्या होता है? टर्न अप, आप पार्टी में टर्न अप नहीं हुए, आप मीटिंग में टर्न अप नहीं हुए, क्या फील आ रहा है पार्टी में क्या नहीं हुआ? टर्न अप। टर्न अप अब भांगड़ा के लिए तो होगा नहीं कि भांगड़ा नहीं किया आपने, इसका मतलब ये निकला कि आप पार्टी में आए नहीं, आप प्रेजेंट नहीं थे। टर्न अप का मतलब प्रेजेंट होना। क्या क्लास में कल, कल क्लास में तुम प्रेजेंट थे, टर्न अप हुए? क्या टीचर टर्न अप नहीं हो पाए क्लास में? इस तरह से हम टर्न अप का भी इस्तेमाल जगह जगह पे करते, खूब करते हैं। आ जाते नेक्स्ट पे, कन्फेस करना। कन्फेशन फेसबुक पे आपने जरूर ये वर्ड सुना होगा, कन्फेशन इसी से बना है। कन्फेशन पेज होता है ना एक, वहां लोग क्या करते हैं, कन्फेस करते हैं। कन्फेस सुनते ही ना मुझे तो ऐसे कोई ऐसे करते हुए नजर आने लगता है, जैसे किसी ने ऐसे अपने गर्दन पे ऐसे पकड़ रखा है ना, मां कसम सच बोल रहा हूं, ऐसे होता है ना, वही है कन्फेस भाई फेसबुक पे होता है, पार्टनर से, अपने पार्टनर से, आप लाइफ पार्टनर हो सकता है, बिजनेस पार्टनर हो सकता है, उसके साथ आप कुछ कन्फेस करना चाहते हो, या पब्लिक में कोई लीडर, कोई नेता होता है ना, कोई सेलिब्रिटी होती है ना, वो क्या करते हैं, कन्फेस करते हैं। अब समझ में आ रहा है कन्फेस क्या होता है? क्या हिंदी बताने की जरूरत नहीं? नहीं नहीं। क्या आप कुछ कन्फेस करना चाहते हो? सर मैं आज कन्फेस करना चाहता हूं कि मैंने पहले इतनी मेहनत से नहीं पढ़ा था, लेकिन अब पढ़ूंगा। सर मैं आज कन्फेस करना चाहता हूं, पहले मुझे पल्ले नहीं पढ़ रहा था, लेकिन अब मैं काफी चीजें सीख रहा हूं, मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है। तो कन्फेस का हिंदी बताने की जरूरत पड़ रही है क्या? नहीं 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 नहीं। कन्फेस करना कोई ऐसी बात जो आपने कभी किसी को नहीं बताई और आज एकदम कसम खा के सच सच बता रहे हो, जो बात आपके दिल में थी वो आज आप सबके सामने पहली बार खोल रहे हो, उसका मतलब वो कन्फेस करना, ठीक है। आ जाते हैं प्रोवोक। अच्छा कन्फेस एक क्रिमिनल के अंदर की भी होता है, जैसे कोई किसी ने क्राइम किया तो क्रिमिनल है, वो भी क्या करता है, कन्फेस करता है, वो कन्फेशन करता है, हाँ ये अपराध जो भी किया है मैं उसको कन्फेस कर रहा हूं, कन्फेस कर लेता हूं, यानी कन्फेशन उसका भी क्या होता है, कन्फेशन होता है कि हाँ मैं मान रहा हूं ऐसा हुआ था, ठीक है। ऐसे प्रोवोक, अब प्रोवोक का क्या इस्तेमाल है देखते ना, पब्लिक को प्रोवोक किया जाता है क्या? हाँ किया जाता है। और फ्रेंड्स को प्रोवोक किया जाता है? हाँ किया जाता है। क्या रिलीजन को, रिलीजन के बेस पे प्रोवोक किया जाता है? अरे इसी का तो सबसे बड़ा झगड़ा है, वह रिलीजन को प्रोवोक करके ही तो लोग फायदा उठा रहे होते हैं, तभी तो सारी प्रॉब्लम हो जाती है। अगर प्रोवोक ना किया जाए तो झगड़ा हो ही नहीं सकता, कभी दो लोगों के बीच झगड़ा नहीं हो सकता जब तक के प्रोवोकेशन ना हो या उन्हें प्रोवोक ना किया जाए। और आपकी जिम्मेदारी है कि आप प्रोवोक ना हो, कभी भी किसी की भी बातों से प्रोवोक नहीं होना चाहिए। उसने मुझे प्रोवोक किया था तो मैंने दे थप्पड़ मारा, उसने मुझे प्रोवोक किया था तो मैंने हजारों रुपए उड़ा दिए, उसने मुझे प्रोवोक किया था मैंने ड्रिंक कर ली, उसने मुझे प्रोवोक किया मैंने सिगरेट पी ली। नहीं होना है प्रोवोक, नहीं होना। अब क्या हिंदी बताऊं इसकी? नहीं नहीं नहीं, सही सर, सर समझ में आ रहा है प्रोवोक का मतलब क्या होता है। हाँ हाँ वही जो तुम बोलते हो, भड़का देना, है ना। तो किसी को भड़का देना, ऐसे पुश कर देना, प्रोवोक करना कहलाता है। अब आपको कभी किसी ने प्रोवोक किया? अब सोचो ना, did he provoke you, did she provoke you, I did not provoke him. इस तरह से आप सेंटेंस बनाओगे, बना पाओगे, ठीक है। आ जाते हैं इन्फ्लुएंस। अब इन्फ्लुएंस तो आपने खूब सुना होगा, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, इन्फ्लुएंस पब्लिक का भी क्या होता है, इन्फ्लुएंस होता है, पब्लिक के ऊपर भी किसी सेलिब्रिटी का क्या होता है, इन्फ्लुएंस होता है। तुमने उसके इन्फ्लुएंस में आके ये काम कर दिया, मैंने उसके इन्फ्लुएंस में आके ये काम कर दिया, उसका इन्फ्लुएंस अच्छा है, उसका इन्फ्लुएंस बुरा है, इस तरह से इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल होता है। यानी किसी का असर पड़ना, किसी का दूसरे पे असर पड़ने को क्या कहते हैं, इन्फ्लुएंस कहते हैं। ऐसे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर होते हैं, यानी वो सोशल मीडिया पे ऐसे लोग हैं जो लोगों को इन्फ्लुएंस कर देते हैं, जिनकी बात में दम होता है, कुछ मजबूती होती है, उसे बोलते हैं इन्फ्लुएंस करना, जिसे हम हिंदी में बोल देते हैं ना, प्रभावित कर देना। वो मैं हिंदी नहीं यूज करना चाहता हूं, बस ये तो लास्ट में जब हमें सब कुछ समझ में आ गया फिर थोड़ा सा और हिंदी का भी तड़का लगा देते हैं ताकि कोई गुंजाइश ना रहे, बिल्कुल एंड तक, दिल तक पूरा खुल जाए मामला, ठीक है। चलो जी, अच्छा आज टॉलरेट बड़ा प्यारा वर्ड है, उसके साथ कैसे लिखा हुआ है, बिहेवियर लिखा हुआ है, उसका बिहेवियर मैं टॉलरेट नहीं कर सकता, बड़ा गंदा बिहेवियर है, I I can not tolerate her behaviour. ऐसी किसी पर्सन को, उस पर्सन को मैं टॉलरेट नहीं कर सकता, भाई बहुत पकाता है। आ जाओ, और क्या प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम को मैं टॉलरेट नहीं कर पा रहा हूं यार, मुझे वॉशरूम जाना है, I can not tolerate any more, है ना। अब समझ में आया टॉलरेट मतलब, हाँ जी, कोई भी चीज जो बस आप हद से ज्यादा नहीं, नहीं बस और नहीं ले सकता मैं, बस हो गया मेरा, इतना हो गया, यानी कि कोई चीज बर्दाश्त करना जिसे कहते थे ना, वही तो टॉलरेट। बिहेवियर को टॉलरेट नहीं कर सकता, पर्सन को नहीं कर सकता, प्रॉब्लम को नहीं कर सकता, उस एटमोस्फेयर को टॉलरेट नहीं कर सकता। तरह तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हो, करोगे ना, छोटे छोटे सेंटेंस बनाओ, बहुत छोटे छोटे सेंटेंस बनाओ, ठीक है। I can not tolerate you any more, मैं और ज्यादा तुम्हें टॉलरेट नहीं करना चाहता या नहीं कर सकता, है ना, इस तरह से। I want to tolerate you, मैं तुम्हें टॉलरेट करना चाहता हूं, ऐसे, ठीक है। आप तो मुझे टॉलरेट नहीं कर रहे ना, मन से देख रहे हो, चलो आगे बढ़ते हैं। एक है मैनिपुलेट। मैनिपुलेट का मतलब क्या होता है? किसी फैक्ट्स को मैनिपुलेट किया जा सकता है, कोई रियलिटी उसको मैनिपुलेट किया जा सकता किया जा सकता है, या कोई पर्सन होता है उसको मैनिपुलेट किया जा सकता है। कोई ऐसी बात जो सच नहीं है, ऐसे घुमा फिरा के झोलमोल करके किसी के सामने रख देना, उसे कहते हैं मैनिपुलेट करना। किसी इंसान का दिमाग घुमा देना, इस तरह समझ लो, उसे बोलते हैं मैनिपुलेट कर देना, है ना। जैसे कोई फैक्ट से कोई, कोई साफ साफ लिखा हुआ था कि आप फेल हो गए भाई, सौ में से आपके पच्चीस नंबर आए थे, आपने कहा अरे पापा कहां देख रहे हो, पापा ने छड़ी निकाल रखी है, पापा पेलने को तैयार है, पापा क्या पच्चीस नंबर देख रहे हो, ये देखो ना कि आपके बेटे ने सिर्फ दो दिन पढ़ाई करी थी, दो दिन में पच्चीस ला रहा हूं, चार दिन में कितने हुए, पापा ने कहा पचास, और आठ दिन में कितने हुए सौ, देखो कितना टैलेंटेड है आपका बेटा, लाओ चलो अब मेरे को नई मोटरसाइकिल दिलाओ। ऐसे अब आपने क्या किया, नंबर को मैनिपुलेट कर दिया, है ना। ऐसे बहुत सारे मैनिपुलेटेड इंसान होते हैं कि नहीं, जो मैनिपुलेट करते हैं, बड़े मैनिपुलेटिंग होते हैं कि नहीं होते हैं, जो इधर उधर की बात करके घुमा देते हैं। ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है बच्चों, इसलिए आपको अपने english speaking में इस्तेमाल करना है। स्टॉक, गर्ल्स को स्टॉक किया जाता है, सोशल मीडिया पे प्रोफाइल्स को हम स्टॉक कर रहे होते हैं, गर्ल्स को स्टॉक किया जाता है, समझ गए, समझ गए, समझ गए ना, स्टॉक करना बहुत गंदी बात होती है, लेकिन ये ये सेंटेंस इस तरह के आपके सामने आ जाते हैं, आपको बोलने पड़ जाएंगे, पढ़ने पड़ जाएंगे, इसलिए मैंने वर्ड रखा है स्टॉक। स्टॉक मतलब सोशल मीडिया पे बहुत इस्तेमाल हो रहा है आजकल। आप किसी को क्या कर रहे होते हो, स्टॉक, कोई आपसे बात नहीं कर रहा है, आपको ब्लॉक मार दिया है और आप दूसरी आईडी से जाकर टुक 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 देख रहे होते हो ना, स्पाई कर रहे होते हो ना उसको, तो वो क्या होता है, स्टॉक होता है। Is it clear और नॉट? उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया होगा। Why are you stalking her, आप उसको स्टॉक क्यों कर रहे हो, ये गलत बात है, you should not stalk him, तुम्हें उसको स्टॉक नहीं करना चाहिए। Are you stalking हर, क्या आप उसको स्टॉक कर रहे हो? इस तरह के सेंटेंस हिंदी से नहीं बनाना चाहता मैं, सिर्फ एग्जांपल के लिए दे रहा हूं, आप भी हिंदी से ट्रांसलेट नहीं करोगे, बस समझोगे, फील लोगे, english में डायरेक्ट बनाओगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है हेजिटेट होना। शाय होना बड़ा सिंपल है। आप इतना हेजिटेट क्यों हो? मैं बहुत ज्यादा हेजिटेटेड फील कर रहा हूं, मैं हेजिटेट हो जाता हूं, इस तरह के कई सेंटेंस आप बना सकते हो। सिंपल सा वर्ड था। चाइल्ड, ये बड़ा अच्छा है, चाइल्ड से मिलता जुलता है चाइल्ड। चाइल्ड को चाइल्ड किया जाता है, स्टूडेंट्स को चाइल्ड किया जाता है। कुछ कॉमन देख रहे हो, क्या है कॉमन? यानी चाइल्ड कर दिया मैंने, क्या यानी डांटना, डपटना जिसे कह देते हैं, वो होता है। तो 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 पापा ने क्या किया? चाइड कर दिया। टीचर ने क्या किया? चाइड कर दिया। ठीक है, स्कोल्ड आपको पता ही है, चाइड एक नया पता चला। एक और पढ़ा था हमने, कौन सा था, कौन सा था, कमेंट में लिख के बताओ। एक और इसी से मिलता जुलता वर्ड था, क्या याद रह गया? चलो आ जाओ। एक है कंसोल, बड़ा अच्छा होता है कंसोल। क्या होता है इसका मतलब? किसी अलोन को कंसोल किया जाता है, किसी अनहैप्पी को कंसोल किया जाता है। क्या होता हो, कोई अलोन है, उसको जाके आपने ऐसे हाथ रख दिया, ऐसे अलोन था, अकेला बैठा था, अनहैप्पी था, आप आए और पीछे से ऐसे हाथ रख दिया, आपने उसको क्या किया? क्या किया? कंसोल किया। I console him, she consoles him, इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो। कंसोल का मीनिंग तो समझ गए ना? हाँ, दिलासा देना किसी को, कोई अनहैप्पी है, उसके साथ बुरा हुआ है, वो अकेला है, तो उसको जाके आपने दिलासा दिया, उसको बेटर फील कराया, ठीक है, तो कंसोल किया, ठीक है। ओके, अर्ज, गवर्नमेंट अर्ज करती है, क्लाइंट्स को, क्लाइंट से भी हम क्या करते हैं? अर्ज करते हैं। गवर्नमेंट अर्ज करती है, गवर्नमेंट ने अर्ज किया कि भाई कोरोना आया हुआ है, गवर्नमेंट ने अर्ज किया कि भाई बाहर मत निकलो, मास्क पहनो, कोई भी नई पॉलिसी आती है उसमें भी अर्ज किया जाता है। मैं भी आपको क्या कर सकता हूँ? अर्ज कर सकता हूँ, यानी बहुत ज्यादा किसी से रिक्वेस्ट करना, जोर देना किसी चीज पे, उसके लिए हम अर्ज का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं कॉन्कर। बड़ा अच्छा है भाई कॉन्कर। किसको? प्रॉब्लम को कॉन्कर किया जाता है, फियर को कॉन्कर किया जाता है, डाउट्स को कॉन्कर किया जाता है। कॉन्कर का मतलब समझ पा रहे हो? प्रॉब्लम को कॉन्कर कर दिया। प्रॉब्लम आई, हमने कहा भुप, english speaking नहीं आती सर, स्पीकिंग में डर लगता है सर, कहां से शुरू करें? आ गए ना हम, हमने क्या करा, हम आपके साथ, मैंने कहा भाई क्या बात हो गई, ऐसी क्या बात हो गई, हम लोगों ने मिलकर क्या किया, उस प्रॉब्लम को english speaking की ऐसे कॉन्कर कर लिया। क्या कर लिया? ऐसे कॉन्कर कर लिया और वो भाग गई, ठीक है। तो कॉन्कर का मतलब क्या हुआ? कोई फियर था, सर डर लगता है, english से डर लगता है, लेकिन वीडियो देख के अब मुझे कैसा फील हो रहा है कि मैंने उस फियर को कॉन्कर कर लिया। स्विमिंग का भी क्या था, फियर था, उसको भी कॉन्कर कर लिया, यानी उस पर काबू पा लिया, उसको दूर कर लिया, उसे जीत लिया। तो इसके लिए कॉन्कर का इस्तेमाल होता है, ठीक है। ओके, रेकन, रेकन का मतलब डॉक्टर्स रेकन करते हैं, पर्सन रेकन करते हैं। डॉक्टर्स क्या करते हैं? रेकन करते हैं। डॉक्टर्स ने दवाई रेकन की, एक तरह से इसका मतलब क्या निकला कि कुछ सोच समझ के, कोई सोच समझ के, कोई फैक्ट्स को पढ़ के कोई बात कहना। इसका सिंपल मीनिंग आप समझ सकते हो रेकन का कि थिंक करना, है ना, थिंक करना, कुछ चीज कैलकुलेट करके बोलना, उसको बोलते हैं रेकन। डॉक्टर्स ने क्या किया? रेकन करते हैं। डॉक्टर्स रेकन करते हैं यानी सोचते हैं किसी फैक्ट्स के बेसिस पे कि भाई ज्यादा बर्गर खाने से ना आपको ओबेसिटी का प्रॉब्लम हो जाता है, आपका फैट बढ़ जाता है, तो उन्होंने क्या किया? रेकन किया। ऐसे मैं रेकन करता हूं कि आई रेकन, Practice करोगे english speaking की english में तो आपको ज्यादा फायदा होगा, आप जल्दी english speaking सीख जाओगे। तो ये भी मैं क्या कर रहा हूं, रेकन कर रहा हूं, यानी मैं सोच रहा हूं, मैं आंक रहा हूं, मेरा मेजरमेंट कहता है, मेरी कैलकुलेशन कहती है। तो आप कई जगह ऐसे आई रेकन नॉर्मली भी थिंक की जगह बोल सकते हो, इससे ज्यादा इंप्रेसिव नजर आओगे। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। रिपेंट का मतलब सिंस के ऊपर मैं रिपेंट कर रहा हूं, एक्ट्स के ऊपर रिपेंट कर रहा हूं। सिंस, सिंस मतलब क्या होता है? हाँ वही उल्टी सीधी हरकत है, गुनाह जिसे बोलते हैं, पाप जिसे बोलते हैं, उसके ऊपर आप रिपेंट कर रहे हो, हाय हाय गलती हो गई, गलती हो गई, ऐसे बोल रहे हैं। एक्ट्स कोई हरकत करी थी, किसी को मार दिया था, या फिर एग्जाम से पहले पढ़ा नहीं था, खूब पबजी खेला, गेम खेला और गेमिंग करी, वीडियोस देखे, टाइम वेस्ट कर दिया, अब मैं क्या कर रहा हूँ, रिपेंट, रिपेंट कर रहा हूँ, रिपेंट, रिपेंट समझ गए ना, हाँ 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 रिपेंट समझ गए कि अब मैं क्या करता हूँ, रिपेंट कर रहा हूँ, मैंने एग्जाम में पढ़ाई नहीं करी, अब क्या कर रहा हूँ, रिपेंट कर रहा हूँ, मैंने पहले मेहनत नहीं करी, अब क्या कर रहा हूँ, मैं रिपेंट कर रहा हूँ, वो रिपेंट कर रहा था। इस तरह से रिपेंट को पहले हिंदी से ही बोलना शुरू करो, ऐसे नॉर्मली English में रिपेंट बोलना, और फिर पूरा पूरा सेंटेंस बोल सकते हो। ठीक है, आगे आगे बढ़ जाए, ठीक है। सेकंड फॉर्म क्या होगी, रिपेंटेड हो जाएगी नॉर्मली। ब्लेम, ब्लेम मतलब गवर्नमेंट को भी ब्लेम किया जाता है, कोई एरर है उसके लिए ब्लेम कर दिया जाता है, कोई कंडीशन है उसके लिए ब्लेम कर दिया जाता है, बहुत सिंपल सा है। ब्लेम करना मतलब इल्जाम लगाना किसी पे, इस पे ज्यादा वक्त नहीं लगाएंगे, आगे बढ़ते हैं। कर्टेल कर देना, ये अच्छा वर्ड है। कर्टेल मतलब किसी के राइट्स को कर्टेल कर दिया, किसी के करियर को कर्टेल कर दिया, किसी की पावर को कर्टेल कर दिया, कर्टेल कर दिया। पहले इतनी थी, अब उसे दबा के ऐसे कर्टेल कर दिया, यानी किसी को कम कर दिया। कर्टेल मतलब कम कर देना। तो क्या क्या चीज कम हो सकती है, राइट्स कम हो सकते हैं, किसी का करियर, अच्छा खासा करियर था उसको कम कर दिया, ऐसी पावर थी, बहुत पावर मिली थी, उसको कर्टेल कर दिया। ठीक है, अभी जैसे इसका लेटेस्ट एग्जांपल बता सकता हूं, दिल्ली के अंदर अभी एक नया बिल पास हुआ है ना, उसमें केजरीवाल गवर्नमेंट को ऐसा बोला गया कि अब जो ब्यूरोक्रेट्स के ट्रांसफर का राइट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को, तो, तो कहीं ना कहीं दिल्ली गवर्नमेंट की या चीफ मिनिस्टर की पावर को हल्का सा क्या किया गया, कर्टेल किया गया। ये बिल्कुल रेलेवेंट आपको मैंने एग्जाम्पल दिया। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा विस्पर। विस्पर ऐसे कान में ऐसे जाकर कुछ बोल देते ऐसे बोल देते हैं ना, गॉसिप होती है, ऐसे विस्पर होता है, कान में जाके ऐसे कह देना, उसको बोलते हैं whisper. Why are you whispering, तुम विस्परिंग क्यों कर रहे हो? ही ऑलवेज विस्पर्स, ये हमेशा विस्पर करता है। शी ऑलवेज विस्पर्स, वो हमेशा विस्पर करती है। विस्पर अब समझ में आ गया ना, हाँ बस वो कान में कुट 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 कर देना वो, ठीक है। शाउट करना, भाई वाइफ हस्बैंड पे शाउट करती है और हस्बैंड वाइफ पे शाउट करता है, बॉस एम्प्लॉय पे शाउट करता है और एम्प्लॉय पीठ पीछे बॉस के शाउट करता है। ऐसे पर्सन दो लोग आपस में शाउट कर रहे होते हैं, शाउट करना, क्या क्या समझ क्या रखा है, ये करा तुमने, ऐसे शाउट करना, समझे? शाउट से शाउटिंग बढ़ा। Why are you shouting at me, तुम मेरे ऊपर क्यों शाउट कर रहे हो? I am not shouting at you, मैं तुम पे शाउटिंग नहीं कर रहा हूं। She should not shout at her, उसको उस पर शाउट नहीं करना चाहिए सर। तो ये ये these are some examples of shout. दोस्तों ये वो एक्शन वर्ब्स थे जो जनरली बहुत इस्तेमाल होते हैं। इनके अलावा भी आपको डेली बेसिस पे नए नए वर्ड्स को पिक करना है। कहीं सुन लिया, गूगल किया, पिक कर लिया, इस्तेमाल में लिया है। कहीं पढ़ लिया, पिक किया, इस्तेमाल में लिया है, ताकि आपका जो वोकैब बैंक है ना वो और इंप्रूव होता रहे। मैं तो आपका हाथ पकड़ के उठा दूंगा, आपको दौड़वा दूंगा। अब स्पीड आपको पकड़नी है, कितना तेज आप दौड़ते हो ये आपके हाथ में। अब मैं आपको कुछ फ्रेजल वर्ब्स भी सिखा रहा हूं जो फ्रेजल वर्ब्स स्पोकन में बहुत इस्तेमाल होती हैं, जो आपको असल में इंप्रेसिव बना देंगी। आइए वो भी देखते हैं। दोस्तों हमारी पहली फ्रेजल वर्ब है ब्रेक डाउन। ब्रेक डाउन इसका इस्तेमाल होता है जब कोई चीज रुक जाती है, स्टॉप वर्किंग। आपने बसेस देखी है ना, बसेस में कभी-कभी होता है कि बस जब चल नहीं रही होती है, आउट ऑफ ऑर्डर हो जाती हैं अचानक से, तो उनके ऊपर ऐसे लाइट से लिखा हुआ होता है ब्रेक डाउन। हम समझ जाते हैं कि वो बस नहीं चल रही है। ऐसे कोई मशीन भी अगर खराब हो जाती है, नहीं चल रही है, तो उसे क्या बोल देंगे, ब्रेक डाउन हो गई।
कोई भी चीज जो खराब हो जाए, वर्क ना करे, वर्क करना बंद कर दे, उसके लिए ब्रेक डाउन का इस्तेमाल होता है। For example, my car broke down midway, मेरी गाड़ी बीच रास्ते में खराब हो गई। This machine is broken down, अभी ये मशीन क्या है, ब्रोकन डाउन है, मतलब खराब हुई भी है। अब ऐसे ही ब्रेक डाउन का इस्तेमाल ना, कोई एकदम से रो नहीं पड़ता, एकदम बात करते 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 एकदम ऐसे आगे फफक जाता है, रो पड़ता है, आँसू निकल जाते हैं, उसके लिए भी जाता है कि वो क्या हो गया, वो ब्रेक डाउन हो गया, वो ब्रेक डाउन हो गया। आपने कई ऐसे न्यूज सुने होंगे, वीडियोस देखे होंगे ब्रेक डाउन होने के, ठीक है। आ जाते हैं कॉल ऑफ, कॉल करना और ऑफ कर देना, कितना आसान है इसको याद रखना। कोई इवेंट को कैंसिल करना, कि कहीं कोई इवेंट होने वाला था, कोई प्रोग्राम होने वाला था, and I had to call off, मुझे कॉल ऑफ करना पड़ा, मतलब वो प्रोग्राम नहीं होगा। कोरोना आ गया, कॉल ऑफ कर दिया। कोई शादी थी, कॉल ऑफ कर दी। लड़का लड़की नाराजी, शादी हो गई, कॉल ऑफ, ऐसे करके कॉल ऑफ का इस्तेमाल होगा। आपने कोई पार्टी रखी थी, उसको हमने क्या कर दिया, फ्रेंड्स ने कॉल ऑफ कर दिया कि आज की पार्टी परसों होगी। इस तरह से कॉल ऑफ का इस्तेमाल होता है। कम अप विद, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा फ्रेज है, come up with, to think of an idea, ये पूरा एक साथ इस्तेमाल होगा। कम अप विद का मतलब कि to think of an idea, किसी आइडिया को सोचना। जैसे he always comes, comes up with a plan, वो हमेशा किसी प्लान के साथ आता है। He always comes up with a plan. ऐसे ही she always comes up with an excuse, वो हमेशा किसी एक्सक्यूज के साथ आती है। या they always come up with a strategy, वो हमेशा एक स्ट्रेटेजी के साथ आते हैं। तो इस तरह से कम अप विद का इस्तेमाल कब लगाओगे, कब करोगे, कब करोगे, जब कोई भी चीज या कोई भी इंसान किसी आइडिया को लेकर आए, कोई सजेशन लेकर आता है, तब उसके लिए इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट आता है काउंट ऑन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये आपसे रिलेटेड है। काउंट ऑन का मतलब टू रिलाई या डिपेंड ऑन समवन या टू ट्रस्ट समवन। जब आप किसी को बोलो कि हाँ यार इस पे मैं डिपेंड कर सकता हूं, इस पे मैं ट्रस्ट कर सकता हूं, इस पे रिलाई कर सकता हूं, आपकी जिंदगी में किसी कोई है जिसको आप काउंट ऑन कर सकते हो, ऐसे बोल सकते हैं हम। I, I can, you can count on me every time, तुम मुझे काउंट ऑन कर सकते हो हमेशा। I always, I always count on my family and friends, मैं हमेशा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स को काउंट ऑन करता हूं। तो मीनिंग क्या निकल के आया, क्या हिंदी बताने की जरूरत है, रटोगे नहीं। Count on, break down, break down, call off, इस तरह से आपको याद रखना है। और कौन सा था हमारा, come up with, come up with, है ना। ऐसे काउंट ऑन, काउंट ऑन, कौन है मेरा, काउंट तो कर लूं, कौन है मेरा, कौन है मेरा अपना यहां, ऐसे होगा, ठीक है। फॉल अपार्ट, बहुत प्यारा सा फ्रेजल वर्ब है फॉल अपार्ट। कोई चीज फॉल हुई और अपार्ट हो गई, मतलब अलग-अलग हो गई, उसके टुकड़े टुकड़े हो गए। टू ब्रेक इनटू पीसेस, कोई चीज पीसेस में, चूरा चूरा हो जाना, इसका मतलब तो ये निकल रहा है। अब कोई चीज मान लो मैंने कोई शूज खरीदे थे और दो महीने बाद ही वो फॉल अपार्ट हो गए, इसका मतलब क्या हुआ, वो चूरे चूरे हो गए, मतलब उनका ऐसे ऐसे कपड़ा उतर के साइड हो गया। मैंने कोई शर्ट खरीदी थी, कोई बैग खरीदा था, वो फॉल अपार्ट हो गया। कोई इंसान भी फॉल अपार्ट हो जाता है जब कोई अपना उसे छोड़कर चला जाता है, तो ही फॉल्स अपार्ट, वो बिल्कुल चूर चूर हो जाता है, एकदम टुकड़े टुकड़े हो जाता है ना अंदर से। तो इस तरह से भी आप इंसानों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट है get along with. Get along with, इसका मीनिंग क्या निकल रहा है? गेट फ्रेंडली विद समवन, किसी के साथ फ्रेंडली हो जाना। क्या आप उसके साथ गेट अलोंग विद हो पाए? क्या मैं उसके साथ यार गेट अलोंग नहीं हो पाया? तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं जब किसी के साथ आप ऐसे जेलिन नहीं कर पाते, जब किसी के साथ मिलजुल नहीं पड़ पा-, पाते, घुल मिल नहीं पाते, उसके लिए गेट अलोंग विद का इस्तेमाल होता है। जैसे I could easily get along with him, मैं उसके साथ आसानी से गेट अलोंग हो सका। ठीक है, इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो। Can you get along with him, क्या तुम उसके साथ मिलजुल सकते हो, गेट अलोंग हो सकते हो। ये बहुत ट्रेंडिंग है ये फ्रेज, ऐसे ही नहीं बता रहा, ट्रेंडिंग है, बहुत ट्रेंडिंग है, तो आप ये कहीं ना कहीं सुनोगे जरूर, बोलना भी। Get away, get away, get away यानी किसी भी चीज से अवे हो जाना, उससे अवे हो जाना मतलब एक तरह से दूर हो जाना। इसका मीनिंग क्या निकल रहा है? टू स्केप, मतलब उस चीज से स्केप कर लेना, मतलब बच निकलना। जैसे I want to get away from the work, I want to get away from you, I want to get away from this problem. इस तरह से गेट अवे रहना मतलब उस चीज को दूर कर देना, दूर जाना, भाग जाना, बच निकलना, उसके लिए आप इस्तेमाल करना चाहोगे इस तरह, इस तरह के वर्ड को। ठीक है, कहीं पे भी कर सकते हो, किसी इंसान के लिए, किसी प्रॉब्लम के लिए, किसी सिचुएशन के लिए। ठीक है, कर पाओगे, करने हैं, आगे बढ़ जाओ भाई। गिव अवे, ये तो आप सुनते रहते हो। गिव अवे में दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं नया फोन, नया कैमरा, आज मैं आपको माला माल कर दूंगा गिव अवे में, ऐसा बोलते हैं ना। तो गिव अवे ये होता है टू डोनेट करना, बाय डोनेशन हो रहा होता है, तुम्हें ना बहुत ज्यादा गरीब समझ के वो देते हैं, वो ऐसे चंदा दे रहे होते हैं, ऐसे ऐसे चैरिटी कर रहे होते हैं, मत लिया करो किसी का गिव अवे। ठीक है, अब गिव अवे का मतलब डोनेट कर देना। तो भाई गिव अवे मैंने कर दिया, मैंने अपना, अ, फोन गिव अवे कर दिया, अ, मैंने अपने बहुत सारे पैसे गिव अवे कर दिए, मैंने अपनी जैकेट गिव अवे कर दी। इस तरह से आप इसका इस्तेमाल करते भी हो और करा भी करो। चलो जी, लेट डाउन कर देना, to disappoint someone, to frustrate someone, किसी को डाउन फील कराना, किसी को नीचा दिखा देना। ज्यादातर क्या होता है, रिश्तों में इस्तेमाल होता है। किसी के हस्बैंड ने किसी वाइफ को, अपनी वाइफ को लेट डाउन कर दिया, वहां पे ड्रिंक कर ली थी बहुत ज्यादा, या एक, एक स्टूडेंट था, बच्चा था, वो कम नंबर लाया, उसने अपने पेरेंट्स को, अपने टीचर्स को क्या किया, लेट डाउन करा। भाई पढ़ लो ना, चिल मारो, Dear Sir से पढ़ो, नंबर अच्छे लाओ, ठीक है। तो लेट डाउन करना, अब मैं उसको लेट डाउन नहीं करना चाहता था। इस तरह से अगर मुझे कोई बात कहनी है तो किसी भी तरह बना सकता हूं ना मैं, कोई पर्टिकुलर सेंटेंस थोड़ी है। I did not want to let him down, मैं उसको लेट डाउन नहीं करना चाहता था। I can not let you down, मैं तुम्हें लेट डाउन नहीं कर सकता। Why would I let you down, why would I let you down, why would I let you down, ठीक है। इस तरह से आप समझ पा रहे हो, मैं हिंदी में नहीं जाना चाहता, लेट डाउन समझ लो। लेट डाउन करना किसी को भी डाउन करा डालना, किसी को भी डाउन फील करा देना, ठीक है। आ जाते हैं look after, look after, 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 after. जैसे आपकी मम्मी आपको दूध, दूध और खाने के पीछे पड़ रहे थे, बेटे दूध पी ले, बेटे बेटे खाना खा ले, खाना खा ले, और आपके पीछे रहते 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 कहां जा रहा है, क्या कर रहा है, देख तो लूं। Look after, after, look after, है ना, समझ में आ रहा है ना। लुक आफ्टर, क्या आपका लुक आफ्टर करने के लिए आपके पास कोई है? हाँ भाई, मेरे फैमिली है, मेरे फ्रेंड्स हैं, है ना। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनका लुक आफ्टर करने के लिए कोई नहीं होता उनके पास, तो आप लकी हो अगर आपका कोई लुक आफ्टर करने के लिए। To take care of someone और समथिंग। भाई किसी भी चीज की टेक केयर करने के लिए, किसी भी इंसान की, किसी भी चीज की हम लुक आफ्टर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलो जी आगे आ जाते हैं। पुट ऑन करना, टू वेयर, कोई भी चीज पुट ऑन कर लेना, सॉक्स हो सकते हैं, कपड़े हो सकते हैं, कोई एक्सेसरीज हो सकती है, कोई गैजेट्स हो सकते हैं, कुछ भी जो भी आप पुट ऑन कर लेते हो, ठीक है। तो, I, I just put on new shoes, मैंने अभी नए शूज पुट ऑन किए हैं। I want to put on this new jacket, मैं इस नई नई जैकेट को पुट ऑन करना चाहता हूं, है ना। तो why have you put on new glasses, तुमने नए ग्लासेस क्यों लगा रखे। कोई भी सेंटेंस बना सकते हो, पुट ऑन कर लेना, पहनने के लिए वेयर की जगह आप वेयर की जगह पुट ऑन का इस्तेमाल कर सकते हो। चलो जी, पुट की सेकंड थर्ड फॉर्म पुट ही रहती है, इसलिए बदलती नहीं। आ जाओ, run out of lack of stock, भाई किसी भी चीज का खत्म हो जाना, किसी के स्टॉक का खत्म हो जाना, वो चीज नहीं बची। The government is running out of cash, government क्या है, उसके पास कैश नहीं है, रनिंग आउट ऑफ कैश। ऐसे घर में खाना कम पड़ गया तो आप बोलोगे, या शादी में खाना कम पड़ गया कि we are, we are running out of, out of food, ऐसे बोल सकते हो। I am running out of time, भाई मेरे पास टाइम की कमी हुई हुई है, इस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हो। शो ऑफ का इस्तेमाल to show something, show off, अब भाई क्यों शो ऑफ कर रहा है, ये तो होता ही है, आपने खूब देखा है कि किसी चीज को जो बहुत ज्यादा, अ, दिखाते हैं, शो ऑफ करते हैं, उनके लिए हम शो ऑफ का इस्तेमाल करते हैं। तो कोई ब्यूटी को, किसी प्रोडक्ट को, किसी भी चीज को दिखाना, शो करना, प्रेजेंट कर देना, प्रेजेंट करना बहुत ही प्राउड के साथ, उसको बोलते हैं शो ऑफ, ठीक है। अब वो बहुत ज्यादा शो ऑफ करती है, करता है, इस तरह से आप सेंटेंस बहुत सारे बना सकते हो ना। ओके आ जाओ। टर्न डाउन कर देना, रिजेक्ट कर देना, टर्न डाउन कर देना, टर्न अप, टर्न अप का पढ़ा था, टर्न अप क्या था, अब टर्न डाउन है, अब टर्न डाउन लेकिन उससे थोड़ा अलग है। इसका मतलब होता है, अ, जैसे आपने किसी को ऐसे, अ, अभी फरवरी में क्या आता है, वो कौन सा दिन होता है, वो एक दिन आता है ना जिसके अंदर सब लोग रोज खरीदने लगते हैं और ऐसे रोज देते हैं एक दूसरे को। अब रोज दिया, ऐसे मसल के फेंक के मुंह पे मारा, तो उसलिए क्या हुआ, क्या किया, वो टर्न डाउन कर दिया। क्या कर दिया, टर्न डाउन कर दिया। अब भाई आप क्या करो, आप टर्न डाउन मत हो, आप टर्न अप हो क्लास में और कॉलेज में अपना करियर बनाओ, अपने आप ही आप फिर टर्न डाउन से बच जाओगे, ठीक है। तो टर्न डाउन मतलब रिजेक्ट कर देना, किसी के शादी के प्रपोजल को टर्न डाउन कर दिया, ठीक है, किसी, किसी और बिजनेस प्रपोजल को टर्न डाउन कर दिया। जैसे मैं बोल सकता हूं कि, uh, he came up to me but I turn down her proposal, या I turn down his proposal in fact, तो मैं, मैंने वो प्रपोजल को टर्न डाउन कर दिया, मेरे पास वो आया था। Put up with to tolerate something, किसी चीज को टॉलरेट करना, put up with, I have to put up with, और इंसान का नाम बोल सकते हो या किसी चीज का नाम बोल सकते हो। I have to put up with this noise, मुझे इस शोर से, इस नॉइज से पुट अप विद करना पड़ता है, मतलब उसके साथ जीना पड़ता है। I can not put up with this man, मैं इस इंसान के साथ पुट अप नहीं कर सकता। मतलब पुट अप तो समझे था ना हमने, पुट अप रहना कहीं रहने को बोलते हैं, पुट अप विद, फिर उसके बाद चीज या किसी इंसान का नाम आ जाएगा। फॉल फॉर, बहुत प्यारा होता है ये वाला phrase, to fall in love, भाई I am falling for you, मैं तुम्हारे लिए गिर रहा हूं, यानी आपसे मुझे प्यार हो रहा है, मोहब्बत हो रही है। I am falling for Virat Kohli's batting, I am falling for cricket, I am falling for, uh, new serials, I am falling for this song. इस तरह से आप किसी के भी प्यार में जहां गिर रहे हो, डुबकी लगा रहे हो, वहां फॉल फॉर का इस्तेमाल करोगे। आइए आगे और देखते हैं।
Look out, to watch out for something. Look out, look out. कहीं जा रहे हो आप, नीचे कोई गड्ढा है, कोई होल है, आप क्या कहोगे, आप क्या आपको क्या क्या क्या, क्या बोलोगे, लुक आउट, मतलब ध्यान से देख लो भाई, बी केयरफुल, एक तरह से ये फीलिंग इसकी आती है, ठीक है। Brush off, to ignore someone, अरे है, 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 ये तो आप बहुत अच्छे से समझते हो लड़कों। She brushed him off by saying I have no time to talk to you. That means बताने की जरूरत ही नहीं है। तो ब्रश ऑफ जब आप कोई आपको इग्नोर कर देता है, कोई भी कोई इंसान आपको इग्नोर कर देता है किसी दूसरे इंसान को, तो क्या कर रहा है, उसको ब्रश ऑफ करता है। तो सिंपली इग्नोर मत बोलो, ब्रश ऑफ बोलो, इंप्रेसिव लगोगे। किसी चीज को भी ब्रश ऑफ कर दिया जाता है। आपने सुना भी होगा कोर्ट के अंदर कोई केस आया और जो जज साहब थे उन्होंने उस केस को ब्रश ऑफ कर दिया, यानी इग्नोर कर दिया, साइड कर दिया। नेक्स्ट है कॉल फॉर टू रिक्वायर और डिमांड समथिंग, किसी चीज की डिमांड करना। जैसे पब्लिक ने क्या किया, पब्लिक कॉल्स फॉर इन्वेस्टिगेशन या ऑपोजिशन कॉल्स फॉर इन्वेस्टिगेशन, तो कॉल्स फॉर मतलब डिमांड की जा रही है। या यूनियन, किसी चीज की यूनियन है जो बनी होती है ना, यूनियन बनी होती है, मजदूर यूनियन, लेबर यूनियन, इस तरह की बनी होती है। कॉल्स फॉर इमीडिएट एक्शन, वो इमीडिएट एक्शन के लिए कॉल फॉर कर रहे हैं, मतलब किसी चीज की डिमांड कर रहे हैं, किसी चीज की रिक्वायरमेंट को कह रहे हैं। गो थ्रू करना, किसी चीज को एक्सपीरियंस करना। भाई he is, he, he has to, he या फिर he had to go through a very difficult time, उसको क्या करना पड़ा, बहुत डिफिकल्ट टाइम को गो थ्रू करना पड़ा। क्या तुमने किस चीज को गो थ्रू किया, क्या तुमने इस किताब को गो थ्रू किया, क्या तुमने इस Video को गो थ्रू किया, यानी किसी चीज को देख लेना, नजर मारना, एग्जामिन करना, उसको हम बोलते हैं गो थ्रू, ठीक है। बहुत कॉमन सा फ्रेज है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों यहां कुछ ऐसी फ्रेजल वर्ब्स मैंने सिखाई जो मस्ट हैं, जो आपको पता होनी चाहिए। अब मेरे प्यारे बच्चों बिना रटे इनका एक एक सेंटेंस, कम से कम एक एक सेंटेंस बनाओगे ना, और अपनी डेली लाइफ में भी इस्तेमाल करोगे ना, और हिंदी का तो इससे मैंने बताया नहीं हिंदी में, इसीलिए अब आपको भी ऐसे याद रखना है कि ब्रश ऑफ कर दिया, यार वो तो हमेशा ब्रश ऑफ कर देता है, यार वो हमेशा ब्रश ऑफ कर देती है। मैं टीचर के पास जाता हूं, मेरे को, मैं जैसे टीचर के पास जाता हूं मेरे बाकी फ्रेंड्स मेरे को ब्रश ऑफ करना शुरू कर देते हैं, तो कहते हैं कि टीचर का तू तो चमचा है, ऐसे बोलना है ना। Call for, call for, call for, जो स्टूडेंट्स यूनियन है ना वो कॉल फॉर कर रहे हैं। और किसी भी चीज के लिए बोल सकते हो कि हमें, हमें ना छुट्टी मिलनी चाहिए, हमें छुट्टी मिलनी चाहिए, इसके लिए कॉल फॉर कर रहे हैं। तो इस तरह से ना आपको इनको अपनी डेली लाइफ में लेके आना है धीरे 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 धीरे। वो कैसे होगा, जब बार बार फ्रीक्वेंटली इन फ्रेजेस को आप इस्तेमाल करोगे, करोगे ना, बिल्कुल करोगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि इतने मजेदार हैं कि आप, आप, आप ना चाह के भी कर लोगे। मम्मी आज मैं नई शर्ट पुट ऑन करना चाहता हूं, पापा आज मैं ना नए नए शूज मैंने पुट ऑन किए, कैसे लग रहे हैं, ऐसे याद रह जाएंगे। फिर पुट ऑन को पूरा English सेंटेंस बनाना भी आपके लिए आसान हो जाएगा। Put up with, fall for, सारे आपके लिए बड़े मजेदार मजेदार फ्रेजेस मैं आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों। तो दोस्तों फाइनली यहां कंप्लीट होता है हमारे ये हिस्टोरिकल spoken English Course, जो English सीखने का बेस्ट तरीका हो सकता है ना, वो मैंने आज आपको सिखा दिया है। मैं खुद से बहुत सेटिस्फाइड हूं, मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग भी बहुत खुश होंगे, बहुत सेटिस्फाइड होंगे। बस अब मेरी इज्जत आपके हाथों में है, आपको Practice करनी है और Practice करके नाम रोशन कर देना है कि सर ये कोर्स देखा था ना, तो उस कोर्स को देख के मुझे इतना फायदा हुआ कि आज मैं English बोल पा रहा हूं, बोल पा रही हूं, वो भी बिना एक रुपया खर्च किए।
मेरी मेहनत वसूल कर देना, बस मेरी मेहनत यहाँ वसूल हो जाएगी। अगर आपको मैंने English बोलते हुए देख लिया या मुझे पता चला कि हाँ भाई अब ये लोग बोलने लगेंगे हैं और इंडिया से, पूरी दुनिया से English बोलने का ये डर खत्म हो चुका है, बस मेरी लाइफ जो है बिल्कुल कंप्लीट लगेगी, मुझे लगेगा हाँ भाई मेरा पैदा होने का जो मकसद था वो पूरा हो चुका है। तो आप मेरी इज्जत रखवाओगे कि नहीं मुझे जरूर बताइएगा। आपके हाथों में रख दिया भाई मैंने अब सब कुछ। तो उम्मीद करता हूं आपको मेरी मेहनत, हमारी पूरी टीम की मेहनत पसंद आई होगी और आगे भी इसी तरह से सपोर्ट करेंगे। Video को शेयर जरूर करना सभी जगह, ताकि लोग भी सीख सकें, फ्री में सीख सकें। हमने शुरुआत की है फ्री में लोगों को सिखाने की, अब बढ़ाना उसको आपका काम है। सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह के कोर्सेज के लिए और वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट Video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ।